क्या हाल चाल? ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए। Hello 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 hello, audio and video clear है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए। Hello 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 hello, audio and video clear है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए। Hello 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 hello, आप सभी बच्चों को एमआर का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है द सुपर विजेता बैच में, जिसमें हम ताबड़तोड़ तैयारी कर रहे हैं अपने आने वाले बोर्ड्स एग्जाम के लिए। और आज हम लोग Physics में पढ़ने वाले हैं alternating current. Alternating current generally जब, अ, मैं पढ़ता था तो मेरे लिए पूरे 12th में सबसे मुश्किल चैप्टर हुआ करता था ये। और जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो, तो भी ये मुझे बहुत मुश्किल चैप्टर लगता था, जब तक मुझे इस चैप्टर का क्रोनोलॉजी समझ नहीं आया था। तो आज हम इस चैप्टर का क्रोनोलॉजी समझेंगे, उसके बाद ये चैप्टर आपको इतना आसान लगेगा, इतना आसान लगेगा, इतना आसान लगेगा कि आपने सोची ना होगी कितना आसान लगेगा। ठीक है, तो आप सभी बच्चों को बहुत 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 नमस्कार, नमस्कार, नमस्कार। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है? Hello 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 hello, audio and video clear है क्या? फटाफट बता दीजिए, ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो। चलिए, तो आज हम लोग alternating current एकदम बेसिक से हर एक टर्म्स को डिफाइन करते हुए बोर्ड में कैसे सवाल आ सकते हैं, थोड़ा ऊपर लेवल अप करके, क्योंकि आप में से जो 90% बच्चे होंगे, 80% 70% मान के चल सकता हूं कि वो नीट या जेई देंगे। तो जेई मेन में कैसे सवाल आ सकते हैं, नीट में कैसे आज सवाल आ सकते हैं, उसको भी थोड़ा बहुत हम देखते चलेंगे कि जेई मेन और नीट में कैसे सवाल पूछे हैं, पैरेलली बोर्ड में कैसे सवाल पूछते हैं और बोर्ड में डेरिवेशन कहां से आ सकता है, सब कुछ आपको समझाते हुए आगे चलेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। alternating current सबसे पहले आपको समझा देते हैं मोटा मोटा कि इसमें हम क्या कवर करेंगे। बेटा इसमें सबसे पहले हम समझेंगे कि व्हाट इज एसी current, किसको कहते हैं हम एसी current और डीसी current, है ना, दोनों का कैटेगराइजेशन समझेंगे। उसके बाद RMS value, average value, instantaneous value, peak value of AC में क्या डिफरेंस होता है, डिफरेंट डिफरेंट एसी एंड डीसी के एवरेज आरएमएस, इंस्टेंटेनियस और पीक को कैसे कैलकुलेट करते हैं। एवरेज आरएमएस सिर्फ एसी के लिए ही नहीं, डीसी के लिए भी डिफाइंड होता है। तो अलग-अलग current के नेचर पे आरएमएस और हम लोग एवरेज कैसे कैलकुलेट करते हैं ये भी देखेंगे। हम्म, उसके बाद प्योर रेसिस्टिव सर्किट को जब हम एसी से जोड़ेंगे, सिर्फ रेसिस्टेंस को, फिर सिर्फ कैपेसिटर को, फिर सिर्फ इंडक्टर को। उसके बाद series LR circuit, series RC circuit, series LC circuit and series LCR most important.
उसमें रेजोनेंस कंडीशन पे बेटा सवाल तुम्हें बोर्ड में भी मिलेगा, नीट में भी मिलेगा और जेईई मेन में भी मिलेगा। ये डन है। उसके बाद ट्रांसफार्मर एंड एलसी ऑसिलेशन, ये कंप्लीट सब कुछ हम पढ़ते हुए और समझते हुए आगे चलेंगे। सब देख सकते हैं बेटा, बेसिक कंसेप्ट, न्यूमेरिकल सब आता है, चाहे बोर्ड हो, नीट हो, एग्जाम हो, इन दोनों में कोई फर्क नहीं है बेटा, है ना। तो हमें सब कंसेप्ट अच्छे से आना चाहिए, बाकी तुम्हें जो भी पेपर लिखना है चले जाओ। समझ में आएगी नहीं आया? कंसेप्ट पता होना चाहिए। हाँ पूछ लो, सारे पूछ लो। स्टेट बोर्ड के लिए है, स्टेट बोर्ड के लिए, एमपी बोर्ड के लिए, बिहार बोर्ड के लिए, युगांडा बोर्ड के लिए, नेपाल बोर्ड के लिए, है ना। चलो सारे बोर्ड के लिए, चलो सारे बोर्ड के बच्चे भर सकते हैं, एकदम इंटरनेशनल बोर्ड के लिए है। तो शुरू करें। मान लो कि तुम ढंग से नहीं पढ़ रहे और स्पैम कर रहे हैं बहुत ज्यादा। अब स्पैम करने वाले का टिकी पकड़ लिया मैंने, बोला चल इधर आ, तुम्हें अब मैं तुम्हें झटका दूंगा current का, अब तू बता अपनी चॉइस, क्योंकि मरने वाले से भी पूछते हैं ना आखिरी चॉइस। मैंने इसे पूछा बता बेटा तुम्हें 220 वोल्ट एसी दूं कि दो सौ, दो सौ बीस वोल्ट डीसी का झटका दूं। ये स्पैम करने वाले हर क्लास में बच्चे आते हैं ना, स्पैम करने वाले का टीकी पकड़ लिया मैंने, ये स्पैम करने वाला है कलुआ, इस स्पैम करने वाले कलुआ का मैंने टीकी पकड़ लिया, ए टीकी कलुआ का टीकी पकड़ लिया और बोला मैंने कलुआ से अब तो तुझे मैं current का झटका दूंगा, चॉइस तेरी है, 220 वोल्ट डीसी का झटका खाएगा कि 220 वोल्ट एसी का झटका खाएगा, बता बताओ। जितने भी बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं स्पैमर्स, बताओ कौन सा झटका खाओगे, एसी का कि डीसी का? बताओ किसका झटका दिया जाए इसको, एसी का कि डीसी का? पकड़ लिया मैंने इसका टीकी, अब बताओ इसको कौन सा झटका दे, एसी का कि डीसी का? जल्दी जल्दी कमेंट में सारे बच्चे बताएंगे। एसी का सारा डेरिवेशन कराऊंगा चाचा, ओ नेता चाचा, सारा डेरिवेशन कराऊंगा पर अब अच्छे से बोल, एसी का कि डीसी का, किसका झटका दूं? डीसी डीसी डीसी, किसका झटका खतरनाक होगा ज्यादा? तो सुनो, ऐसा है कि डीसी मतलब होता है कांस्टेंट और एसी मतलब होता है वेरिएबल। यही डेफिनेशन बताते हैं ना, डीसी मतलब कांस्टेंट और एसी मतलब होता है वेरिएबल। ये सबसे ज्यादा गलत डेफिनेशन है, रामलाल टाइप किताबों में लिखा होता है बेटा। <laughs> वैसे तो 220 वोल्ट डीसी मिला है तो डीसी का मतलब हो गया कि 220 वोल्ट फिक्स वोल्टेज होगा, लेकिन डीसी का एक्चुअल मतलब होता है यूनिडायरेक्शनल। यूनिडायरेक्शनल, यूनिडायरेक्शनल का मतलब होता है कि current एक ही डायरेक्शन में बहेगा। current किधर बहेगा? एक ही डायरेक्शन में बहेगा। और एसी का मतलब होता है बेटा बाई डायरेक्शनल। ये एक्चुअल में डेफिनेशन है।
बाई डायरेक्शनल मतलब current ड्यूअल डायरेक्शन में बहेगा, आगे भी जाएगा और पीछे भी आएगा, वेरिएबल कांस्टेंट नहीं, ठीक है, ठीक है। तो सुनो, जब मैं तुमसे बोलूं 220 वोल्ट डीसी, मतलब 220 वोल्ट फिक्स वोल्टेज है डीसी का और वो एक फिक्स डायरेक्शन में बह रहा है। 220 का मतलब 220 का झटका, 220 मतलब 220 का झटका, झटका, समझ गया। और 220 वोल्ट एसी का मतलब होता है कि ये इसका कॉन्फ़िगरेशन जो लिखा हुआ है ये इसका आरएमएस वैल्यू है। जब कुछ ना बोला जाए तो इसको आरएमएस समझना। आरएमएस क्या होता है मैं अभी पढ़ाऊंगा। आरएमएस को ही इफेक्टिव वैल्यू बोलते हैं। जैसे आरएमएस वोल्टेज मतलब effective voltage, RMS, uh, virtual voltage, virtual voltage, effective voltage, RMS voltage एक ही चीज होता है। तो ये इसका आरएमएस वैल्यू है। और हमारे घर में जो सप्लाई आता है वो सिनुसॉइडल एसी आता है। सिनुसॉइडल एसी के आरएमएस को हम कहते हैं V naught by root two, है ना। आरएमएस की वैल्यू थी V naught by root two. V naught by root two बराबर 220 वोल्ट। रूट टू को इधर ले जाओगे तो ये पीक आ जाएगा। मैं ये पूरा पढ़ाऊंगा, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं कि 220 गुना रूट टू वोल्ट, मतलब अगर मैं इसको 220 वोल्ट का डीसी का झटका मानता हूं तो 220 वोल्ट का झटका लगेगा, ऐसे ऐसे करेगा। लेकिन अगर मैं 220 वोल्ट एसी देता हूं तो पीक वोल्टेज यहां तक जाएगा, 220 गुना रूट टू मतलब ये 331 वोल्ट के आसपास, इसमें ऐसे ऐसे झूल जाएगा। तो ज्यादा खतरनाक कौन है, एसी की डीसी? बताओ। आयुष सिंह कह रहे हैं एक ही में क्यों इतना क्लास लो बेटा, स्पैमर, चीनी पानी पी लो थोड़ा। आयुष बेटा चीनी पानी पी लो, जो क्लास लिया है एक ही में जाके देखो, यहां पे स्पैम करके अपना टाइम खराब कर रहे हो। <laughs> इतने देर में तो क्लास हो जाता है बेटा। चीनी पानी दो इसको कोई। चलो आगे बताओ, बोलो ज्यादा खतरनाक कौन है, एसी की डीसी? तो सब बच्चे बोल रहे थे स्पैमर को डीसी का झटका, तो नहीं, ये आयुष का टीकी पकड़ के उसको मैंने एसी का झटका दे दिया। ले कितना volt AC? 220 volt AC. 220 volt AC का मतलब कितना मैक्सिमम झटका लगेगा? 331 वोल्ट का। अब बताओ ज्यादा खतरनाक कौन है, अब बताओ ज्यादा खतरनाक होगा। एकदम फन वे में बढ़िया से पढ़ेंगे, सब कुछ समझाएंगे एक एक करके, ठीक है। आओ इधर, आओ इधर। अब एसी का मतलब समझ गए आप, बाई डायरेक्शन। बाई डायरेक्शन का मतलब आगे एंड पीछे, मतलब पॉजिटिव एंड निगेटिव दोनों डायरेक्शन में, है ना। पॉजिटिव भी current फ्लो करेगा और निगेटिव भी करेगा। डीसी मतलब uni direction. DC voltage variable हो सकता है, ऐसा नहीं कि कांस्टेंट वोल्टेज होगा, लेकिन डीसी जो एक ही डायरेक्शन में बहे। अब मैंने आपको ये current दिया जो कि टाइम के साथ वेरी कर रहा, ऐसे ये current यहां पे देखो, इसका देखो ये current है वाई एक्सिस पे, ये टाइम है। current की वैल्यू यहां से आई नॉट से बढ़ के कुछ बहुत पीक पे गई, फिर घट के कुछ कम हो गई, फिर बढ़ गई, कुछ कम हो गई, फिर कम हो गई, फिर बढ़ गई। तो ये जो current है किसका एग्जाम्पल है, एसी का कि डीसी का? बताओ।
ये एसी का एग्जांपल है कि डीसी का एग्जांपल है? ठीक है बेटा, एलसी ऑसिलेशन नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है, और थोड़ा पढ़ा दूंगा, नीट जेई में तो है ही, तू मत पढ़ना। ये देख ले, बताइए एसी है कि डीसी है? तो अगर ये पूछा जाए तो मुझे बताओ, current हमेशा पॉजिटिव ही तो है, current कभी निगेटिव में तो गया ही नहीं, तो बेटा ये आपका डीसी current होगा। अगर ऑप्शन में ये बोला है कि एसी प्लस डीसी का मिक्सचर, तो एसी प्लस डीसी को मिक्स करके बना डीसी ही है। जब तक बाई डायरेक्शनल current ना हो तब तक आप उसको एसी नहीं कह सकते। अब भले ही दिखने में आपको लग रहा है कि नहीं यार ये तो सिनुसॉइडली वेरी कर रहा है, भाई साहब सिनुसॉइडली वेरिएशन का मतलब एसी नहीं होता। वैसा सिनुसॉइडल वेरिएशन जिसमें पॉजिटिव पीक से निगेटिव पीक तक current फ्लो कर रहा हो, ये एसी है। देखो ये कहते हैं positive half cycle, positive direction में current फ्लो कर रहा, ये निगेटिव में current फ्लो कर रहा, फिर से ये पॉजिटिव में कर रहा, ये निगेटिव में कर रहा, इसको कहते हैं बेटा एसी। ये एसी है। देखिए पॉजिटिव current फ्लो कर रहा कुछ आई नॉट कुछ टाइम तक, फिर निगेटिव current फ्लो कर रहा पीछे की तरफ, फिर आगे की तरफ, फिर पीछे की तरफ, इसको कहते हैं स्क्वायर वेव एसी। ये क्या है बेटा? ये क्या है? डीसी है, प्योर डीसी। देख डीसी, क्योंकि current जीरो से पॉजिटिव जीरो, फिर पॉजिटिव जीरो, फिर पॉजिटिव जीरो, ये क्या है? ये डीसी है। समझ में आया? ये देखो क्या है, ये देखो क्या है। तो कई बार नीट जेई या बोर्ड में डायरेक्टली ग्राफ पे बेस्ड सवाल पूछ लेते हैं। ये क्या होगा? ये एसी होगा। अच्छा ये बताना, ये बताना, ये बताना क्या है? एसी। क्यों? Positive negative, positive negative, positive negative, negative, एक फिक्स पैटर्न में current फ्लो कर रहा है। <clears throat> देख लो एक बार ध्यान से, देख लो एक बार ध्यान से। क्लियर है? क्लियर है? ये क्या है? डीसी। कई किताबों में, रामलाल टाइप किताबों में तुम्हें मिल-, लिखा हुआ मिल सकता है एसी प्लस डीसी का मिक्सचर है, लेकिन अल्टीमेटली दे डीसी रहा है। भले ही एसी और डीसी का मिक्स करके, लेकिन दिया डीसी। ये डीसी है, ये डीसी है, ये एसी है, ये एसी है, ये एसी है, ये एसी है। क्या एकदम चमक रहा है ये बात? चमक रहा है ये बात? ट्रायंगुलर वेव एसी है, बिल्कुल सही बात है, ये ट्रायंगुलर वेव एसी है, ये स्क्वायर वेव एसी है। क्या है? स्क्वायर वेव एसी है। तुम्हारे घर में कौन आता है? तुम्हारे घर में कौन आता है? कह रहा सब्जी वाला रे बैगन। चल, तुम्हारे घर में current की बात कर रहा हूं, वो एसी सिनुसॉइडल आता है। अच्छा एक बात बताओ, मैंने स्टेटमेंट लिखा है, ट्रू एंड फॉल्स बताना। A current of constant magnitude can be AC current. बोलो यस और, यस और नो में बताओ, यस और नो में बताओ। A current of constant magnitude can be AC current, yes and no में बताना।
दिख रहा है, ये दिख रहा है, देखो ध्यान से, ये दिख रहा है। A current of constant magnitude can be AC current. Constant magnitude का एसी current हो सकता है। No, yes, no, yes, no, no, yes, yes, no, no, yes, yes. तो ज्यादातर बच्चों का जवाब है नो। कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का current एसी नहीं हो सकता। ओके, तो बेटा आप बहुत ज्यादा खराब परफॉर्म करते हुए मैं आपको बता दूं कि आप गलत है। यस, एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा, एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा। Current इनटू टाइम का ग्राफ देखिएगा, यहां पे current बह रहा मान लो दो एम्पियर का, कुछ देर तक दो एम्पियर बहा, फिर माइनस दो एम्पियर। सर आपने बोला था कांस्टेंट, हाँ कांस्टेंट मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड टू और टू। अरे मैग्नीट्यूड का मतलब नहीं जानता है क्या? है बेटा? हाँ बेटा गड़बड़ा गई का? बोला बोला घबरा गए का? आंसर घबरा गई का? दो और माइनस दो स्क्वायर बे बेसी यही तो है। जा, अरे जा, ई का हो गया। सुनो क्या लिखा है, स्टेटमेंट पढ़ो अच्छे से। A current of constant magnitude can be AC current. Yes, square wave AC, दो एम्पियर का कौन current है, दो एम्पियर का current है, दो एम्पियर आगे, दो एम्पियर पीछे, दो एम्पियर आगे, दो एम्पियर पीछे, दो एम्पियर आगे, दो एम्पियर पीछे। कितना जोरदार है, कितना जोरदार है। इधर देखो, इधर देखो, A current varying from five ampere to fifteen ampere sinusoidally, then this is AC or DC? This is DC, not AC. Sinusoidal variation AC नहीं हो सकता। ये पांच एम्पियर से पंद्रह एम्पियर के बीच में सिनुसॉइडली वेरी कर रहा, मतलब ये है कि इसका मिनिमम वैल्यू है पांच और मैक्सिमम वैल्यू पंद्रह, बीच में मीन होगा दस, फिर आया मीन पर और फिर ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहा। इसका मिनिमम वैल्यू है पांच और मैक्सिमम वैल्यू है पंद्रह, तो मीन हो जाएगा तुम्हारा दस, ये आ, लोएस्ट वैल्यू, ये मैक्सिमम वैल्यू, इसके बीच में सिनुसॉइडली वेरी कर रहा है ऐसे, <clears throat> तो क्या होगा? डीसी होगा। क्लियर? हाँ नहीं, यहां पे आंसर ये बोल सकते हो, ये चलेगा एसी प्लस डीसी का मिक्सचर, ये बोल सकते हो। प्योर डीसी या एसी प्लस डीसी का मिक्सचर, दो पॉसिबिलिटी है, एसी प्लस डीसी का मिक्सचर या प्योर डीसी। सिर्फ एसी नहीं बोल सकते हो, सिर्फ एसी नहीं बोल सकते हो, ठीक है, सिर्फ एसी आप नहीं कह सकते हैं। क्लियर है? तो बेटा सिर्फ रटने से, डेफिनेशन से सवाल सॉल्व नहीं होता है, आपको अच्छे से कंसेप्चुअली चीजें समझना पड़ेगा। अब हम समझते हैं कि एसी और डीसी के कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज, तो ध्यान से सुनिएगा।
आपको बोर्ड में लिखने को आ सकता है कि what are the disadvantage of DC, what are the disadvantage of DC. तो सुनिए ध्यान से कि डीसी को हम लार्ज डिस्टेंस तक सप्लाई नहीं कर सकते हैं। सिनुसॉइडल मतलब साइन थीटा के साथ वेरी जो करता है ना उसको सिनुसॉइडल कहते हैं। पीरियोडिक फंक्शन उसको सिनुसॉइडल कहते हैं। जैसे नहीं होता है साइन थीटा प्लस वन से माइनस वन के बीच वेरी कर रहा, तो मैं बोल रहा हूं कि प्लस पांच से पंद्रह पांच के बीच आगे पीछे साइन थीटा पीरियोडिक फंक्शन के साथ वेरी कर रहा है, ये मतलब हुआ साइन ग्राफ के साथ। लेकिन साइन ग्राफ का मतलब ऐसा ग्राफ है, देखो ऐसा ग्राफ, ये current मिनिमम पांच, मीन दस, मैक्सिमम पंद्रह, ऐसा ऐसा, समझ रहे हो, ऐसा। तो इसको आप बोलोगे सिर्फ डीसी या एसी प्लस डीसी का मिक्सचर, ऐसा। क्लियर? क्लियर बेटा? चलो अब बोर्ड में आएगा डिसएडवांटेज ऑफ डीसी बताइए। DC can not be supply over large distance but AC can, but AC can. बहुत ज्यादा डिस्टेंस तक जब हम डीसी सप्लाई करते हैं तो पावर लॉस बहुत ज्यादा हो जाता है, बट एसी में हम वोल्टेज बढ़ा के पावर लॉस मिनिमाइज कर लेते हैं। क्लियर है ये बात? DC can not be supply over large distance but AC can be supply over large distance. एक डिसएडवांटेज हो गया डीसी का। Power loss is maximum in transmission. जब आप डीसी को सप्लाई करते हो तो आप 20 मीटर, 30 मीटर, 100 मीटर से ज्यादा दूर ले जाओगे ना डीसी, तो उसका पावर लॉस बहुत हो जाता है। बट एसी को आप हाई वोल्टेज पर सप्लाई लार्ज डिस्टेंस तक कर सकते हैं। DC supply at a constant voltage, जैसे डीसी अगर 12 वोल्ट की बैटरी है, 24 की वोल्ट की बैटरी है, तो उतने ही वोल्टेज पे सप्लाई होता है। समझ में आया? उतने ही वोल्ट का सप्लाई होता है। But AC can have variable voltage. बस एसी की जो वैल्यू है उसको हम ट्रांसफार्मर से स्टेप अप स्टेप डाउन कर सकते हैं। जैसे 10 वोल्ट एसी सप्लाई किया तो ट्रांसफार्मर से हम उसको 20 वोल्ट बना सकते हैं। 10 वोल्ट एसी सप्लाई किया उसको हम ट्रांसफार्मर से 5 वोल्ट भी बना सकते हैं ना। Transformer step up step down होता है ना, तो AC can be step up step down, but DC supply at a constant voltage. ये इसका डिसएडवांटेज है। DC current flowing through a cross section area, जो डीसी current होता है ना वो किसी थिक वायर के क्रॉस सेक्शन एरिया से, अंदर से, इस क्रॉस सेक्शन एरिया से फ्लो करता है ये डीसी current. एंड current की कैपेसिटी वायर के रेडियस are का पावर थ्री बाई टू पर डिपेंड करता है। But AC flows through surface area, but AC जो फ्लो करता है वो थिक वायर के क्रॉस सेक्शन एरिया से फ्लो नहीं करता, वो इस सरफेस एरिया से फ्लो करता है। जैसे मैं तुम्हें इस कॉफी मग में दिखाऊं तो जो डीसी फ्लो करता है ना इस वाले सेक्शन से फ्लो करता है, समझ रहे हो, इस वाले क्रॉस सेक्शन से फ्लो करता है। और जो एसी फ्लो करता है वो ऐसे सरफेस एरिया से फ्लो करता है, ऐसे।
अंदर से नहीं फ्लो करता। अगर थिक वायर भी होगा ना तो यहां से फ्लो नहीं करता, सरफेस एरिया से एसी फ्लो करता है, क्योंकि वायर का बीच में इंपिडेंस हाई होता है। इसीलिए किसी भी तरह के वायर को काट के देखोगे, चल जाल मान लो ये वायर है, इसको यहां से काट दो, इसको यहां से काट दो, जब इसको यहां से काटोगे तो एसी जिससे सप्लाई करते हैं ना वहां पे मल्टीपल छोटे छोटे वायर्स मिलेंगे। मैं आपको दिखाऊं, मैं आपको दिखाऊं, जैसे ये देखो, जैसे तुम कोई तुम्हारे घर में current आता है ना, तार काट दो, तार काट दो, current आता है ना, तार काट दो, और तार काटोगे तो तुम्हें उसके अंदर एक वायर नहीं दिखाई देगा, बहुत बहुत छोटे छोटे वायर के कॉम्बिनेशन दिखाई देंगे। क्यों? क्योंकि एसी जो फ्लो करता है ना क्रॉस सेक्शन एरिया से करता है, तो बहुत छोटे छोटे वायर रखेंगे। मान लो एक वायर ये लिया हमने और एक वायर ये लिया, तो इसका cross section area surface area ये हुआ, क्रॉस सेक्शन मतलब इसका सरफेस एरिया ये हुआ बस, और इसमें छोटे छोटे वायर का कॉम्बिनेशन बना दो ऐसे ऐसे, तो इसका सरफेस एरिया, इसका सरफेस एरिया, इसका सरफेस एरिया, इसका सरफेस एरिया, इसका, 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 सबका सरफेस एरिया ऐड हो जाएगा। जबकि डीसी current ऐसे फ्लो करता है इस क्रॉस सेक्शन एरिया से, और ये सरफेस एरिया से फ्लो करता है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो? ठीक है। तो देखो अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेज ऑफ एसी। जब तुमसे बोले कि एसी का डिसएडवांटेज बताओ, तो एसी का डिसएडवांटेज यही है कि डीसी कैन बी स्टोर्ड। जैसे आप देखते हो ना कि बैटरी चार्ज करते हैं तो बैटरी में क्या स्टोर करते हैं? डीसी स्टोर करते हैं, but AC can not be store. AC को हम स्टोर नहीं कर सकते। एसी का skin effect and corona discharge होता है, कोरोना डिस्टेंस नहीं, डिस्चार्ज। भाई मेरे बोर्ड में आ जाएगा ना एसी और डीसी का एडवांटेज और डिसएडवांटेज लिखो दो दो, तो भाई याद रखना बहुत जरूरी है। DC can be store but AC can not be store. Skin effect and corona discharge होता है एसी में, लेकिन डीसी में skin effect and corona discharge नहीं होता। Skin effect and corona discharge क्या होता है? अब हो क्या रहा है कि इसके तो सरफेस से current फ्लो कर रहा है, अगर इसको कहीं पे बेंड करोगे, ऐसे बेंड करोगे तो यहां पे चार्ज डेंसिटी बढ़ जाएगी, यहां पे चार्ज डेंसिटी बढ़ जाएगी तो यहां से चार्ज लीक कर जाएगा। इसी को कहते हैं corona discharge and skin effect. इसको डिटेल में नहीं पढ़ना है, बट एसी एंड डीसी के एडवांटेज और डिसएडवांटेज में आप इसको याद रख सकते हैं। क्लियर है? समझ गए? अब ये देखो, ये पूछा हुआ सवाल है cbse का 1994 में, मजाक लग रहा था ना, आ जाएगा सवाल ना तो लेट जाओगे। पढ़ो अच्छे से, देखो क्या पूछा है। Two cable of copper are equal length, one of them has a single wire, equal length है, एक का सिंगल वायर से बना है, of cross section area A, A area का सिंगल वायर है, while other has 10 wires of cross section area A by 10। दूसरा है मल्टीपल वायर जिसका हर एक का एरिया है ए बाई 10 और उसमें कितने वायर हैं? 10 वायर है। Give their suitability for the transporting AC and DC. AC and DC के ट्रांसपोर्टेशन के लिए कौन सा यूज करोगे बताओ?
बताओ। हाँ विदेही अहमद, हाँ बिल्कुल सही बात है, वो भी पढ़ाऊंगा बेटा, छोड़ूंगा नहीं, बताऊंगा वो भी। बताओ आंसर बताओ। Only multiple stands for AC, इधर फॉर डीसी नहीं। Only multiple stands for AC, only single for DC नहीं। एक minute, only multiple stand for AC and only single stand for DC, ये आएगा ना B. Only multiple stands for AC, AC के लिए मल्टीपल वायर का जो वो है वो यूज करेंगे, और, uh, single stand for DC, B answer आएगा। बहुत आसान सवाल है, लेकिन पता रहेगा तो, ये पता होना चाहिए, नहीं तो नहीं कर पाएंगे बेटा, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, पता होना चाहिए। अब आता है मेजरमेंट पे। आप, आप जैसे डीसी को मेजर करते हो, तो डीसी को मेजर हम किससे करते हैं? <clears throat> डीसी को मेजर करते हैं मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर से। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो सिर्फ डीसी को मेजर कर सकता है, only DC can be measured. इसका जो स्केल होता है वो लीनियर स्केल होता है, theta is proportional to I, simple ऐसा स्केल होता है जिसमें जितना ज्यादा डिफ्लेक्शन होगा उतना ज्यादा current ये शो करेगा। Theta is directly proportional to simple I होता है। ये एसी को मेजर नहीं कर सकता। AC cannot be, cannot be measured by, measured by moving coil galvanometer, moving coil galvanometer. जैसे तुम्हारे घर में जो एसी आता है ना बेटा, वो ये वाला एसी आता है, ये वाला एसी, ये वाला एसी। <clears throat> अगर मैं तुमसे बोलूं कि यार इस एसी का ना फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज, जो भी पीरियोडिक फंक्शन होता है उसका कुछ फ्रीक्वेंसी होता है, इसका फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज। इसका क्या मतलब है? Current कितनी बार पीक पर जाएगा एक सेकेंड में? तो फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज का मतलब है 50 ऑसिलेशन इन 1 सेकेंड, और एक ऑसिलेशन में दो बार पीक पे जाता है, यहां और यहां, और दो बार current की वैल्यू जीरो भी होती है। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि अगर ये सप्लाई मैंने किसी बल्ब में दिया है, ये किसी बल्ब में दिया है मैंने ये सप्लाई, ये बल्ब में दिया है, तो ये बल्ब 50 हर्ट्ज सोर्स से एक सेकंड में 50 बार जलेगा और 50 बार बुझेगा। हाँ या ना? अरे भाई एसी में तुम कहते हो ना कि current देखो अभी आगे जा रहा, फिर current जीरो हो जाएगा, फिर पीछे आएगा, फिर जीरो हो जाएगा, फिर आगे जाएगा, फिर जीरो हो जाएगा, फिर पीछे जाएगा, फिर, आ, जीरो हो जाएगा, फिर आगे जाएगा। तो अगर मैं बोलता हूं कि फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज है, इसका मतलब है 50 ऑसिलेशन पर सेकेंड, और एक ऑसिलेशन में कितनी बार current जीरो हो रहा? दो बार। दो बार current क्या हो रहा है? जीरो हो रहा है। तो एक बात बताओ, क्या हमारे घर में जो बल्ब लगा है वो भी अगर 50 हर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी पर चल रहा है तो एक सेकंड में 100 बार जलता है, 100 बार बंद होता है? यही मतलब है क्या बेटा इसका?
हम्म, इसका यही मतलब है क्या? जरा अच्छे से सोच के बताइए। अगर मैं फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज देता हूं, अगर मैं फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज देता हूं, 50 हर्ट्ज देता हूं, तो 50 हर्ट्ज में वो 50 बार जलता है, 50 बार बंद होता है। तो क्या हमारे घर में जो बल्ब लगा है वो भी एक सेकेंड में 50 बार जलता है, 50 बार बंद होता है? हाँ, यस। तो 50 बार जला, 50 बार बंद हुआ, तो हमें वो दिखता क्यों नहीं है? कि 50 बार अगर कोई बल्ब जल रहा है, 50 बार बंद हो रहा है, तो हमें तो दिखना चाहिए ना साहब कि यार ये देखो ना बल्ब 50 बार जला, 50 बार बंद हुआ, हमें दिखना चाहिए ना साहब। लेकिन हमें दिखता नहीं है। तो क्यों नहीं दिखता है? क्योंकि ऑप्टिक्स में आपने पढ़ा होगा हमारी आईज की परसिस्टेंस है वन अपॉन टेन सेकेंड। कोई भी ऐसी घटना या दुर्घटना वन अपॉन टेन सेकेंड मतलब पॉइंट वन सेकेंड के इंटरवल में हो तो हमें दिखेगा। और ये भाई एक सेकेंड में 100 बार मतलब one upon hundred, zero point zero one second ले रहा है एक बार जलने बुझने में, तो, तो हमें दिखेगा ही नहीं, है ना? ज्यादा फास्ट हो रहा है। लेकिन मेरा एक सवाल और है छोटू सा, कि जब वो जल रहा है और बंद हो रहा है, जल रहा है बंद हो रहा है, चलो हम नहीं फील कर पा रहे तो, लेकिन हमें वो जला जला क्यों दिख रहा है, बुझा बुझा क्यों नहीं दिख रहा? नहीं नहीं नहीं, बात में दम है, ऐसे नहीं, नहीं बात में दम है भाई, लॉजिक है, कंसेप्चुअल सवाल है, मजाक नहीं। आप सोच के देखिए कि अगर वो 50 बार जल रहा है और 50 बार बुझ रहा है तो हमें सिर्फ जला जला क्यों दिख रहा है, बुझा बुझा क्यों नहीं दिख रहा? सोच। अरे भाई 50 बार जला, 50 बार बुझा, 50 बार जला बुझा, तो वो क्यों नहीं, आ क्यों? इंटरफेरेंस की वजह से नहीं, गलत जवाब, नहीं गलत जवाब। सोचो, बताओ। रिफ्लेक्शन नहीं, नहीं। टंगस्टन वो क्या होता है? नहीं। लॉजिक है, हाँ लॉजिक तो है। सोचो सोचो, इंटेंसिटी की वजह से नहीं ना, सोच भाई सोच, नहीं पता, बताता हूं। क्योंकि अगर तुम यहां पे ग्राफ देखो थोड़ा और अच्छे से फील आ जाएगा। अभी बल्ब बंद है क्यों, current जीरो। अब current चल रहा है, थोड़ा current है, लेकिन current तो है ही ना पॉजिटिव डायरेक्शन में, current है, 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 current है, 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 current है, current है, एकदम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए बुझा, फिर तो current आ ही गया। अब current आगे जाए पीछे जाए, बल्ब तो जल रहा, तो अभी बल्ब जल रहा, जल रहा, जल रहा, जल रहा, जल रहा, जल रहा, बुझा, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, जल रहा, जल रहा, जल रहा, जल रहा, बुझा, जल गया, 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 बुझा, जल गया, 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 बुझा, जल गया, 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 बुझा, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, जल गया, बल्ब जल रहा, जल रहा, जल रहा, बुझा, जल गया, जल रहा, जल रहा, जल रहा। तो कितनी देर के लिए जला? तो भाई जब तक current है तब तक जल रहा है। यहां पर जीरो current तो एकदम एकदम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के लिए हुआ है।
बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बताओ समझ में आया कि नहीं आया? हाँ। अब दूसरी बात, दूसरी बात, ये मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर जो डिफ्लेक्शन पे बेस्ड होता है वो एसी को मेजर क्यों नहीं करता? क्या दिक्कत है भाई एसी से? क्या उसको एसी पसंद नहीं है? क्या दिक्कत है, क्यों मेजर नहीं कर पाता? तो सुनो भाई, एक सेकंड में ये 100 बार अपनी डायरेक्शन को चेंज कर रहा। जैसे ही तुम मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर में एसी फ्लो कराओगे तो एसी कह रहा कि चलो current आगे जा रहा, आगे डिफ्लेक्शन दिखाओ। अरे नहीं नहीं, तुरंत बोला नहीं पीछे दिखाओ, नहीं आगे दिखाओ, नहीं पीछे दिखाओ, नहीं नहीं आगे दिखाओ, नहीं नहीं पीछे दिखाओ, अरे नहीं आगे दिखाओ। एक सेकंड में ही बोलोगे इसको कि तुम 100 बार आगे जाओ, 100 बार पीछे, बस सॉरी 50 बार आगे जाओ, नहीं नहीं 100 बार। फ्रीक्वेंसी अगर 50 है तो डायरेक्शन 100 बार चेंज होगा। देखो अगर फ्रीक्वेंसी 50 ऑसिलेशन है, एक ऑसिलेशन में डायरेक्शन 2 बार चेंज होता है। देखो यहां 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 2 बार डायरेक्शन चेंज होता है। तो 50 हर्ट्ज में मतलब <clears throat> 50 ऑसिलेशन में एक सेकंड में डायरेक्शन 100 बार चेंज होगा। तो बोलो 100 बार आगे जाओ, नहीं पीछे जाओ, आगे जाओ, नहीं पीछे जाओ, तो इनर्शिया की वजह से कहीं नहीं जाएगा। बोलेगा मैं नहीं मेजर कर रहा, ड्यू टू इनर्शिया, रीजन भी लिख लो, ड्यू टू इनर्शिया, रीजन भी लिख लो बेटा, ड्यू टू इनर्शिया। अरे भाई तुम बोलोगे किसी चीज को चलो current आगे जाओ, नहीं नहीं पीछे जाओ ना, अरे नहीं, नहीं आगे जाओ, नहीं पीछे, अरे बोले मैं नहीं जा रहा कहीं, हट। हाँ जीना हराम कर दिया है, ऐसे थोड़ी ना होता है यार। हाँ ये देखो भाई, यहां पे torque on a current carrying wire, उसी पे बेस्ड होता है मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर। तो उसमें current कैसे बहता है? कहता, कहता कि जब current आगे जाएगा तो डिफ्लेक्शन आगे, current पीछे आएगा तो डिफ्लेक्शन पीछे, बोले आगे पीछे नहीं, आगे पीछे नहीं पीछे, अरे हट, हट, हट। तो इसीलिए हम मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर जो टॉर्क पे बेस्ड होता है उससे हम सिर्फ डीसी मेजर करते हैं, हम एसी मेजर नहीं कर सकते इनर्शिया की वजह से। हम एसी मेजर नहीं कर सकते इनर्शिया की वजह से। समझ में आया? इधर देखो, हॉट वायर एमीटर बहुत हॉट है, ये कैसे काम करता है? ये हीट पे बेस्ड होता है कि एक सेकेंड में अगर I current से इतना हीट है तो डबल हीट हो गया तो current कैसे होगा। और हीट होता है बेटा आई स्क्वायर आर टी, हम जानते हैं ना heat, Joule's law of heating I square R T proportional to theta. तो यहां पे नॉन लीनियर स्केल है क्योंकि theta proportional to I square आ गया ना, तो current 1 एम्पियर के लिए अगर 1 डिग्री है तो 2 एम्पियर के लिए 4 डिग्री आएगा। इसलिए कभी-कभी तुमसे पूछ सकता है बेटा कि हॉट वायर एमीटर का जो स्केल है ना वो नॉन लीनियर होता है, ये एसी और डीसी दोनों मेजर कर लेता है। क्यों? हीट तो भाई दोनों से प्रोड्यूस होगा, चाहे एसी हो या डीसी। तो ये बड़ा कंसेप्चुअल चीज है कि हॉट वायर एमीटर दोनों को मेजर कर लेता है, एसी हो या डीसी। मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर सिर्फ डीसी को मेजर करता है। समझ में आया अच्छे से? क्लियर है एकदम पिक्चर, कोई डाउट नहीं? चलो आगे देखो। अब सवाल, hot wire ammeter are used to measure, hot wire ammeter is used to measure, किसको मेजर करता है? बोथ एसी एंड डीसी। घबरा के जवाब मत दे देना एसी, एसी और डीसी दोनों को मेजर करता है।
एसी को हम स्टोर क्यों नहीं, अरे बाई डायरेक्शनल है ना, उसको रखोगे भाग जाएगा। एक पोलरिटी मेंटेन करना इजी है बैटरी के अंदर, लेकिन ड्यूअल पोलरिटी कैसे मेंटेन होगा भाई? ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब एवरेज current समझते हैं। एवरेज current क्या होता है? तो देखो एक्चुअल में <clears throat> दो तरह का current हो सकता है। अच्छा, एवरेज current हम एसी के लिए डिफाइन करते हैं, डीसी के लिए डिफाइन करते हैं कि दोनों के लिए डिफाइंड होता है? तो एक चीज समझ लो, एवरेज जो हम टर्म लिखते हैं ना, both for AC and DC, ये किसी भी वेरिएबल चीज के लिए एवरेज हम डिफाइन कर सकते हैं, एसी एंड डीसी। जरूरी थोड़ी ना है कि हम एसी के लिए एवरेज डिफाइन करते हैं, डीसी के लिए नहीं होता। एवरेज एक जनरल टर्म है, वो किसी के लिए भी डिफाइंड हो सकता है। ठीक है ना, ठीक है ना, ओके ओके। अब सुनिएगा, एवरेज भी हम दो तरीके से लिखते हैं। एक डिस्क्रीट current के लिए। डिस्क्रीट current क्या होता है यार? बेटा मान लो जैसे तुम्हारे पास आज दस रुपए हैं, कल दो रुपए हैं, परसों चार रुपए हैं, तो एवरेज पैसे कितने होंगे? तो कैसे निकालते हो किसी भी चीज का एवरेज? सबका सम बटा नंबर ऑफ टर्म्स। तो यहां पे एवरेज निकालने का सिंपल तरीका होता है I average बराबर सम ऑफ current, वो I one plus I two plus I three by three. Sir N terms है current के तो एन से डिवाइड कर दोगे, ये हो गया तुम्हारा एवरेज current. जैसे मान लो current दो एम्पियर, चार एम्पियर, छह एम्पियर फ्लो कर रहा है, तो एवरेज बताओ। ऐसा सवाल हो सकता है ना, find average current, average current if I one बराबर दो एम्पियर, आई टू बराबर थ्री एम्पियर, मतलब अलग अलग current का एवरेज निकाल लो। डिस्क्रीट current की फिक्स वैल्यू है फाइव एम्पियर। अब इसका एवरेज बताओ, तो इसका एवरेज क्या होगा बोलो? I one I two I three by three, two plus तीन प्लस पांच बटा तीन, पांच तीन आठ दो दस बटा तीन, दस बटा तीन एम्पियर आपका एवरेज होगा। मानते हो? एवरेज क्या होता है? सबका सम बटा नंबर ऑफ टर्म्स, यही तो एवरेज होता है ना, इसी को तो मीन कहते हैं ना। इसको हम ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, आई का डैश या खोपचा आई, खोपचे के अंदर आई को डाल दोगे उसका मतलब होता है कि एवरेज हम निकाल रहे हैं। दूसरा होता है कंटिन्यूअस current, मतलब current अलग अलग नहीं है, एक ही current फ्लो कर रहा है, but current as a function of time, इसको बोलते हैं कॉन्टिन्यूअस, कॉन्टिन्यूअस current. <clears throat> तो इसका एवरेज कैसे निकालते हैं? इसका एवरेज हम निकालते हैं I average या खोपचा आई बराबर integration of I into D T divided by integration of D T, जहां पे I as a function of time है। मैं सवाल कराता हूं ना, पूरा थ्योरी का फील देता हूं न्यूमेरिकल से। If current I is equal to two T, then find average, then find average between t is equal to zero to t is equal to five second. अब बताओ यहां पे जो current देके एवरेज पूछा है, यहां पे current देके एवरेज पूछा है, क्या ये दो अलग अलग तरह के सवाल नहीं है? बताओ। खोपचा देखो इधर, हम्म, अरे खोपचा देख इधर, यहां पे जो सवाल है तीन अलग अलग current बता के एवरेज पूछा है, तो कैसे निकालोगे? तो सबका सम बटा तीन, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। लेकिन अगर एक ही current है और वो टाइम के साथ वेरी करे, देखो ना आई बराबर two T, then find average between zero to five second, तो यहां पे कैसे निकालोगे? हम्म, तो यहां पे आप खोपचा आई बराबर लिखोगे, आई की वैल्यू, आई बताओ क्या है, टू टी, तो यहां पे लिखोगे आई की value two T into D T का इंटीग्रेशन जीरो से पांच तक बटा सिंपल डी टी का इंटीग्रेशन जीरो से पांच तक। क्लियर है? टू बाहर आएगा, टी इंटू डी टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा T square by two, limit zero से पांच तक बटा डी टी का इंटीग्रेशन सिंपल टी जीरो से पांच तक। बेटा टू से टू कटेगा, टी स्क्वायर के जगह पांच रखोगे तो क्या आएगा पच्चीस, और टी स्क्वायर के जगह रखोगे जीरो तो जीरो, बटा टी के जगह पांच रखोगे पांच माइनस जीरो, पांच माइनस जीरो, तो ये हो गया पच्चीस बटा पांच is equal to five ampere is your खोपचा आई, मतलब एवरेज current. एवरेज current क्या फील आया आपको एवरेज current का बेटा? एवरेज के डेफिनेशन का फील आया कि नहीं आया ये बताओ। एवरेज के डेफिनेशन का फील आया कि नहीं आया ये बताओ। वेरी गुड, वेरी गुड। तो ये तरीका है भाई, एवरेज दो तरीके से लिखा जाता है। लोग समझ लेते हैं कि एवरेज ये है, ये एवरेज है, integration of I into D T, integration of D T, ये एवरेज नहीं है, एवरेज ऐसे निकालते हैं। क्लियर है बेटा? दो तरीके से एवरेज होता है। बताओ खोपचा आई बराबर क्या है? खोपचा आई बराबर integration of I into D T divided by integration of D T, अगर I as a function of time दिया हुआ है तो। अब होता है बेटा रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, ये तो एवरेज वैल्यू है या मीन वैल्यू बोलेंगे इसको, एवरेज या mean value, mean value of current, यह है रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। अब इसको उल्टा पढ़ना है, रूट मीन स्क्वायर को हम कहते हैं स्क्वायर को, मतलब जिसका भी आप रूट मीन स्क्वायर निकालो, जैसे root mean square of current या root mean square of voltage, ऐसे लिख रहे हैं हम, ठीक है बेटा, रूट मीन स्क्वायर current. तो ध्यान से देखिएगा, रूट मीन स्क्वायर को ना उल्टा पढ़ो, पहले कर दो उसका स्क्वायर, क्या कर दो पहले स्क्वायर, फिर स्क्वायर का कर दो तुम मीन, और फिर उसका कर दो तुम रूट। जैसे यहां पर मान लो पहला current है I one, तो I one का स्क्वायर, current का हमें स्क्वायर करना है। दूसरा current I to, तो आई टू का स्क्वायर, I three का स्क्वायर, तो I one का स्क्वायर, आई टू का स्क्वायर, I three का स्क्वायर, सो ऑन, जितने current है सबका स्क्वायर, और सबका कर ले लो तुम मीन, तो जितने current होंगे सबका स्क्वायर करके मीन कर दो और फिर लगा दो रूट, ये हो जाएगा तुम्हारा I R M S.
ये हो जाएगा तुम्हारा I R M S. अगर डिस्क्रीट current है तो पाँच एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर का आरएमएस निकालना है तो। अगर कंटिन्यूअस है तो आरएमएस कैसे निकालोगे? तो सर current का स्क्वायर करके उसका मीन ले लो। मीन का तरीका क्या है? मीन का तरीका है आई इंटू डी टी, जिसका मीन निकालते हैं ना उसका आई इंटू डी टी। तो आई स्क्वायर, क्योंकि हमें स्क्वायर का मीन निकालना है, I square into D T divided by integration of D T. ये पूरा देख के तुम बताओ किसका हमने मीन लिया है, एवरेज लिया है, हमने इसका, इसमें किसका एवरेज लिया है? आई स्क्वायर का एवरेज लिया है। देखो तो जिसका भी तुम्हें आरएमएस निकालना, देखो आरएमएस current, तो जिसका भी तुम्हें आरएमएस निकालना हो पहले उसका कर दो स्क्वायर, स्क्वायर का कर लो average, mean I square into D T divided by integration of D T, और किसका कर दो फिर रूट। ये है बेटा I R M S का कंसेप्ट, ये है एक्चुअल में I R M S का कंसेप्ट। ठीक है, ठीक है, क्लियर है ये बात, क्लियर है ये बात, ठीक है। अब यहां पे हम आगे चलते हैं, थोड़ा सा फिर से आपको रिवाइज करा देते हैं। AC current by direction current है और DC bi direction current, AC bi direction current, ठीक है। इसको हॉट वायर एमीटर से मेजर करते हैं, एवरेज को I into D T divided integration of D T से लिखते हैं। I R M S में I square into D T divided integration of D T का हम क्या कर देते हैं, रूट लगा देते हैं। क्लियर है I R M S? जो आरएमएस current है ना बेटा, या आरएमएस वैल्यू है, उसी का दूसरा नाम है इफेक्टिव वैल्यू, उसी का दूसरा नाम है रीडिंग ऑफ एमीटर या वर्चुअल वैल्यू। अगर तुमसे बोले ना कि हमें एमीटर की रीडिंग बताओ, तो एमीटर तो current को मेजर करता है, कौन से current को मेजर करोगे? आप आरएमएस current को मेजर करोगे, उसी को इफेक्टिव current कहते हैं, वही रीडिंग है, वही वर्चुअल है। ये सब अलग अलग है, लेकिन सबका नाम क्या है? सेम ही है। सबका नाम क्या है? सेम है। अब मान लो तुम्हें अगर मैं current alternating current, sinusoidal alternating current दूं, यहां पे ध्यान से देखिएगा, सिनुसॉइडल alternating current दूं, मतलब I is equal to I naught sine omega t, इस ये हमारा current घर में आता है, इसको कहते हैं सिनुसॉइडल alternating current, I बराबर I naught sine omega t plus phi. अब इसमें सारे टर्म को मैं एक एक करके समझाता हूं। ये बेटा आई कौन सा current है? एवरेज आरएमएस की पीक, ये आई बेटा, ये आई किसी टी टाइम का current है। देखो ये आई जो है ना वो इंस्टेंटेनियस current है at T. I is equal to I naught sine omega t plus phi में टी की वैल्यू रख के यहां पे ये इंस्टेंटेनियस current आता है। आई नॉट इसका मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू है, क्योंकि साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू जब वन आएगी तब आई का मैक्सिमम वैल्यू क्या आएगा? आई नॉट आएगा। ये ओमेगा इसका एंगुलर फ्रीक्वेंसी है, फाई आपका इनिशियल फेज है, phase difference at t is equal to zero. Phase का मतलब होता है एंगल, जब टाइम को जीरो रखोगे ना तो यहां पे एंगल फाई बचेगा, मतलब ये क्या है? इनिशियल फेज है। इसका एवरेज current क्या आएगा?
मान लो इसका मैं एवरेज current पूछूं तो सबसे पहले इसका ग्राफ बनाओ। अगर मैं आपसे I बराबर I naught omega t plus phi का ग्राफ पूछूं तो पहले फाई की वैल्यू तुम रखो जीरो, तभी तो तुम्हें पता चलेगा ना कि ये current एक्चुअल में साइन के साथ वेरी कर रहा है कॉस के साथ वेरी कर रहा है। अगर तुम यहां पर इनिशियल फेज ले लो जीरो तो current आएगा I बराबर I naught sine omega t. अगर तुम यहां पे फाई की वैल्यू 90 लेते तो sine omega t plus 90 cos omega t हो जाता। हां या ना? हां या ना? यह समझ में आता है? यह समझ में आता है? ठीक है, ध्यान से देखो। एक कह सिनुसॉइडल का डेफिनेशन लिखा दिया। Sinusoidal current is a that current which varies periodically, periodically बस as a function of sine, as a function of sine. तो I बराबर I naught omega t plus phi में फाई जीरो ले लिया तो ये current आया तुम्हारा। अब इसमें बेटा ये है तुम्हारा पीक और ये है तुम्हारा इंस्टेंटेनियस। इसमें टी के साथ इसका ग्राफ बनाओगे तो साइन थीटा का ग्राफ कैसा बनेगा? Current के साथ साइन थीटा का ग्राफ बेटा कुछ ऐसा बनेगा क्या? हाँ, इसको महसूस करो, ये तुम्हारा मीन है, ये तुम्हारा पीक वैल्यू है। सबसे ज्यादा वैल्यू आई का कब आएगा? जब साइन थीटा तुम्हारा क्या हो जाए, 90 डिग्री हो जाए, मतलब ये पूरा ओमेगा टी 90 होगा, साइन 91 तो current आएगा आई नॉट। फिर जब 90 डिग्री से नीचे जाओगे धीरे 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 तो current फिर हो जाएगा जीरो। फिर current जब साइन आएगा, साइन 270, साइन 270 की वैल्यू थी माइनस वन, तो current आएगा माइनस आई नॉट. देखो निगेटिव में माइनस आई नॉट, ठीक है। फिर आया जीरो, फिर आया पीक, फिर आया जीरो। ये एक्चुअल में तुम्हारे हाउस होल्ड में सप्लाई होता है, ठीक है, क्लियर है ये बात? ये हमारे घरों में सप्लाई होता है। यह तुम्हारा मीन वैल्यू, ये पीक, सॉरी ये है तुम्हारा मतलब जीरो वैल्यू, ये पीक, ये जीरो, फिर ये निगेटिव पीक जीरो, ये अलग अलग टाइम पे इंस्टेंटेनियस current का हमने ग्राफ बनाया। अब इसमें मेरे से पूछ रहा है कि एवरेज का बताओ, तो एवरेज दो चीजों में निकाला जा सकता है, half cycle and full cycle. इसको बोलते हैं बेटा सिनुसॉइडल का पॉजिटिव हाफ साइकिल, इसको बोलते हैं बेटा निगेटिव हाफ साइकिल, फिर पॉजिटिव हाफ साइकिल। एक साइकिल किसको बोलते हैं? जो टोटल टी टाइम पीरियड लेता है, इसको बोलते हैं वन साइकिल। समझते हो ना, वन साइकिल। ये सिनुसॉइडल का वन साइकिल, एकदम बेसिक से पढ़ा रहा हूं देख। अगर स्क्वायर वेव का वन साइकिल पूछे तो ये स्क्वायर वेव का वन साइकिल है। हाफ साइकिल क्या होगा? यहां से इसको हाफ साइकिल बोलते हैं। एक वेव फॉर्म जो कंप्लीट कर लेना उसको वन साइकिल बोलते हैं। तो जब भी तुमसे एवरेज पूछे तो बता देगा कि एवरेज तुमसे हाफ साइकिल में पूछ रहा है कि फुल साइकिल में पूछ रहा है। अगर कुछ ना बोले तो क्या मानेंगे? फुल साइकिल मानेंगे। कुछ ना बोले तो क्या मानेंगे? अपने आप फुल साइकिल बोलेंगे। तो फुल साइकिल में इसका एवरेज निकालते हैं।
इस सिनुसॉइडल का फुल साइकिल में एवरेज निकालते हैं। तो एवरेज मतलब खोपचा ही, हाँ तो खोपचा आई, तो आई की वैल्यू क्या दिया हुआ, I naught sine omega t, तो यहां पे रख दो I naught sine omega t. देखो जो कांस्टेंट होता है उसका तो कोई एवरेज निकलेगा नहीं, आई नॉट तो तुम्हारा पीक वैल्यू, इसको बाहर रखो, एंड साइन ओमेगा टी का खोपचा वैल्यू। मतलब आई की जो एवरेज वैल्यू आएगी वो एक्चुअल में साइन ओमेगा टी के एवरेज वैल्यू पे डिपेंड करेगा, क्योंकि सिनुसॉइडल current है। देखो ना, आई बराबर I naught sine omega t. बेटा देखो ध्यान से क्या लिखा है, आई बराबर I naught sine omega t, मतलब आई का एवरेज वैल्यू, आई नॉट तो कांस्टेंट है, साइन ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू अगर आप ये निकाल रहे हो फुल साइकिल में, कहां? फुल साइकिल में, फुल साइकिल में, फुल साइकिल में, तो साइन ओमेगा टी का फुल साइकिल में वैल्यू होता है बेटा जीरो। आप यहां पे ध्यान से देखिए, sine omega t into dt का इंटीग्रेशन करोगे, इंटू dt का इंटीग्रेशन करोगे, जीरो से लेके कैपिटल टाइम टी तक। तो जब भी किसी का इंटीग्रेशन करते हो तो इंटीग्रेशन मतलब क्या, area under the curve, zero से टी तक टोटल एरिया अंडर कर्व जितना पॉजिटिव यहां पे होगा उतना ही निगेटिव यहां पे होगा। तो फुल साइकिल में सिनुसॉइडल current की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। ये तो आपको याद भी होगा, याद है बेटा? फुल साइकिल में सिनुसॉइडल current की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। ये तो आपको याद भी होगा। क्लियर? क्लियर? अगर हाफ साइकिल में निकाले तो खोपचा आई बराबर आई नॉट बाहर इंटू साइन ओमेगा टी का खोपचा हाफ साइकिल में। अब हाफ साइकिल में जीरो तो नहीं हो सकता, हाफ साइकिल में जीरो तो नहीं हो सकता। क्यों हाफ साइकिल में जीरो नहीं हो सकता? क्योंकि यहां से यहां टी बाई टू तक इंटीग्रेशन कर रहे हैं। तो साइन ओमेगा टी का हाफ साइकिल में जो वैल्यू होता है, average value of sine omega t, integration किसका किया था, साइन ओमेगा टी का किया था, वो होता है टू बाई पाई। तो ये आ जाएगा यहां से two I naught by pi. क्या आ जाएगा भाई, two I naught by pi. तो कोई भी सिनुसॉइडल current का जो फुल साइकिल में एवरेज होता है जीरो और हाफ साइकिल में एवरेज होता है two I naught by pi. Even अगर मैं स्क्वायर वेव लूं, स्क्वायर वेव भी लूं, कोई भी सिमेट्रिक एसी लूं, कोई भी सिमेट्रिक एसी लो, कोई भी सिमेट्रिक एसी लो, उसका फुल साइकिल में जब एवरेज निकालोगे वो हमेशा जीरो आएगा। फुल साइकिल में एवरेज जीरो क्यों आएगा? एवरेज का मतलब होता है इंटीग्रेशन ऑफ आई, इंटीग्रेशन मतलब एरिया, जितना पॉजिटिव एरिया होगा उतना ही निगेटिव एरिया होगा कि नहीं होगा बोलो। तो इतना तो कम से कम याद ही रख लो, चाहे किसी भी तरह का एवरेज हो उसका फुल साइकिल में एवरेज वैल्यू जीरो होता है। बोलो साइन ओमेगा टी वेरिएबल है सर, हां तो वेरिएबल है बिल्कुल है, वो तो ग्राफ ही बना है variable. Sine omega t variable नहीं तो ग्राफ कैसे बना है? ये देखो साइन ओमेगा टी का फुल साइकिल में जो वैल्यू होता है वो होता है जीरो। सर कॉस ओमेगा टी का, कॉस ओमेगा टी का भी फुल साइकिल में वैल्यू होता है जीरो, फुल साइकिल में, फुल साइकिल में। साइन ओमेगा टी का हाफ साइकिल में इंटीग्रेशन करोगे, मतलब जीरो से टी बाई टू तक, या कॉस ओमेगा टी का जीरो से टू बाई टू तक इंटीग्रेशन करोगे तो यह आता है टू बाई पाई। यह सिर्फ साइन ओमेगा टी और कॉस ओमेगा टी का एवरेज है हाफ साइकिल में। किसमें? हाफ साइकिल में टू बाई पाई। क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? बताऊंगा आरएमएस का, अभी तो आरएमएस पढ़ाई नहीं बताऊंगा, अभी तो एवरेज ही समझा रहे हैं ना भाई। तो मान लो कोई भी current है आई बराबर I naught sine omega t, तो आई नॉट तुम्हारा क्या है? पीक। इसका एवरेज वैल्यू बताओ फुल साइकिल में। जब ना कुछ बोले तो फुल साइकिल समझेंगे, तो तुम्हें बोले इसका एवरेज बताओ तो जीरो। हाँ, अगर फुल साइकिल में बोले तो भी जीरो, एवरेज बोले तो भी जीरो। अगर तुमसे बोले कि इसका एवरेज हाफ साइकिल में बताओ तो हाफ साइकिल में इसका एवरेज हो जाता है two I naught by pi. कैसे? तो इसका एवरेज आई नॉट तो बाहर कांस्टेंट होगा, साइन ओमेगा टी का एवरेज आई नॉट बाहर है, साइन ओमेगा टी का एवरेज क्या होगा? Two by pi, I naught two by pi, तो देखो two I naught by pi. Clear है? याद रखोगे इसको, याद रखोगे इसको, समझ में आया? अब यहां पे देखो साइन स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू होता है हाफ, चाहे तुम हाफ साइकिल में लो या फुल साइकिल में। Sine omega t into cos omega t का एवरेज वैल्यू होता है जीरो फुल साइकिल में, फुल साइकिल में, ये देखो फुल साइकिल में साइन ओमेगा टी का हाफ साइकिल में two by pi, half cycle में two by pi, full cycle में जीरो। यहां देखो साइन स्क्वायर ओमेगा टी, जब तुम साइन स्क्वायर का ग्राफ बनाते हो तो ये पॉजिटिव निगेटिव दोनों में जाएगा कि सिर्फ पॉजिटिव में ही रहेगा, ये बताओ। जैसे तुम साइन थीटा का ग्राफ बनाते हो तो साइन थीटा ग्राफ बेटा ऐसा बनता है, थोड़ा मैथमेटिकल है लेकिन समझो, साइन थीटा ग्राफ कैसा बनता है, साइन थीटा ग्राफ कैसा बनता है, ऐसा। अच्छा अगर मैं साइन स्क्वायर थीटा ग्राफ पूछूं तो ये देखो साइन थीटा वर्सेस थीटा का है, साइन स्क्वायर थीटा का पूछूं तो, तो साइन स्क्वायर थीटा का मतलब इसका स्क्वायर करोगे, इसका स्क्वायर करोगे तो ग्राफ कैसा दिखेगा बेटा, ऐसा देखो, दिखेगा कि नहीं दिखेगा बताओ, दिखेगा? हाँ। तो भाई स्क्वायर करने के बाद तुम यहां से यहां का वेरिएशन या यहां से यहां का वेरिएशन देखो या यहां से यहां का वेरिएशन देखो, एक ही जैसा है। जो पैटर्न आपको हाफ साइकिल में वेरिएशन का दिखेगा, क्या फुल साइकिल में उसी तरह का दो पैटर्न दिखेगा? हाँ। तो जब भी आप साइन स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज ले या कॉस स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज ले, तो ये एवरेज हाफ साइकिल का हो या फुल साइकिल का सेम आएगा। हाफ साइकिल बोलो या फुल साइकिल बोलो सेम आएगा। और उसकी वैल्यू होती है बेटा ये हाफ, उसकी वैल्यू क्या होती है? हाफ।
सर ये हाफ साइकिल का है, फुल साइकिल का, दोनों का है। साइन स्क्वायर में हाफ हो या फुल हो, वैल्यू क्या आएगा? सेम आएगा। वैल्यू क्या आएगा? सेम आएगा। वैल्यू क्या आएगा? सेम आएगा। हाफ साइकिल लिखो या फुल साइकिल लिखो, इसका वैल्यू सेम आएगा, वो क्या होता है? हाफ। अब मैं अगर आपसे पूछूं I is equal to I naught sine omega t का, find RMS current, root mean square current. Average तो समझ गए हाफ साइकिल फुल साइकिल का, फाइंड आरएमएस current. अब इसका आरएमएस current क्या होगा, सवाल देखिएगा प्लीज। I बराबर I naught sine omega t का आरएमएस current क्या होगा, तो देखो सॉल्यूशन आराम से देखना। आरएमएस मतलब हम जिसका आरएमएस निकालते हैं उसका कर देते हैं स्क्वायर, इसका कर दो स्क्वायर, तो लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर, आई स्क्वायर बराबर आई नॉट का square sine square omega t, मानते हो ये बात? हाँ। उसके बाद सर, उसके बाद कर दो मीन, मीन मतलब खोपचा, खोपचा ऑफ आई स्क्वायर बराबर कांस्टेंट हमेशा खोपचा से बाहर रहेगा, तो आई नॉट का स्क्वायर बाहर, खोपचा में अंदर साइन स्क्वायर ओमेगा टी। कितना जोरदार है। क्या ये आरएमएस आ गया? नहीं, अब तो हम रूट करेंगे, तो इसका दोनों तरफ कर दो रूट। देखो ये रूट बराबर में ये रूट, ये पूरा तुम्हारा स्क्वायर का एवरेज फिर रूट, ये हो गया तुम्हारा आईआरएमएस। तो इधर आईआरएमएस क्या होगा? आई नॉट का स्क्वायर बाहर आएगा तो बाहर में आ जाएगा I naught, root under sine square omega t का एवरेज वैल्यू क्या होता है? हाफ। तो ये हो गया बेटा ऊपर I naught one upon root two, ये हो गया आपका आरएमएस current. हाफ या full, both, half and full cycle ले, half and full cycle both, I naught by root two. अब तुम बोलोगे नहीं सर ये सब समझ आ गया, लेकिन साइन स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू समझ नहीं आया, तो यहां निकाल ले, आजा मैं बताता हूं बेटा, चिंता क्यों कर रहा है। साइन स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू यहां निकालता हूं, चल किसी का भी एवरेज कैसे निकालते हैं सर? उसका कर देते हैं integration, sine square omega t का integration dt divided by integration of dt कर दो, साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन कर दो dt के साथ, जीरो से टी के बीच में, जीरो से टी के बीच में सॉल्व करके हाफ आ जाएगा, इंटीग्रेशन कर लो। बोलो तो हाफ साइकिल में RMS I naught by root two, full cycle में RMS I naught by root two, half cycle में RMS I naught by root two, full cycle में RMS I naught by root two, average full cycle में जीरो, हाफ साइकिल में आया था two I naught by pi, half cycle में आया था two I naught by pi, ले यहां पे कर दिया मैंने। अब बोर्ड के हिसाब से तुम्हें तो सिनुसाइडल एसी पढ़ना है, I naught sine omega t या I naught cos square omega t. अब उसको देखो एवरेज वैल्यू <clears throat> बताओ इसका क्या होगा सर? एवरेज वैल्यू होगा जीरो।
एवरेज वैल्यू हाफ साइकिल में क्या होगा? Two I naught by pi. RMS क्या होगा? I naught by root two. अगर स्क्वायर एसी हो तो, अगर स्क्वायर एसी है तो उसका एवरेज फुल साइकिल में होगा जीरो, हाफ साइकिल में उसका एवरेज होगा आई नॉट। क्यों? क्योंकि स्क्वायर एसी में क्या होता है कि current और टाइम का ग्राफ देखो तो current हाफ साइकिल में कांस्टेंट फ्लो कर रहा होता है आई नॉट, फिर निगेटिव हाफ साइकिल में माइनस आई नॉट कांस्टेंट होता है। अब कांस्टेंट चीज का अगर मैं यहां से यहां तक एवरेज निकालूं तो पता एवरेज क्या आएगा? सर कांस्टेंट current तो constant I naught I naught I naught I naught, तो एवरेज आई नॉट आएगा। अगर मैं यहां से यहां तक आरएमएस निकालूं, अरे फिक्स वैल्यू है तो आरएमएस तो वही आएगा। बच्चे घबरा जाते हैं, स्क्वायर वेव में पूछता है वो लगा देता है I naught by root two. I naught by root two sinusoidal में आया है। सिनुसॉइडल का मतलब है sine theta and cos theta के फंक्शन में अगर वेरी कर रहा है तो हाफ साइकिल में जीरो, सॉरी फुल साइकिल में जीरो, हाफ साइकिल में two I naught by pi. यहां पे स्क्वायर है तो स्क्वायर में फुल साइकिल में तो एवरेज जीरो आएगा, लेकिन हाफ साइकिल में average I naught, RMS I naught. Sir RMS I naught क्यों? क्योंकि तुम current का स्क्वायर करो तो आई का आई नॉट का स्क्वायर हो जाएगा, फिर उसका एवरेज लो, एवरेज तो आई नॉट ही आएगा, फिर रूट लगा दो तो आई नॉट का स्क्वायर रूट से बाहर जाएगा तो आई नॉट। देखो कितना अच्छा है। ट्रायंगुलर में अगर ट्रायंगुलर के साथ एसी वेरी कर रहा है, एसी वेरी कर रहा है तो हाफ साइकिल फुल साइकिल में उसका एवरेज जीरो, एवरेज किसी का भी फुल साइकिल में जीरो ही आएगा। ट्रायंगुलर में जो एवरेज आता है वो आता है I naught by two half cycle का, और उसका आरएमएस आता है I naught by root three. ये डेरिवेशन बोर्ड में काम का नहीं है, अभी तक के लिए याद रख लीजिए, नहीं तो ये करा देता मैं। क्लियर है? क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? इतना याद रख लोगे थोड़ा सा ट्रायंगुलर का, नहीं तो इंटीग्रेशन करके कर सकते हो, कोई खास बात नहीं है। अब मैं एक सवाल पूछता हूं, ये सवाल अभी तक बहुत कम बच्चे दे पाए हैं इसका जवाब। देखना सवाल क्या है। If AC current I is equal to I naught sine omega t, then find its average value, average value in half cycle, half cycle. Option number A, बढ़िया सवाल है, two I naught by pi, option number B zero, option number C I naught by pi, option number D both A and B. अब देख भाई, मैं जो कह रहा हूं ध्यान से सुनना। अब कोई भी एसी हो फुल साइकिल में उसका एवरेज जीरो होता है, कोई भी एसी हो फुल साइकिल में उसका एवरेज जीरो होता है, ये तो तू जानता है। फुल साइकिल में एवरेज क्या होता है? जीरो। देखना यहां पे sinusoidal AC, square AC, triangular AC, full cycle में एवरेज जीरो, तो इसका तो कुछ रटने का काम है नहीं, जीरो। हाफ साइकिल में मैं देखना होता है, सिनुसॉइडल में two I naught by pi आएगा। बताओ बताओ क्या होगा इसका आंसर? अच्छा सवाल है, अच्छा सवाल है, बिल्कुल आप बहुत अच्छे तरीके से बेटा जवाब दे रहे हैं ए। मुझे आपके जवाब को अप्रिशिएट करना चाहिए, लेकिन इत्तेफाक से आपका जवाब गलत है। अभी तो पढ़ाया यार, और टेबल भी बना के दिखाया, मास्टर देखो कितना पगला गया है। सिनोसॉइडल एसी में हाफ साइकिल का एवरेज होता है two I naught by pi, पढ़ा भी रहा है मास्टर, हम पगला मास्टर है यार, मास्टर तो पगला है। अभी इसने पढ़ाया, पूरा डिटेल में समझाया कि फुल साइकिल का देखो एवरेज जीरो होगा, हाफ साइकिल का two I naught by pi होता है, लेकिन मास्टर पगला है। कैसे? क्योंकि आंसर आपका आएगा both A and B. Sir full cycle में जीरो होता है, नहीं तो हाफ पूछा है, फाइंड हाफ साइकिल। <laughs> बेटा इसीलिए तो जेई नीट सब लोग नहीं निकाल पाते और बोर्ड में टॉपर सब नहीं होते, बाकी सबको तो पता ही है ये, लेकिन सब टॉपर तो नहीं होते। क्या रीजन होता होगा? बुद्धि। कैसी बुद्धि? आओ सिखाते हैं। आई बराबर I naught sine omega T. तो अगर इस current I बराबर I naught sine omega T का ग्राफ अगर आप टी के साथ बनाएंगे तो ग्राफ आपका कुछ ऐसा बनेगा। बनेगा? हाँ सर, ग्राफ ऐसा बनेगा, ग्राफ ऐसा बनेगा। ये तो सही बात है, ये ग्राफ ऐसा बनेगा। चलो ठीक है, अब मैं कहता हूं कि फुल साइकिल में एवरेज बताओ। तो फुल साइकिल किसको बोलते हैं बेटा? फुल साइकिल का डेफिनेशन बताओ। फुल साइकिल मतलब एक वेवफॉर्म, यहां से यहां फुल साइकिल बोलेंगे, ए से बी तक। <clears throat> ये मान लो मैं सी बोलता हूं और इसको डी बोलता हूं, क्या सी से डी भी फुल साइकिल होगा? क्या सी से डी भी फुल साइकिल होगा? क्या सी से डी भी फुल साइकिल होगा? वेव फॉर्म वही होता है बेटा, positive peak zero, negative peak zero और पॉजिटिव पीक, फुल साइकिल होगा। क्या अगर मैं सी से डी तक एवरेज निकालूं तो जीरो आएगा? हाँ, देखो ये आधा पॉजिटिव, ये पूरा निगेटिव और ये आधा पॉजिटिव, <laughs> तो जीरो आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, ओके ओके। लेकिन हमें फुल साइकिल में तो नहीं देखना, हमें हाफ साइकिल में देखना है। तो हाफ साइकिल किसको कहते हैं बेटा? अगर मैं यहां पे डी बना दूं, हाफ साइकिल किसको कहते हैं सर? हाफ साइकिल मतलब आधा वेवफॉर्म। तो ये बी है मान लो, सॉरी ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है। तो यहां पर हाफ साइकिल किसको बोलोगे? तो बेटा हाफ साइकिल का मतलब है आधा वेवफॉर्म। आधा वेवफॉर्म यहां पे बन रहा है ए टू सी, या आधा वेवफॉर्म बन रहा है C to E, C to E आधा वेवफॉर्म है, ए टू सी आधा वेवफॉर्म है, या बी टू डी ये भी आधा वेवफॉर्म है। कौन सा? इस बी से लेकर के डी के बीच में आधा वेवफॉर्म है। देखो इसको आधा वेवफॉर्म नहीं बोलोगे, ओ चचा ये आधा वेवफॉर्म है, कुछ तो पढ़ा होगा, इसको आधा वेवफॉर्म कहते हैं। मीन से मीन ही आधा वेवफॉर्म बने ये जरूरी नहीं है। ये पॉजिटिव हाफ साइकिल बोलते हैं इसको, इसको निगेटिव हाफ साइकिल बोलते हैं। ए से सी तक पॉजिटिव हाफ साइकिल है, देखो ए से सी तक, इसमें एवरेज आ जाएगा तुम्हारा two I naught by pi. C से ई तक भी अगर एवरेज लिखोगे तो निगेटिव हाफ साइकिल, इसमें भी एवरेज आ जाएगा टू आई नॉट बाई। लेकिन बी टू डी, बी से डी जितना पॉजिटिव एरिया उतना ही निगेटिव एरिया, ये भी हाफ साइकिल है और इसका एवरेज देखो जीरो आएगा, मतलब आपका आंसर दोनों चला जाएगा ए एंड डी। तो सर लेकिन टेबल में या किताबों में हर जगह तो यही लिखते हैं टू आई नॉट बाई, तो गलत लिखते हैं। ये अगर बोले ना कि पॉजिटिव या निगेटिव हाफ साइकिल का है तब ये सही होगा, लेकिन किताबों में मान के चलते हैं कि हमने सिनुसॉइडल का half cycle two I naught by pi लेने के लिए यही लिया है। ये तुम्हारे चचा लिखवा के गए हैं क्या, यही लोग हाफ साइकिल इसको भी बोलते हैं। तो अगर ऑप्शन में two I naught by pi होता, जीरो नहीं होता, तो हम इसको टिक करते हाफ साइकिल के लिए। लेकिन two I naught by pi और जीरो दोनों है तो जीरो दोनों टिक करना पड़ेगा, दोनों टिक करना पड़ेगा। समझ में आया कि नहीं आया बताओ? बहुत अच्छा सवाल है। वैसे होता है अगर तुमसे बोले कि सिनुसॉइडल का हाफ साइकिल में एवरेज बताओ तो बोल लो two I naught by pi बोल ले, लेकिन अगर जीरो भी ऑप्शन है तो देखना पड़ेगा, ये भी हाफ साइकिल डिफाइन होता है। <laughs> ठीक है, चलो। The voltage of the domestic AC is two, 220 volt. What does the is presence? Domestic मतलब सिनुसॉइडल, तो यहां से 220 वोल्ट दिया है। जब देखो मैंने क्या बोला कि आरएमएस हमारा वो वैल्यू होता है जिसको हम कहते हैं इफेक्टिव वैल्यू, जिसको हम बोलते हैं वर्चुअल वैल्यू या रीडिंग, या कोई भी एसी लिखा हो ना तो वो आरएमएस लिखा होता है। जैसे मैंने तुम्हें यहां पे पहले पेज पे बताया था, पहले पेज पे बताया था कि मान लो इसको पकड़ के 220 वोल्ट का एसी दिया, तो 220 यहां पे किस वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रहा है? आरएमएस को। यही आरएमएस का तो सिग्निफिकेंस है, यही आरएमएस का क्या है? सिग्निफिकेंस है। देखो अगर लिखा है the voltage domestic value of AC to 220 volt, what does this present? Mean value, peak value, root mean voltage, root mean voltage, root mean square voltage. अरे रूट मीन वोल्टेज नहीं रे, रूट मीन स्क्वायर, ये नाम ही गलत लिखा है, डी। अरे नाम गलत लिखा है, देखना सीधा लिखा है root mean voltage, root mean voltage वो होता है RMS, root mean square voltage होता है पूरा। <laughs> अरे बच्चे पूरा पढ़े बिना आंसर दे दिए रे, रूट मीन वोल्टेज नहीं।
डी होगा। यहां देखो, in alternating current circuit the AC meter measure, AC meter किसको मेजर करता है? जैसे हम बनाते हैं ना ये एमीटर या ये वोल्ट मीटर, तो ये एक्चुअल में अगर current मैंने लिखा आई बराबर I naught sine omega T, ठीक है ना, ये सिनुसॉइडल current लिखा, इसमें आई नॉट है तुम्हारा पीक, आई नॉट क्या है बेटा? पीक, आई है इंस्टेंटेनियस, फुल साइकिल का एवरेज जीरो, अगर फुल लिख दे तो जीरो, हाफ का average two I naught by pi लेके चलते हैं, और आरएमएस क्या होता है? I naught by root two, ये याद रहेगा। हम्म। तो ये क्या मेजर करता है एक्चुअल में? पीक को, इंस्टेंटेनियस को, एवरेज को, मीन को कि आरएमएस को, किसको रीड करता है? In alternating current the AC meter measure, AC meter, AC ammeter, AC volt meter किसको मेजर करता है? आरएमएस current को। तुमसे रीडिंग पूछेगा, अगर एसी सोर्स दे दिया उसमें रीडिंग पूछा, जैसे मान ले मैं एक सवाल ही बना लेता हूं, एक सवाल बनाता हूं, जैसे मान लो यह मीटर है और बेटा यहां से current जा रहा है ना, मजा आ जाएगा, आई बराबर दस साइन ओमेगा टी, इसका रीडिंग बताओ कितना होगा, रीडिंग ऑफ एमीटर, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा, रीडिंग ऑफ एमीटर बता दे, मजा आ जाएगा एकदम, कंसेप्ट मुझे समझ आ जाएगा कि तुम्हें समझ आ गया, कि हमें समझ आ गया, कि तुम्हें समझ आ गया, कि हम सब समझ को आ गया, समझ आया, समझ समझ आ गया। बताओ आई बराबर टेन साइन ओमेगा टी, तो इस एमीटर की रीडिंग क्या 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 होगी बताइए, इस एमीटर की रीडिंग क्या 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 होगी बताइए। अरे तो हम लोग बता रही कुछ बताएगा? हाँ, तो एकदम धमाकेदार तरीके से बच्चों का जवाब आ रहा है दस, ठीक है, दस, दस। हाँ आयुष बेटा का जवाब, विनीता का दस, चोली का दस, अरे कैसा नाम रखा है, भुवनेश का दस, अमीर का दस, ठीक है बेटा। आसपास में कहीं चप्पल पड़ा है, एक चप्पल उठा के सर पे मारो और देखो कि अगर इक्वेशन के साथ ये current लिखा है तो ये इसका है किसी इंस्टेंट पे इंस्टेंटेनियस, रट ले कम से कम नहीं आता समझ तो, ये है पीक, और एमीटर कभी पीक को मेजर नहीं करता, एमीटर मेजर करता है पीक बटा रूट टू। current इक्वेशन में ये पीक है तो दस बटा रूट टू मेजर करेगा गधेरा। अंकुर बेटा अभी भी कह रहा है दस है, कहीं आसपास में चप्पल पड़ा है भाई मेरे, ये current जा रहा है इससे, तो दस तो पीक है ना, ये पीक को नहीं मेजर करता। अभी तूने मुझे मैंने बताया in alternating circuit the AC meter measure RMS value, और सिनुसॉइडल का आरएमएस क्या होता है? देखो RMS I naught by root two. जितने लोगों ने दस लिखा है सॉरी बोलो खुद से।
और नीचे कहीं, नीचे ऊपर कहीं चप्पल पर है तो निकाल के मारो एक चप्पल, तभी सुधरोगे। इधर देखो, the equation of the alternating voltage V is equal to ten root two sine hundred pi t volt. ये वोल्टेज का इक्वेशन दिया हुआ है, है ना। The RMS value of the voltage and frequency will be, तो देखो बेटा देखो, ऐसा बोर्ड में मैंने कितनी बार सवाल देखा है। ये देखो V बराबर hundred root two sine hundred pi t दिया हुआ, ठीक। तो इक्वेशन में जो साइन के साथ यहां पे तो पीक है, और जो आरएमएस होगा ना वो होता है पीक बटा रूट टू। तो पीक है तुम्हारा hundred root two by root two, तो हंड्रेड वोल्ट आ गया तुम्हारा आरएमएस। और क्या पूछा है? फ्रीक्वेंसी पूछा है, फ्रीक्वेंसी पूछा है। तो साइन ओमेगा टी यहां पे लिखते हैं, तो ये ओमेगा की वैल्यू हंड्रेड पाई आ गई ना। ओमेगा की वैल्यू कितनी आ गई? Hundred pi. Omega angular frequency है, ओमेगा को हम लिखते हैं two pi f is equal to hundred pi. Pi से पाई कटेगा, frequency is equal to fifty hertz, ठीक है। तो सौ एंड फिफ्टी, हंड्रेड एंड फिफ्टी ए आएगा आपका जवाब। बताइए क्लियर है? क्लियर है भाई? ये देखो, equation of the alternating current is given by I is equal to hundred root two sine hundred pi t plus pi by six. ये पूरा इक्वेशन है, पूरा इक्वेशन ये है, hundred root two sine hundred pi t plus pi by six. The time taken by the current to reach the root mean square value from t is equal to zero. अब t is equal to zero से रूट मीन तक पहुंचने में कितना टाइम लेगा? देख भाई, ये तुम्हारा इंस्टेंटेनियस current पीक इतना, ये बोला है कि वो टाइम बताओ, कौन सा टाइम, ये टी बताओ, जब यहां पे current की वैल्यू रूट मीन स्क्वायर तक चला जाए। सवाल पर हो, सवाल पर हो, the equation of alternating current is given by this, the time taken by the current to reach the root mean square value from t is equal to zero. तो ये क्या पूछ रहा है कि रूट मीन स्क्वायर तक current कब पहुंचेगा। तो ये current की वैल्यू है, ये कितने टाइम के बाद रूट मीन स्क्वायर हो जाएगा, मतलब वो टाइम बताओ जहां पे current यहां पे आरएमएस हो जाए। तो आरएमएस की वैल्यू क्या होती है? पीक बाई रूट टू। तो सबसे पहले आरएमएस बताओ कितना होगा। आरएमएस होगा ten root two by root two. Peak क्या है इसका? ये पीक यहां लिखा होता है। तो ten root two by root two current है, दस root two into sine hundred pi t plus pi by six. इस टी की वैल्यू हमें चाहिए। टेन रूट टू से टेन रूट कटेगा, one by root two is equal to sine hundred pi t plus pi by six. यहां पर ये पूरा sine theta one by root two कब होगा? जब इस पूरे थीटा की वैल्यू पाई बाई सिक्स होगी। देखो वन बाई रूट टू बराबर साइन थीटा मान लो, पूरा इसको थीटा मान लो, तो वन बाई रूट टू बराबर साइन थीटा, तो साइन थीटा बराबर वन बाई रूट टू तब होगा जब थीटा पाई बाई फोर हो, मतलब ये पूरा फैक्टर पाई बाई फोर हो। तो ये हो गया hundred pi t Plus pi by six is equal to pi by four. इस पाई बाई सिक्स को उधर ले जाओ, hundred pi t is equal to pi by six उधर ले जाओगे, pi by four minus pi by six, तो ये होगा one upon four minus one upon six. Pi से पाई कैंसिल कर दो, hundred t is equal to ये छह चौका चौबीस, एलसीएम लो और छह माइनस चार दो, दो बटा चौबीस मतलब एक बटा बारह, तो t is equal to एक बटा बारह सौ सेकेंड। ये इतना टाइम लेगा जब current अपने आरएमएस तक जाएगा। ये इक्वेशन दिया हुआ था, आरएमएस current हमने यहां से निकाल लिया, आरएमएस की वैल्यू पुट कर दी और टाइम निकाल लिया। क्लियर है भाई? करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है हवा में नहीं होता काम, कलम घिसना पड़ता है, कलम घिसना पड़ता है, संसार का नियम है, जिसने घिसा है वो चमका है। समझ आया? ठीक है, जिसने घिसा है वो चमका है। अब आओ तुम्हें समझाएं। इसी voltage apply to resistor represent AC current voltage by rotating diagram. ये बनाएंगे, ये बनाएंगे, अभी रुक जाओ, सुनो इधर, चलो ये, ये देखो ध्यान से। Peak value of the alternating EMF E बराबर E naught sine omega t is hundred volt, sorry ten volt and its frequency is fifty hertz. At time t is equal to one upon six hundred second, the instantaneous value of the EMF is. करो एक सवाल ये। The peak value of the alternating EMF E is equal to E naught sine omega t, मतलब ये दिया हुआ equation E is equal to E naught sine omega t equation दिया हुआ है। उसमें बोला है कि इसका पीक वैल्यू दस वोल्ट है, तो ई नॉट की वैल्यू दस वोल्ट है, दस साइन ओमेगा टी बराबर ई। अब उसने बोला कि फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है, अगर बेटा फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है तो ओमेगा क्या होगा? ओमेगा होगा टू पाई एफ, एफ की वैल्यू पचास रखोगे तो ये आ जाएगा हंड्रेड पाई। ओमेगा की वैल्यू क्या आ गई? हंड्रेड पाई। तो इक्वेशन बनेगा E is equal to ten sine hundred pi t. ये इंफॉर्मेशन से हमने इक्वेशन लिखा है। सबसे पहले सवाल को डिकोड करिए। The peak value of the alternating EMF E is equal to E naught sine omega t is ten volt and its frequency is, frequency is fifty hertz. तो भाई पीक वैल्यू तुम्हें दस वोल्ट दे दिया, पीक वैल्यू हुई ई नॉट होता है, और फ्रीक्वेंसी तुम्हें पचास हर्ट्ज दे दिया, पचास हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है तो ओमेगा निकाल दिया। अब पूछा है इतने समय पर जब t is equal to एक बटा छह सौ सेकेंड पर इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ ईएमएफ बताओ। तो मैंने बोला ना ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ ईएमएफ है, तो ई बराबर हो गया दस साइन हंड्रेड पाई, टी की वैल्यू क्या बोली उसने? एक बटा छह सौ, तो टाइम की वैल्यू रख दो एक बटा छह सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कटेगा pi by six, ten sine pi by six कितना होता है? Thirty degree, thirty degree, sine thirty degree half, दस मल्टीप्लाई हाफ बराबर पांच एम्पियर।
C is your correct answer. B answer दे रहे हैं, वाह, बी फाइव रूट थ्री। धन्य है प्रभु आप, धन्य है। कहां थे इतने दिनों तक? आपकी तलाश में हम भटक रहे थे, आपको नहीं पता था। चीनी पानी कैसे फाइव रूट थ्री कैसे? इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ ये में पूछा है, पीक वो आरएमएस थोड़ी ना पूछा है। बी कैसे निकाल रहा है ये? कह रहे एक घंटा हो गया यही चल रहा है। हाँ इसीलिए तो बेटा ये जो आंसर दे रहे हो ना, <laughs> पढ़ के इधर उधर से पढ़ के जाके यही करोगे एग्जाम में, ऐसे आंसर निकालोगे तुम। गजब चोमू है यार, हालत खराब एकदम, हालत खराब एकदम। चलो इधर देखो, इसका एवरेज वैल्यू अगर तुमसे पूछे, फाइंड एवरेज current, जब कुछ ना बोला तो फुल साइकिल में देखेंगे। बताओ इस सवाल का सॉल्यूशन बताओ फटाफट। आई बराबर ten sine omega t plus pi by six, then find average current. जब ये एवरेज current लिखता है और कुछ ना बताए तो ये एवरेज current कहां पूछेगा? फुल साइकिल का। देखो आई बराबर दस sine omega t plus pi by six, तो इसका एवरेज current खोपचा आई बराबर दस बाहर खोपचा of sine omega t plus pi by six. अब साइन ओमेगा टी में कुछ भी हो, omega t plus pi by six, omega t plus pi by three, full cycle की जब बात होगी ना, फुल साइकिल में हमेशा इसका एवरेज वैल्यू जीरो आएगा। इसका आंसर होगा जीरो। क्या होगा इसका आंसर? जीरो। क्लियर है? इसका आंसर क्या होगा? जीरो। ये कराता हूं अभी। Phase, phasor diagram, phasor diagram, phasor diagram क्या होता है कि कोई भी सिनुसॉइडल वेरिएशन को ना हम फेजर के साथ समझाते हैं। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि साइन थीटा और कॉस थीटा के ग्राफ में क्या डिफरेंस है, तो देखो साइन थीटा का graph t is equal to zero पे जीरो से स्टार्ट होता है और कॉस थीटा का graph t is equal to zero पर पीक से स्टार्ट होता है। ये कॉस थीटा का ग्राफ है और ये किसका है? साइन थीटा ग्राफ है। ये ग्रीन कलर और व्हाइट कलर से जो ग्राफ बनाया ना, उसको माइन्यूटली थोड़ा देखने की कोशिश करो कि टाइम के साथ या एंगल के साथ जो मैंने ये ग्राफ बनाया है उसमें कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है, कौन आगे चल रहा है और कौन पीछे चल रहा है, जरा देखते हैं। ध्यान से देखो, ये मैंने ग्रीन कलर से ग्राफ बनाया है, देखो हरिहर का, पूरा हरियर का नहीं है, कहां है रे हरियर का, है क्या? यही होगा। ये देखो, इस ग्रीन कलर से ग्राफ बनाए और एक व्हाइट कलर से ग्राफ बनाए। इस ग्राफ को देखो तो t is equal to zero पे जीरो मतलब साइन का ग्राफ है ये, और हरियर का कॉस का ग्राफ है। इसमें आगे कौन चल रहा है? इसमें बेटा आगे चल रहा है आपका ग्रीन कलर का ग्राफ। कितने से? पाई बाई टू से। मतलब जो कॉस थीटा होता है ना वो पाई बाई टू आगे चलता है। तुम सभी बच्चों का जवाब बिल्कुल सही है, मजा आ गया। तो हम यहां पे फेजर डायग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान से देखिएगा। हम कहते हैं कि मान लीजिए कि ये आपका I naught sine omega t है, इसमें, इसमें इंस्टेंटेनियस current की जो वैल्यू आई नॉट ना, इस ग्राफ का लेंथ रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब वेक्टर रिप्रेजेंटेशन बताते हैं। और साइन ओमेगा टी के डायरेक्शन को हमने इधर मान लिया एक्स एक्सिस में। अगर कॉस ओमेगा टी होगा तो हम यहां पर रिप्रेजेंट करेंगे I naught cos omega t. मतलब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में साइन ओमेगा टी से पाई बाई टू डिग्री आगे चलता है कॉस ओमेगा टी। अगर आगे साइन है तो पीछे हो जाएगा बेटा माइनस साइन ओमेगा टी और नीचे हो जाएगा आपका माइनस कॉस ओमेगा टी। सुनो, अगर कोई current है I naught five I naught five naught five sine omega t, तो इसको हम इस लाइन में ड्रॉ करेंगे, फाइव इसका length sine naught, sine omega t. अगर दस साइन ओमेगा टी हो तो लेंथ बढ़ा देंगे, साइन ओमेगा टी का यही डायरेक्शन फिक्स हो जाएगा। लेकिन मान लो मेरे पास current है I one बराबर दस sine omega t plus thirty degree या पाई बाई सिक्स, तो अब मुझे बताओ दस तो इस वेक्टर का लेंथ होगा, दस तो इस वेक्टर का लेंथ होगा, और डायरेक्शन ये डिसाइड करेगा sine omega t plus pi by six. तो साइन ओमेगा टी को मैंने यहां माना है, इससे नब्बे डिग्री आगे होता है कॉस ओमेगा टी, तो ये कहां जाएगा, साइन में कि कॉस में? तो देखो एंटी क्लॉकवाइज में एंगल हम बेटा पॉजिटिव लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज में एंगल हम पॉजिटिव लेते हैं। जब मैंने लिखा दस sine omega t plus pi by six, क्या लिखा? दस sine omega t plus pi by six, मतलब साइन ओमेगा टी जहां है उससे पाई बाई सिक्स आगे, मतलब उसको यहां पे हम प्लॉट करेंगे। ये होगा तुम्हारा I one बराबर दस साइन ओमेगा टी का डायरेक्शन इधर है, उससे पाई बाई सिक्स आगे। ये अगर दस साइन ओमेगा टी होता तो इसी लाइन में ड्रॉ करते, बीस साइन ओमेगा टी होता तो इसमें ड्रॉ करते, चालीस साइन ओमेगा टी होता तो इसी में ड्रॉ करते, चालीस बीस पांच तो लेंथ बता रहा, साइन ओमेगा टी का डायरेक्शन ये फिक्स कर दिया। तो साइन ओमेगा टी से प्लस मतलब anti clockwise pi by six आगे ये लाइन पे हम ड्रॉ करेंगे, इसी को कहते हैं बेटा फेजर डायग्राम। बस थर्टी डिग्री एंटी क्लॉकवाइज आगे बस। अच्छा अच्छा, अगर आई टू बराबर ऐसा हो तो पांच sine omega t plus pi by two, ये कहां जाएगा बोलो, ये कहां जाएगा बोलो? बेटा सुनना अच्छे से, एकदम ईमानदारी से बोल रहा हूं। फाइव साइन ओमेगा टी होता तो आगे, साइन ओमेगा टी होता तो आगे, ये साइन ओमेगा टी के डायरेक्शन से पाई बाई टू आगे है, मतलब इधर।
इधर आएगा। ये साइन ओमेगा टी में पाई बाई टू ऐड कर दे, इधर आएगा आई टू, ये होगा तुम्हारा आई टू बराबर दस, सॉरी पांच है तो लेंथ थोड़ा छोटा कर लेना, ये आई टू बराबर पांच sine omega t plus pi by two. लेकिन सर इधर तो कॉस होता है, हाँ तो sine omega t plus pi by two तो कॉस ही आएगा। ओ भाई साहब चमका कि नहीं चमका बताओ, चमका कि नहीं चमका बताओ। ऑन वाई एक्सिस, बिल्कुल सही जवाब है बेटा सबका, बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल सही जवाब है। इसी को कहते हैं फेजर डायग्राम, जो सबसे मुश्किल होता है, बच्चा नहीं समझता, देखो कितना इजी है। अब मान लो I one, I two, I three, I four को हमें प्लॉट करना है। अब हम ये जो डायरेक्शन लेते हैं ना बेटा, वो हमारे चॉइस पे डिपेंडेंट है। किताबों में डायरेक्शन कहां लेते हैं मैं आपको बताता हूं। किताबों में क्या करते हैं, आपने पहले भी पढ़ा होगा, किताबों में क्या करते हैं कि इस डायरेक्शन को साइन ओमेगा टी ले लेते हैं। कहते हैं देखो यहां से एंगल लोगे ना ओमेगा टी, तो देखो जीरो से ओमेगा टी लिया है कुछ, तो इधर हम साइन ओमेगा टी ले लेते हैं। अरे बुरबक चल सुन ध्यान से, हम, हम एक्स एक्सिस वाली लाइन को साइन ओमेगा टी बोलेंगे। तो जो भी साइन ओमेगा टी में होगा वो कहां होगा, आगे होगा। जो भी साइन ओमेगा टी में होगा कहां होगा, आगे होगा। ठीक है, हम एक्स एक्सिस में जो भी साइन ओमेगा टी आएगा उसको प्लॉट करेंगे। इससे pi by two cos omega t आएगा, यहां प्लॉट करेंगे। माइनस साइन ओमेगा टी आएगा, यहां प्लॉट करेंगे। माइनस कॉस ओमेगा टी आएगा, यहां प्लॉट करेंगे। अब देखो ध्यान से, अब देखो ध्यान से, पहला current है तुम्हारा I one बराबर four sine omega t plus pi by six. क्या है? Four sine omega t plus pi by six, मतलब लेंथ चार के टर्म्स में लेंथ लंबाई होगा, जैसे चार के कंपेयर में पांच ज्यादा होगा, तीन कम होगा। और साइन ओमेगा टी से पाई बाई सिक्स आगे, मतलब ये बनेगा, यहां पे तुम्हारा आएगा I one sine omega t से पाई बाई सिक्स आगे। बोलो हां या ना, हां या ना, हां या ना, क्लियर? अब आगे देखना, आई टू है five cos omega t, cos omega t minus pi by three. एक मिनट एक minute, five cos omega t minus pi by three, मतलब सिर्फ कॉस ओमेगा टी होता तो ऊपर प्लॉट करते, कॉस ओमेगा टी से माइनस पाई बाई थ्री पीछे, माइनस मतलब एंटी क्लॉकवाइज, ये pi by three six thirty degree होता है और यहां से पाई बाई थ्री पीछे मतलब सिक्सटी डिग्री पीछे इधर। क्या तुम्हें बेटा ईमानदारी से बताना, देख के पता चल रहा था कि I one I to वास्तविकता में एक ही लाइन पर होगा? ये तुम्हारा आई टू होगा और ये तुम्हारा I one होगा। कई बार देख के पता चल रहा था? नहीं, प्लॉट करने के बाद पता चला।
देखो देखो सेम लाइन पे आएगा। और ये अगर तुम समझ लिए ना तो चलो इसी में आगे बढ़ते हैं बस, मतलब मोक्ष मिल गया तुम्हें, एकदम परम सुख की अनुभूति खत्म। सर थोड़ा ऊपर नीचे दिख रहा है भाई, इसलिए बनाया कि थोड़ा सा ऊपर नीचे इसलिए बनाया है कि कि, कि यहां पे अलग अलग दिख पाए थोड़ा सा, लेकिन है दोनों एक ही लाइन पर। कैसे, एक बात बताओ, साइन से 30 डिग्री ऊपर और कॉस से 60 डिग्री नीचे, तो एक ही जगह जाएगा। नीचे क्यों? क्योंकि माइनस पाई बाई थ्री है, कॉस ओमेगा टी से नीचे। क्या ये दोनों चमका तो आग लगा दो कमेंट बॉक्स में एकदम। नहीं चमका, बताते हैं फिर से, कोई बात नहीं। अगर मेरा इक्वेशन होता ये चार साइन ओमेगा टी, तो इसको हम कहां प्लॉट करते? चार लेंथ और साइन ओमेगा टी मतलब इस लाइन पे प्लॉट करते। लेकिन sine omega t plus pi by six, plus मतलब एंटी क्लॉकवाइज में थर्टी डिग्री आगे, तो एंटी क्लॉकवाइज में थर्टी डिग्री आगे है, देखिए क्लियर। अब यहां पे अगर ये होता फाइव कॉस ओमेगा टी, तो कॉस का लाइन ये है, हम फाइव कॉस ओमेगा टी यहां प्लॉट करते। Five cos omega t plus pi by three होता तो हम एंटी क्लॉकवाइज में जाते, माइनस पाई बाई थ्री है तो हम इधर जाएंगे। बताइए बताइए, चमका एकदम। I three देखिए, four cos omega t minus pi by two, I three cos omega t से पाई बाई टू पीछे ले चचा, ये आएगा I three. क्या से क्या हो गया, सारा ये कॉस था और साइन में चला गया। होई बाबा, क्योंकि चार cos omega t minus pi by two है, कॉस ओमेगा टी जहां है वहां से पाई बाई टू पीछे, माइनस का मतलब क्लॉकवाइज में। आई फोर है थ्री कॉस ओमेगा टी, ले ये आई फोर ले ले खुश हो जा, आई फोर यहां आएगा, ये तेरा आई फोर है, आई फोर का इंतजार था तुम्हें, ले ये आई फोर है। सर क्यों आई फोर है? क्योंकि आई फोर का वैल्यू थ्री मैग्नीट्यूड और कॉस ओमेगा टी में, प्योर कॉस ओमेगा टी में ये आएगा, और ये कॉस ओमेगा टी से पाई बाई टू पीछे, पाई बाई टू पीछे यहां जाएगा। बताओ समझ आया? इधर देखो minus four sine omega t, कुछ नहीं करना, ये है तेरा I five, minus four sine omega t. ये देख फोर कॉस ओमेगा टी से पाई बाई थ्री आगे, कह रहा था ना, ये देख ये आई सिक्स। सर इसका लंबा लेंथ क्यों कर दिया? अरे वो तो ऐसे ही बना दिया, ले कर देता हूं छोटा, रो मत, अच्छा नहीं लगता यार, अच्छा नहीं लगता, हर बात पे रोने लगता है। ले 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 ले, ये तेरा आई सिक्स है। सर इधर कैसे आया? आई सिक्स क्या है बोल? चार कॉस से, कॉस ओमेगा टी से पाई बाई थ्री आगे, ये पाई बाई थ्री आगे होगा, ये तेरा आई सिक्स होगा। ले होरी बाबा बुझा रहा है क्या, बुझा रहा है क्या? अब मान लो कि हमें current दिया हुआ है I1 बराबर 3 sine omega t and I2 बराबर 4 कॉस ओमेगा टी। मान लो यहां से current आया I1 जिसकी वैल्यू है 3 साइन ओमेगा टी। देखिए भाई 3 साइन ओमेगा टी, और इधर से current आया I2, इसकी वैल्यू है 4 कॉस ओमेगा टी। अब मुझे I3 बताना है, तो किरचॉफ्स रूल से हम जानते हैं कि इधर से current आया I1, इधर से आया I2, net current I3 क्या होगा। अब हम क्या करेंगे, फेजर डायग्राम यूज करेंगे। फेजर डायग्राम कैसे यूज करते हैं ध्यान से देखिएगा। इक्वेशन बोलो क्या है सर, I1 है 3 साइन ओमेगा टी, मतलब लेंथ 3 साइन ओमेगा टी के डायरेक्शन में, इधर प्लॉट करेंगे। ये देखिए लेंथ 3 और ये साइन ओमेगा टी के डायरेक्शन में, और ये 4 कॉस ओमेगा टी, मतलब लेंथ इधर 4 कॉस ओमेगा टी के डायरेक्शन में। अब इन दोनों को जब हम ऐड करेंगे, इधर 3 इधर 4, तो 90 डिग्री बन रहा। हाँ 90 डिग्री में 3 और 4 का सम क्या आएगा सर, 90 डिग्री में पाइथागोरस थ्योरम, बेस और परपेंडिकुलर का सम, ये हाइपोटेन्यूज आएगा, ये है तुम्हारा 4, ये है 3। बताओ 3 और 4 का सम ये क्या आएगा, 5। और एक्स एक्सिस से कितना आगे है, साइन से कितना आगे होगा, तो ये अल्फा ले लेते हैं, टेन अल्फा आएगा तुम्हारा 4/3, टेन अल्फा 4/3 मतलब अल्फा 53 डिग्री, मतलब इस 3 और 4 90 डिग्री होने की वजह से सम आएगा 5, और साइन से 53 डिग्री आगे, साइन से 53 डिग्री आगे, देख 5 साइन से 37 डिग्री आगे गलत, 5 साइन से 53 डिग्री आगे ए आंसर, 5 साइन से 45 डिग्री आगे गलत, 5 साइन से 30 डिग्री आगे गलत, ये आंसर सही, खत्म। बताओ, बोलो ध्यान से, समझ में आया? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मतलब 99% बच्चों का जवाब सही है। मान लो ये तुम्हारा current है, alternating current is given by I बराबर I one cos omega t, I two sine omega t, then RMS value of the current is. तो देखो आरएमएस वैल्यू कैसे निकालते हैं। आरएमएस वैल्यू किसी भी चीज का, जैसे ये current है, आई बराबर तुम्हें दिया है I one cos omega t, I two sine omega t, तो इसका सम कर दो। तो सम करोगे तो इधर है तुम्हारा आई टू और इधर है I one, इन दोनों का सम क्या होगा, इन दोनों का सम होगा 90 डिग्री पर रूट अंडर I one का whole square plus I two का होल स्क्वायर। तो इसका पीक आ गया I one का होल स्क्वायर, I to का होल स्क्वायर, और पीक बटा रूट टू, तो रूट टू को अंदर करोगे इसको तो I one का whole square plus I two का whole square by root two answer आ गया। देखो I one का होल स्क्वायर, I to का होल स्क्वायर, देखो रूट के अंदर 2 है, ये सिर्फ 2 है, रूट टू होता तो इसको सही बोल देते, ये गलत है, रूट टू से डिवाइड किया सी आंसर आ जाएगा। देखो क्लियर है क्या बेटा? चलिए अब अगर तुम्हारा current ऐसा हो, आई बराबर two plus three sine omega t, मतलब ये है एक डीसी current टू और AC current three sine omega t, इसका आरएमएस क्या होगा value, when the effective value, effective value का मतलब होता है आरएमएस वैल्यू, इफेक्टिव वैल्यू का मतलब होता है आरएमएस वैल्यू। देखिएगा ध्यान से, if the instantaneous current in a circuit is given by I बराबर two plus three sine omega t, देखिए आई बराबर two plus three sine omega t, then the effective value of the resulting current in the circuit is, मतलब आरएमएस। अच्छा मान लो तुम्हें समझ नहीं आ रहा आरएमएस कैसे निकाले, तो पूरे बेसिक से जाओ। आरएमएस का मतलब होता है इसका स्क्वायर कर लो, जिसका आरएमएस निकालना उसका स्क्वायर कर लो। चलो इसका स्क्वायर कर लो, चलो आई स्क्वायर, बोलो इधर क्या होगा, दो का होल स्क्वायर चार प्लस तीन साइन ओमेगा टी का होल स्क्वायर हो जाएगा तुम्हारा nine sine square omega t. हाँ स्क्वायर करो ना भाई, तो ये ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, तो दो दो चार तीन बारह, बारह साइन ओमेगा टी। सही किया क्या? तो अगर तुम्हें कुछ भी समझना है ना बेटा, एकदम ब्लैंक हो जाओ, एकदम ब्लैंक हो जाओ, कुछ भी समझ नहीं आ रहा, तो कैसे निकालोगे? तो सबसे पहले तुम कर दो स्क्वायर, फिर कर दो उसका मीन। हमने कर दिया स्क्वायर और फिर कर देता मीन। मीन मतलब खोपचा, खोपचे में ले लो इसको, आई स्क्वायर को खोपचे में ले लो, ले लिया खोपचे में, तो इधर भी सबको खोपचे में ले लो। खोपचा ऑफ चार प्लस नाइन कांस्टेंट है तो बाहर रहेगा, यहां तो एक ही टर्म है फोर, तो फोर ही रहेगा। नाइन कांस्टेंट है बाहर, साइन स्क्वायर खोपचा, sine square omega t plus बारह बाहर, साइन ओमेगा टी का खोपचा। एंड जब कुछ ना बोला है तो फुल साइकिल, कुछ ना बोला तो फुल साइकिल। फुल साइकिल में खोपचा साइन की वैल्यू होती है जीरो, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी का खोपचा वैल्यू रे साइन खोपचे के अंदर जीरो, लेकिन साइन स्क्वायर खोपचे के अंदर हाफ, तो यह आएगा तेरा चार का एवरेज चार प्लस नौ साइन स्क्वायर ओमेगा टी का एवरेज वैल्यू हाफ, ये आएगा। ठीक है, तो खोपचा ऑफ आई स्क्वायर, खोपचा ऑफ आई स्क्वायर मतलब आई स्क्वायर का एवरेज क्या है, ये आरएमएस है? नहीं, हमने किया पहले स्क्वायर, फिर उसका लिया खोपचा, अब लगा देंगे रूट, अब लगा देंगे रूट दोनों तरफ, तब जाके ये बनेगा आई आर एम एस। अब आर एम एस की वैल्यू बोलो तो ये हो गया तुम्हारा बेस दो, दो एलसीएम लोगे तो आठ और नौ सत्रह, रूट सत्रह बटा दो, रूट सत्रह बटा दो। समझ रहे हो? समझ रहे हो? दस समझ रहे हो? कौन है दस? खोपचा मतलब एवरेज, चुन्नूलाल, खोपचा मतलब एवरेज। साइन ओमेगा टी का खोपचा होता है जीरो फुल साइकिल में, और साइन स्क्वायर ओमेगा टी का खोपचा होता है हाफ फुल साइकिल में, और हाफ साइकिल में दोनों में हाफ आएगा। साइन स्क्वायर ओमेगा टी का खोपचा होता है half, sine square omega t का खोपचा होता है हाफ, साइन ओमेगा टी का खोपचा होता है जीरो। खोपचा मतलब एवरेज, हाफ साइकिल और फुल साइकिल में। क्लियर है?
कह रहा खोपचा क्या होता है? खोपचा नहीं जानता, खोपचा नहीं जानता। देख इधर, अब आएगा असली गेम शुरू होगा। क्या? AC source across pure resistor. ये एक प्योर रेसिस्टेंस लिया है हमने जिसकी वैल्यू है आर, उसके अक्रॉस हमने जोड़ दिया है एसी सोर्स, उसके अक्रॉस हमने जोड़ दिया है एक अच्छा सा एसी सोर्स। एसी सोर्स की जो वैल्यू हमने दी है वो दी है E naught sine omega T. Sir क्यों दिया? मेरी मर्जी, कॉस दे दो, नहीं दूंगा मैं, साइन ओमेगा टी दूंगा, sine omega T cos omega T, A sinusoidal AC तो है, तो मैंने वोल्टेज दिया E naught sine omega T. अब हम जानते हैं किसको, ओम्स चचा का नाम सुना है? ओम्स चचा, ओम्स चचा कहते हैं, चचा कहते हैं कि रेसिस्टर में अगर मान लो I current flow हो रहा तो किसी भी रेसिस्टेंस में जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है वो होता है तुम्हारा V बराबर I R. क्या होता है? V बराबर I R. किसी भी रेसिस्टर में अगर current I flow कर रहा तो वहां से पोटेंशियल ड्रॉप क्या होता है? I R. ठीक है। किरचॉफ्स चचा क्या कहते हैं? किरचॉफ्स चचा कहते हैं, किरचॉफ्स चचा कहते हैं कि जितना बैटरी का सप्लाई होगा वोल्टेज, तो किसी भी इंस्टेंट पे वोल्टेज कितना दे रहा बैटरी ये, और इतना ही पोटेंशियल ड्रॉप रेसिस्टर में होगा क्योंकि एक ही कंपोनेंट है, ये सप्लाई कर रहा है, यहां पे ड्रॉप हो रहा। तो किरचॉफ्स लॉ के अकॉर्डिंग तुम क्या कह सकते हो? EMF of battery is equal to potential drop across resistance. हाँ, ईएमएफ ऑफ द बैटरी क्या है? E naught sine omega T and potential drop across resistor क्या है? I R. R को नीचे ले आओ तो current बराबर आएगा ई नॉट बटा आर साइन ओमेगा टी। क्या आएगा? ई नॉट बटा R sine omega T. Voltage बटा रेजिस्टेंस को current कह सकते हैं, हाँ, तो current आ जाएगा I naught sine omega T. अब ध्यान से देखिएगा, जो मैंने वोल्टेज दिया था रेसिस्टर के क्रॉस जो ड्रॉप हुआ है वो तुम्हारा वोल्टेज क्या है? बैटरी के बराबर। एंड बैटरी का वोल्टेज क्या है? E naught sine omega T. मतलब बैटरी का वोल्टेज सिनुसॉइडल फंक्शन में साइन के साथ वेरी कर रहा, मतलब वोल्टेज अक्रॉस रेसिस्टेंस में क्या लिखूंगा? E naught sine omega T. अरे जो रेसिस्टर का पोटेंशियल ड्रॉप है वो बैटरी के बराबर ही होगा ना, क्योंकि एक ही कंपोनेंट है। हाँ, current क्या है? Current है I naught sine omega T. तो क्या current एंड वोल्टेज दोनों सेम फेज में आएंगे? सर सेम फेज का मतलब, सेम फेज का मतलब अगर मैं ये फेजर डायग्राम प्लॉट करूं और बोलूं कि वोल्टेज को ड्रॉ करो, तो वोल्टेज तुम्हारा E naught sine omega T direct drop हो रहा है, तो रेसिस्टर के cross voltage E naught sine omega T and current I naught sine omega T. तो इसको कहते हैं दोनों सेम फेज में, इसको कहते हैं both are in same phase. ये तुम्हारा वोल्टेज है V बराबर E naught sine omega T, current बराबर I naught sine omega T, मतलब जिधर current उधर ही वोल्टेज, दोनों साइन के फंक्शन में है। Phase difference between voltage and current is phase difference between Voltage and current is zero, current is zero, current is zero. ये तुम्हारा क्या है? पीक current. बताओ यहां पे पीक current क्या आया है? आई नॉट। आई नॉट तुम्हारा पीक current है E naught by R, E naught by R. RMS current क्या होगा? कुछ नहीं, अगर पीक current निकाल लोगे तो पीक बटा रूट टू आरएमएस होता है। पीक बटा रूट टू क्या होता है? आरएमएस होता है। खत्म खत्म। तो जिधर current है उधर ही वोल्टेज है। क्यों? क्योंकि साइन के फंक्शन में हमने वोल्टेज अप्लाई किया तो इधर साइन के फंक्शन में वोल्टेज ड्रॉप होगा, और वोल्टेज बटा रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस तो फिक्स होता है, वो तो चेंज होगा नहीं। तो वोल्टेज बटा रेसिस्टेंस, साइन में वोल्टेज तो current भी साइन में आएगा, current भी क्या आएगा? साइन में आएगा। अगर हम पावर ड्रॉप देखें across resistor, power drop across resistance, power drop across resistance, तो देखो P बराबर होता है बेटा V into I। V बोलो क्या था? E naught sine omega t, और I क्या था? I naught sine omega t। सही लिख रहा हूं ना? तो यहां जो पावर आएगा वो होगा I naught E naught into sine square omega t। ये इंस्टेंटेनियस पावर है कि एवरेज? ये किसी इंस्टेंटेनियस टाइम टी पे पावर है, किसी टाइम पे कितना पावर लाया है। तो हम एवरेज पावर निकालेंगे, मतलब खोपचा पी, खोपचा पी, इधर खोपचा तो इधर भी खोपचा, I naught epsilon naught constant है, ये साइन स्क्वायर ओमेगा टी आ जाएगा। अब साइन स्क्वायर ओमेगा टी का खोपचा वैल्यू बोलो हाफ, तो यहां पे साइन स्क्वायर ओमेगा टी का खोपचा आ जाएगा बेटा हाफ, तो ये आएगा देखो I naught into E naught by two, two को हम लिख सकते हैं root two into root two, तो ये हो जाएगा I naught by root two और E naught by root two. अच्छे से समझना, I naught by root two मतलब I R M S into E R M S. देखो इसीलिए R M S current and voltage क्या होता है? इंपॉर्टेंट होता है। ई आर एम एस को आप I R M S into R भी लिख सकते हैं। देखो ना, वोल्टेज आरएमएस बराबर I R M S into R लिख सकते हैं, तो इसको I R M S into R लिखेंगे तो I R M S का होल स्क्वायर इंटू आर। तो अगर मुझे किसी एसी का पीक पता है तो डायरेक्टली पीक current का होल स्क्वायर इंटू आर से हीट लॉस निकलेगा क्या? सॉरी पावर लॉस निकलेगा क्या? नहीं। किसी भी एसी में पावर लॉस अगर आपको आरएमएस पता है तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं आरएमएस का होल स्क्वायर इंटू रेसिस्टेंस। इसीलिए आरएमएस current बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सिग्निफिकेंस आरएमएस current का, ये सिग्निफिकेंस है बेटा आरएमएस current का। अभी मजा आने वाला देखना। ये सिग्निफिकेंस किसका है? आरएमएस current का।
सवाल कर लेते हैं, ध्यान से देखिएगा, ये रेसिस्टेंस है, रेसिस्टेंस की वैल्यू है 10 ओम और यहां पे एसी सोर्स लगाया है मैंने E बराबर 5 साइन ओमेगा टी। अगर मैं आपसे वो कहता हूं कि मुझे यहां पर एक एमीटर लगा है, उसकी रीडिंग बताओ, आओ मजा आएगा। फाइंड रीडिंग ऑफ एमीटर, सबसे पहला सवाल find reading of ammeter, reading of ammeter, find reading of ammeter. भाई एमीटर की रीडिंग बताओ, चलो क्या एमीटर की रीडिंग बताओ। तो सबसे पहले बेटा तुम देखोगे यहां पर पीक वोल्टेज बटा रेसिस्टेंस पीक current होगा। तो पीक current होता है पीक वोल्टेज, पीक वोल्टेज पकड़ो क्या है 5, अरे आई ई बराबर E naught sine omega T, तो पीक वोल्टेज 5, पांच बटा दस is equal to half ampere तेरा है RMS, sorry peak. I RMS क्या होता है? I RMS होता है पीक बटा रूट टू, तो ये होगा one by two root two. ये आ गया तुम्हारा reading of ammeter, reading of ammeter. ये एमीटर की रीडिंग है, ये क्या है? एमीटर की रीडिंग है one by two root two. हम्म, बताओ क्या ये चमका आपको? ये चमका। अब मैं आपसे पूछता हूं पावर लॉस, पावर लॉस तो बेटा सुनो, पावर लॉस तुम डायरेक्ट निकाल सकते हो आई आर एम एस का whole square into R. I R M S का होल स्क्वायर बोलो तो I R M S one by two root two का whole square, one by two root two का होल स्क्वायर इंटू रेसिस्टेंस दस, तो टू का होल स्क्वायर चार, रूट टू का होल स्क्वायर टू, चार दूना आठ, दस बटा आठ watt, ten by eight watt, ten by ten by eight watt is your correct answer, ten by eight watt is your correct answer. बताओ हाँ या ना, क्लियर है? हम्म, five by four, yes yes yes, very good very good very good very good, एकदम जोरदार। आओ अब बात करते हैं AC source across pure capacitor. यह है तुम्हारा कैपेसिटर, यहां पे हमने एक एसी सोर्स लगा दिया। एसी सोर्स का रिप्रेजेंटेशन ये होता है और डीसी सोर्स का रिप्रेजेंटेशन ये होता है। यहां पे वोल्टेज मान लो दिया हमने E is equal to E naught sine omega T. तो बेटा कैपेसिटर के लॉन्ग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा क्या वो बैटरी के पोटेंशियल के बराबर होगा? हाँ, क्योंकि बैटरी सप्लाई कर रहा है, वो कैपेसिटर में जाके लॉस होगा। तो कैपेसिटर के लॉन्ग जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसको हम लिख सकते हैं क्यू बाई सी। याद करो, हिनट दे देता हूं एकदम झनाटेदार। क्यू बराबर हम पढ़ते हैं सीवी, तो वी बराबर क्या होता है? Q by C. भाई मेरे सवाल आ जाएगा बोर्ड में कि कैपेसिटर को एसी सोर्स से कनेक्ट कर दिया तो उसमें current का इक्वेशन रिप्रेजेंट कराइए, current का इक्वेशन बनाइए। क्या करिए? current का इक्वेशन बनाइए। समझ गए?
ठीक ठीक ठीक। चलो तो भाई कैपेसिटर के अलोंग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, देखिए कैपेसिटर के अलोंग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा क्या वो बैटरी के पोटेंशियल के बराबर होगा? कैपेसिटर के अलोंग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा क्या बैटरी के पोटेंशियल के बराबर होगा? हाँ, कैपेसिटर के अलोंग जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है होता है क्यू बाई सी, और बैटरी का पोटेंशियल ड्रॉप है E naught sine omega T. तो Q बराबर आ गया C capacitance into peak voltage into sine omega T. ये क्या आया है? कैपेसिटर पे किसी टाइम पर चार्ज, देखो ना चार्ज का इक्वेशन आया है, Q is equal to C epsilon मतलब EMF E naught sine omega T. ये क्या है? इसको देखो रे, इसको देखो, हमने कुछ नहीं किया है। बैटरी सिनुसॉइडल वोल्टेज दे रहा है, एसी सोर्स है, तो E naught sine omega T. जो ये E naught sine omega T यही पूरा का पूरा कैपेसिटर में जाकर ड्रॉप होगा। कैपेसिटर के वोल्टेज बराबर बैटरी का वोल्टेज, कैपेसिटर का वोल्टेज बराबर बैटरी का वोल्टेज। कैपेसिटर को वोल्टेज को लिख सकते हैं क्यू बाई सी, बैटरी का voltage E naught sine omega T, C इधर चला गया, क्यू बराबर C E naught sine omega T. एकदम जोरदार है। क्या हमारा उद्देश्य यही था कि हम charge as a function of time निकाले? क्या हमारा यही उद्देश्य था कि charge as a function of time निकाले? क्या हमारे जीवन का यही उद्देश्य है? नहीं, हमारे जीवन का उद्देश्य है कि हमें अगर कैपेसिटर के अलोंग वोल्टेज मिल गया है, बैटरी के voltage E naught sine omega T के बराबर है, तो कैपेसिटर के अलोंग current निकालना। हमारे जीवन का उद्देश्य है current निकालना। सो तो current कैसे आता ही जा, ये current कैसे निकलता ही, ये तो current कैसे, ये चार्ज है तो current कैसे आता ही? डिफरेंशिएशन चचा, differentiation with respect to time. जब आप चार्ज लिख चुके हो, Q बराबर C E naught sine omega T लिख चुके हो, तो differentiation with respect to time कर दो, I बराबर होता है dQ by dt, I बराबर होता है dQ by dt। जब यहां से dQ by dt करोगे, इसको डिफरेंशिएट करोगे तो C और E not बाहर क्योंकि कांस्टेंट है। साइन ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन डायरेक्ट लिख सकते हो तुम cos omega t into omega. Sine omega t का differentiation cos omega t into omega t, multiply में डिफरेंशिएशन होगा, t का वन ओमेगा कांस्टेंट बाहर, तो यह आएगा c omega E naught cos omega t, ये आ गया आपका current. अच्छा वैसे current आया है, ये current होता है वोल्टेज बाई रेसिस्टेंस, Current होता है वोल्टेज बाय रेसिस्टेंस। हाँ, तो वोल्टेज तो ये है और ये तो डायमेंशनलेस है, तो यहां रेजिस्टेंस कहां दिख रहा? क्या हम इसको नीचे ले जाएं, मल्टीप्लाई को नीचे कैसे ले जाते हैं? तो नीचे ले जाएंगे तो वन अपॉन सी ओमेगा के टर्म्स में लिखना पड़ेगा, हाँ, इंटू कॉस ओमेगा टी। ये current लिख सकते हैं, आई यही लिखा है ना बेटा, आई बराबर C omega E naught cos omega T. C omega को नीचे ले जाएंगे तो वन अपॉन सी ओमेगा आएगा। हम्म। ये हो जाएगा बेटा कैपेसिटिव रिएक्टेंस, इसको कहते हैं एक्सी, वोल्टेज बटा resistance XC cos omega T. Peak voltage बटा कैपेसिटिव रिएक्टेंस एक्सी, जहां पे एक्सी की वैल्यू क्या है, वन अपॉन ओमेगा सी, ये एक्सी की वैल्यू है। इसको बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, इसको बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो current बराबर यहां से आ जाएगा आई बराबर पीक वोल्टेज बटा कैपेसिटर का रेसिस्टेंस कैपेसिटिव रिएक्टेंस। देखो पीक वोल्टेज बटा resistance peak current cos omega T. एक बात बताओ, कैपेसिटर में जो वोल्टेज था वो क्या था? वो था E naught sine omega T. Current क्या है? I naught cos omega T. मतलब current आगे चल रहा है। देखो ना, अगर वोल्टेज देखोगे तो peak into sine omega T, voltage sine के साथ वेरी कर रहा और current कॉस के साथ वेरी कर रहा, तो ये दोनों सेम फेज में है कि आउट ऑफ फेज है? सेम फेज में है कि आउट ऑफ फेज है? बताओ कौन आगे चल रहा, कौन पीछे चल रहा है? कौन आगे चल रहा है, कौन पीछे चल रहा है? ध्यान से देखो सर, वोल्टेज जो कैपेसिटर में है वीसी, देखो कैपेसिटर का जो वोल्टेज है वो है peak voltage into sine omega T और ये peak current into cos omega T. अगर हम फेजर डायग्राम बनाएंगे तो हम बोलेंगे कि वोल्टेज हमने साइन में दिया था V naught sine omega T, तो ये जो current आया है ना वो कॉस में आया है, आई बराबर I naught cos omega T. जरूरी नहीं है बेटा, जरूरी नहीं है कि वोल्टेज तुम साइन में दो, लेकिन यह जरूरी है कि वोल्टेज से current हमेशा 90 डिग्री आगे चलेगा। क्या चलेगा? 90 डिग्री आगे चलेगा। इस डायग्राम को तुम ऐसे भी बना सकते हो, या इस डायग्राम को तुम ऐसे भी बना सकते हो। ऐसे बना सकते हैं क्या? ऐसे बना सकते हैं क्या सर? ऐसे बनाओगे तो ये क्या बताएगा? ये तुम्हारा वोल्टेज बताएगा, voltage along capacitor, current along capacitor. उद्देश्य ये है कि current वा आगे चलना चाहिए, किसमें? कैपेसिटर में। कैपेसिटर में जो current होता है कैपेसिटर के वोल्टेज से आगे चलता है, कितना? 90 डिग्री। अगर तुम वोल्टेज को लेते ना बेटा minus cos omega T, minus E naught cos omega T, तो current आता तुम्हारा I naught sine omega T. Main जो कंसेप्ट है वो ये है कि तुम साइन में लो या कॉस में लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, current आगे चलेगा। अगर ये current है तो ये वोल्टेज होगा, देखो ये पाई बाई टू आगे चल रहा है, ये ले current इधर तो वोल्टेज इधर, एंटी क्लॉकवाइज को ही हम आगे बोलते हैं, पाई बाई टू आगे, वोल्टेज हमेशा पीछे रहेगा, current आगे चलेगा। ये चारों डायग्राम कैपेसिटर का है, बता हम्म, ये चारों डायग्राम कैपेसिटर का देख के बता, क्या बात कर रहे हो, ये चारों डायग्राम कैपेसिटर का। हां बता क्या डिफरेंस है, तुम्हें किसी भी डायग्राम में कंफ्यूजन है तो बोलो। This all are the diagrams of phasor, phasor diagram of the capacitor. ये भी होगा, ले इधर तुम्हारा current, ना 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 वोल्टेज और इधर current. सर हम कंफ्यूज हो गए, हम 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 कंफ्यूज हो गए, हम कंफ्यूज हो गए। चचा कंसेप्ट ये है कि कैपेसिटर में current वोल्टेज से पाई बाई टू आगे चलेगा, दैट्स इट। ये पाई बाई टू आगे चलेगा। ये सारा फेजर डायग्राम कैपेसिटर का है। तब कह रहा है कि तब तो जीरो वोल्ट में current आ जाना चाहिए। हां आता है। सिनुसॉइडल में अगर तुम इसका ग्राफ बनाओगे, ध्यान से देखो, तो current आएगा I naught cos omega t, voltage होगा I naught sine omega t. चलो बनाए, ग्राफ बनाए। फेजर डायग्राम और ग्राफ अलग होता है। ग्राफ मतलब वेव फॉर्म, टाइम के साथ वेरिएशन। तो current है तुम्हारा आई बराबर I naught sine omega t, graph भी बनाने को बोल सकता है। और नहीं नहीं, I naught cos omega t, current I naught cos omega t, ठीक। देखो current क्या है, I naught cos omega t, voltage क्या है, E naught sine omega t. Voltage है V बराबर E naught sine omega t. दोनों का ग्राफ बनाओ तो अच्छे से देखना, मैं पीले कलर से बना रहा हूं current का ग्राफ। current ये बनेगा, current ये बनेगा, और हरे कलर से बना रहा हूं वोल्टेज, वोल्टेज ये बनेगा, वोल्टेज ये बनेगा, ये वोल्टेज है। तो ऐसा ग्राफ दे के भी ना तुमसे पूछ सकता है कि अगर current एंड वोल्टेज इस तरीके से वेरी कर रहा तो बताओ सर्किट क्या होगा। तो देख के तुम्हें बताना पड़ेगा कि देखो current आगे चल रहा है, कॉस में है, और वोल्टेज पीछे चल रहा है, current लीड कर रहा है। current किसमें लीड करता है, कैपेसिटर में। current कैपेसिटर में लीड करता है। current कैपेसिटर में क्या करता है, लीड करता है। ये ग्राफ बनेगा। तो जब तुम्हारा वोल्टेज जीरो है, देखो साइन में आया, वोल्टेज जीरो है, उस इंस्टेंट पे current मैक्सिमम होगा। जब तुम्हारा वोल्टेज मैक्सिमम होगा current मिनिमम होगा। <laughs> बिल्कुल यही तो होता है बेटा, capacitor T is equal to zero पे सिंपल वायर की तरह बिहेव करता है। जब current मैक्सिमम तो वोल्टेज जीरो कैपेसिटर के लोग। ठीक है, ठीक है। तो क्या इस बात का फील आया? अब हम यहां पे समझेंगे, यहां पर समझेंगे कि देखो current जो होता है कैपेसिटर में वो आगे चलता है और कैपेसिटर का वोल्टेज क्या होता है, पीछे चलता है। और कैपेसिटर की जो रिएक्टेंस आती है ना, एक्सी बराबर वन अपॉन ओमेगा सी होती है। इस पर तुम्हें चर्चा एक बार करना पड़ेगा। ये ग्राफ है, ये फेजर डायग्राम है। फेजर डायग्राम में देख लो, current देखो 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज में आगे चल रहा है। देखो ये वोल्टेज है तो देखो current एंटी क्लॉकवाइज में आगे चल रहा है। ये देखो वोल्टेज है तो current एंटी आगे चल रहा है। देखो वोल्टेज है, current आगे चल रहा है, एकदम सही। वोल्टेज है, देखो current आगे चल रहा है, एकदम सही है। अब यहां पे हम चर्चा करेंगे कैपेसिटिव रिएक्टेंस। बेटा कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है मतलब कैपेसिटर की रेसिस्टेंस एक्सी, इसका यूनिट होता है ओम, इसका यूनिट होता है ओम। एक्सी की वैल्यू होती है बेटा one upon omega C, omega को हम लिख सकते हैं two pi F into C. ये आ गया। ध्यान से अच्छे से समझिए, आप देखेंगे तो XC is inversely proportional to frequency है। देखो ना, एक्सी के नीचे frequency, XC inversely proportional to capacitance है। अगर आप फ्रीक्वेंसी और एक्सी के साथ ग्राफ बनाएँगे तो जितनी हाई फ्रीक्वेंसी होगी एक्सी की वैल्यू उतना कम होगा। देखो इन रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनेगा। और कैपेसिटेंस जितना ज्यादा होगा कैपेसिटर की रेसिस्टेंस उतनी कम होगी। देखो XC is equal to one upon omega C आया है। जितनी हाई कैपेसिटेंस कैपेसिटिव रिएक्टेंस उतना कम, जितनी हाई फ्रीक्वेंसी कैपेसिटिव रिएक्टेंस उतना कम। मतलब यह हो गया कि जितना ज्यादा अगर फ्रीक्वेंसी होगा ना, रेसिस्टेंस उतना कम ऑफर करता है कैपेसिटर। जितनी हाई फ्रीक्वेंसी का एसी आएगा, हाई फ्रीक्वेंसी का एसी मतलब बहुत जल्दी जल्दी एसी वेरी कर रहा, बहुत जल्दी जल्दी एसी वेरी कर रहा, बहुत हाई फ्रीक्वेंसी के साथ एसी वेरी कर रहा। अगर फ्रीक्वेंसी बहुत हाई फ्रीक्वेंसी अगर हो एसी का, हाई फ्रीक्वेंसी एसी हो, high frequency AC, frequency AC, then capacitor, capacitor, uh, offers या प्रोवाइड या behave, capacitor behave as, uh, capacitor, capacitive reactance, capacitive reactance, reactance मतलब कैपेसिटर की resistance, uh, is, is minimum, is minimum, is minimum. क्यों? क्योंकि हाई फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा रखेंगे एक्सी की वैल्यू देखो उतनी कम है। फ्रीक्वेंसी जितना ज्यादा रखोगे देखो एक्सी की वैल्यू उतनी कम है। अगर फ्रीक्वेंसी को इनफाइनाइट रख दो, बहुत जल्दी जल्दी एसी वेरी कर रहा हूं, फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट, तो जो कैपेसिटिव रिएक्टेंस होगा वो होगा जीरो। बहुत हाई फ्रीक्वेंसी एसी के लिए सिंपल वायर जैसा बिहेव करता है। Capacitor behave as, capacitor behave as, behave as simple wire, simple wire for very high frequency AC. बहुत high frequency, very high frequency लिखा, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी मतलब फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट, फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट तो एक्सी क्या होगा? जीरो, मतलब सिंपल वायर जैसा बिहेव बनेगा। मतलब इसको चेंज पसंद है। कैपेसिटर पता है कैसा होता है? <laughs> <laughs> पता है कैपेसिटर कैसा होता है? कैपेसिटर होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा डिवाइस जिसको ना चेंज में बड़ा मजा आता है, वो एक के साथ रह ही नहीं सकता, एक वैल्यू उसको पसंद ही नहीं है। कहता है तुम थोड़ा वैल्यू को जल्दी जल्दी चेंज करो ना, मुझे मजा आ रहा है। उसको एकदम सिंपल वायर जैसा बिहेव करता है, कहता है आओ ना मजा आ रहा है, current फ्लो कराओ ना मजा आ रहा है, जितना हाई फ्रीक्वेंसी इतना मजा आ रहा है। फ्रीक्वेंसी ज्यादा मतलब 100 फ्रीक्वेंसी, 100 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी मतलब 100 बार ऑसिलेट करेगा, 200 मतलब 200 बार ऑसिलेट करेगा, 300 मतलब 300 बार ऑसिलेट करेगा। तो जितनी ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी उतना कम रेसिस्टेंस, जितनी ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी उतना कम रेसिस्टेंस। देख इधर, जितनी ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी उतना कम रेसिस्टेंस। क्लियर है ये बात? डीसी के लिए, for DC, for DC, DC का फ्रीक्वेंसी होता है बेटा जीरो, और फ्रीक्वेंसी जीरो, ध्यान से देख, ध्यान से एकदम, फ्रीक्वेंसी जीरो, फ्रीक्वेंसी जीरो तो एक्सी इनफाइनाइट, एक्सी इनफाइनाइट मतलब इनफाइनाइट रेसिस्टेंस। बोलेगा नहीं, I don't like current which have a single value और voltage have a single value, ये इनफाइनाइट रेसिस्टेंस देगा, ओपन वायर जैसा बिहेव करेगा। Capacitor behave as open wire, capacitor behave as open wire, capacitor behave as open wire. Capacitor कैसा बिहेव करेगा? ओपन वायर जैसा बिहेव करेगा। मतलब अगर तुम 5 वोल्ट लगा दोगे तो कैपेसिटर बोलेगा रे है, मजा नहीं आ रहा, मैं नहीं दूँगा, current ही नहीं दूँगा, current ही नहीं दूँगा। ओपन वायर हो जाएगा, current पास ही नहीं करने देगा। तुम नहीं पढ़े हो कि डीसी जोड़ देते हैं जब कैपेसिटर से, तो जब फुल चार्ज हो जाता है तो ओपन वायर जैसा बिहेव करता है, current नहीं जाने देता है। इस कैपेसिटर को हम डीसी फिल्टर भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि कैपेसिटर डीसी को पास करने नहीं देता, एसी को पास करने देता है। कैपेसिटर को ना एसी पसंद है। सवाल देखिए, नीट 2016 में आया है, क्या? A sinusoid, a small signal voltage, a small signal voltage VT बराबर V naught sine omega t applied across the ideal capacitor. Current in a phase with voltage नहीं, current leads the voltage by 180 degree नहीं, current लैग्स नहीं, current लैग्स नहीं। Over full cycle the capacitor does not consume any energy from the voltage. ये डी होगा आंसर। बताता हूं, power loss in a capacitor, ध्यान से देखना, power loss in capacitor, power loss in capacitor, तो पावर होता है बेटा आई इंटू we. मजा आ जाएगा सुनना अच्छे से। सर current तो होगा I naught, uh, cos omega t, यही आया है हाँ, और वोल्टेज होगा E naught sine omega t. तो यहां से खोपचा पी जब लिखोगे, ध्यान से देखना, आई नॉट ई नॉट बाहर, खोपचा of cos omega t into sine omega t, cos omega t into sine omega t का खोपचा वैल्यू होता है जीरो, मतलब कंप्लीट साइकिल में एवरेज पावर कैपेसिटर जीरो लेता है।
इसको हम वोल्टलेस सर्किट भी कहते हैं प्योर कैपेसिटर को। वोल्टलेस सर्किट मतलब कंप्लीट एक साइकिल में जो पावर ड्रॉप होता है ना वो कितना होता है, जीरो होता है। कंप्लीट एक साइकिल में जो पावर ड्रॉप होता है ना बेटा वो जीरो होता है। डीसी में फ्रीक्वेंसी जीरो कैसे बेटा, दसवीं पढ़ के आओ जाओ। Cricket on demand, tenth class is very जरूरी, you know before बारहवीं टेंथ इज वेरी जरूरी, you don't know but tenth is very जरूरी गधा, ठीक है। सुनो ध्यान से। अच्छा इसको मैं प्रूव करके दिखाऊं एवरेज जीरो कैसे होगा। एक काम करता हूं, सबसे पहले यहां पे समझो, average power current into voltage, current I naught cos omega t, voltage E naught sine omega t, I naught E naught बाहर आ गया, कॉस इंटू साइन का खोपचा लोगे, cos omega t into sine omega t का खोपचा लोगे, तुम्हें नहीं समझ में आ रहा तो टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दो, और two sine theta into cos theta होता है साइन टू थीटा, याद है, two sine theta into cos theta होता है sine two theta, sine two theta is two sine theta into cos theta, और हम जानते हैं साइन टू थीटा का खोपचा वैल्यू जीरो, तो इसका भी तो खोपचा वैल्यू जीरो ही आएगा। क्लियर? क्लियर? समझ आया बेटा अच्छे से? समझ आया बेटा अच्छे से? ठीक, अब हम आगे बढ़ेंगे प्योर इंडक्टर। अच्छा एक सवाल देख लो, नीट 2020 का सवाल है। अच्छा तुम्हें ये सवाल कितना आसान लगा बताओ, तो पता नहीं current आगे चल रहा है, तो यहां बोल रहा है current फेज में चल रहा है, गलत हो गया। current लीड कर रहा है 180 से नहीं 90 से लीड करता है। current पीछे चल रहा है 90 से, गलत हो गया, तो चौथा ही सही होगा। <laughs> अब 40 milli farad capacitor is connected to 200 volt and 50 hertz AC supply, then RMS value of the current in the circuit is, RMS value of the current in a circuit is, तो देखो <clears throat> 40 माइक्रोफैराड कैपेसिटर है कनेक्टेड टू, अच्छा मान लो कि एक एसी सोर्स है और एसी सोर्स का ये दे दिया तुम्हें वोल्टेज 200 वोल्ट और फ्रीक्वेंसी 50 हर्ट्ज, तो ये 200 वोल्ट जो डायरेक्ट लिखा है बिना इक्वेशन के, ये आरएमएस है कि पीक है बताओ? कैपेसिटेंस है 40 मिली फैराड, तो एक्सी हो जाएगा बेटा 1 अपॉन ओमेगा सी, ओमेगा की वैल्यू 2 पाई एफ इंटू सी, तो XC is equal to 1 upon 2 pi F की वैल्यू बोलो, एफ ये रहा 50 हर्ट्ज, तो 50, और सी की वैल्यू बोलो, सी है तुम्हारा 40 मिली फैराड, मतलब 40 into ten to the power minus three, तो एक जीरो दो जीरो से कटेगा तो ये 10 का पावर माइनस वन आएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो 10 बटा पांच ना दस, पाई, तो ये एक बटा पाई आ गया एक्सी की वैल्यू। और जो डायरेक्ट लिखा होता है ना बेटा, वो लिखा होता है तुम्हारा पीक, सॉरी आरएमएस। इक्वेशन के साथ लिखा होता है तो इक्वेशन में तो आता है आई वी बराबर we not, मतलब पीक आता है, डायरेक्ट आरएमएस है। तो तुम्हारा आरएमएस current आ जाएगा 200 बटा पाई। आरएमएस current we RMS बटा, एक मिनट एक मिनट एक minute, sorry sorry sorry, RMS current होगा ई आरएमएस बटा एक्सी, तो ई आरएमएस तुम्हारा 200 और एक्सी की वैल्यू एक बटा पाई, तो ये ऊपर चला जाएगा, तो 200 पाई एम्पियर आएगा आंसर। है? आंसर ही मैच नहीं किया। अरे आंसर मैच नहीं किया, कहां गलत किया मैंने? अच्छा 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 अच्छा, ये चार यहां बचा हुआ है, सॉरी सॉरी सॉरी, चार यहां बचा है, तो फोर पाई आएगा। तो X is one upon four pi, तो चार पाई ऊपर जाएगा, तो 200 इंटू फोर पाई, तो अभी भी यार पाई एम्पियर मैच नहीं कर रहा ना, तो आठ पाई, चार दूना एट पाई, एट हंड्रेड पाई, पाई की वैल्यू तीन, तो आठ थ्री चौबीस, टू पॉइंट फोर। रुको, कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है one upon two pi F into C, one upon two pi F की वैल्यू बोलो पचास, एंड सी की वैल्यू कितना दिया हुआ है चालीस, चालीस और ten to the minus three, तो ऊपर जाएगा ten to the power three. X is equal to आएगा वन अपॉन पचास दूना सौ, एक हजार पाई, एक मिनट चालीस है भाई, तो ये हो गया तुम्हारा पचास दूना सौ, सौ पाई गुना चालीस into ten to power three, ten to power three ये डबल जीरो ये जीरो, तो एक बटा फोर पाई आ गया। और डायरेक्टली दो सौ वोल्ट है, दो सौ बटा X, X is one point four pi, तो ठीक है। यहाँ पे एक्चुअल में, यहाँ पे एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है कि ये जो एम है ना वो माइक्रो रहा होगा, गलत टाइप कर दिया है, माइक्रो की वजह से यहां पे आएगा ten to the power minus six, तो टेन टू the power three रहेगा यहाँ पे। तो अब क्या करोगे देखो ध्यान से, ये है तुम्हारा XC ten to power three बटा four pi, ten to power three divided by four pi, तो आ जाएगा दो सौ बटा ten to power three multiply four pi, तो ये हो गया तुम्हारा आठ सौ पाई बटा दस का पावर तीन, तो डबल जीरो से ही काटोगे तो नीचे दस आएगा, दस मतलब zero point eight into three point one four, तो आठ थ्री चौबीस, टू पॉइंट फोर मतलब ये पच्चीस के आसपास आ जाएगा। आठ थ्री चौबीस है ना, टू पॉइंट फोर मतलब 2.5। अरे भाई चल जा, हैंग कर गया। ये आएगा आंसर सी 2.5 एम्पियर। देखो यहां ध्यान से, ये क्या है, 3 मल्टीप्लाई 0.8, गजब है, 3 मल्टीप्लाई 0.8। देखो अब देखो ध्यान से, 3.14 मल्टीप्लाई 0.8, ये आएगा 2.5 के आसपास, तो 2.5 एम्पियर। यहां पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, माइक्रोफैराड होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। 25.1 नहीं आएगा, 2 पॉइंट, क्यों 25 थोड़ी ना हो जाएगा, 3 को 0.8 से मल्टीप्लाई करोगे तो 25 थोड़ी ना हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, AC source across pure inductor. Pure inductor मतलब ये, बेटा थोड़ा सा पेशेंटली पढ़ लो, छुट्टी छुट्टी करने से कोई फायदा नहीं है। एक जोरदार ट्रिक बताने वाला हूं जिसमें तुम्हें pure R, pure L, pure C, series L R, series L C R, सब कुछ एकदम दिमाग में सेट हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा देख लो, ब्रेक लिखने से नहीं होगा बेटा, इतना कमजोर बनोगे ना, जब तुम यहां पे 2 घंटे नहीं पढ़ सकते तो एग्जाम में 3 घंटे जाके तुम पेपर लिखोगे, तुम पेपर लिखोगे, शकल देखा आईने में, ब्रेक, ठीक है। <laughs> कितने कमजोर बच्चे हैं यार ये, पेपर का इतना कम समय बचा हुआ है, ये 3 घंटे पढ़ नहीं सकते तो 3 घंटे जाके ये पेपर क्या लिखेंगे यार, गधे हैं। अब देखो इसका इंडक्टेंस एल लिखा है मैंने। अगर बैटरी का हमने पोटेंशियल दिया है EB, E naught sine omega T, एक बैटरी एक इंस्ट्रूमेंट एक डिवाइस इंडक्टर, तो किसी भी इंडक् किसी भी इंस्टेंट पर इंडक्टर के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बैटरी के लॉन्ग पोटेंशियल डिफरेंस के बराबर होगा। बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस है E naught sine omega T, yes sir. अब मुझे बताओ इंडक्टर के पोटेंशियल डिफरेंस को क्या लिखते हो? Minus L D I by D T लिखते हो? हाँ, E naught sine omega T. यहां पे माइनस इसलिए नहीं लिखेंगे क्योंकि हमने जितना इंडक्टर में पोटेंशियल ड्रॉप होगा उतना बैटरी ने दिया है। हम माइनस तो तब लिखते हैं ना जब क्लोज लूप में चलते, तो ये पोटेंशियल का battery E minus L D I by D T, close loop में जीरो। जब इस माइनस को इधर लाएंगे तो प्लस होगा। हाँ तो माइनस आता है, लेकिन हमने लिखा है कि जितना इंडक्टर का पोटेंशियल ड्रॉप होगा 5 वोल्ट उतना बैटरी ने किसी इंस्टेंट पे सप्लाई किया है, क्योंकि बैटरी सप्लाई कर रहा है इंडक्टर में लॉस हो रहा, बैटरी जितना सप्लाई कर रहा इंडक्टर में उतना लॉस हो रहा। क्लियर है ये बात? बैटरी जितना सप्लाई कर रहा इंडक्टर में उतना लॉस हो रहा, तो बैटरी कितना दे रहा? E naught sine omega T, inductor में जा रहा L D I by D T. अब ध्यान से सुनना, एल को नीचे ले आओ, डी टी को इधर ले जाओ, तो डी आई बराबर क्या आएगा? डी आई बराबर क्या आएगा?
E naught sine omega t, ये dt यहां मल्टीप्लाई होगा बटा एल। अब दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दो, di का integration simple I, E naught बटा एल बाहर, साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन होता है minus cos omega t divided by t का मल्टीप्लायर ओमेगा नीचे आएगा। तो ये इक्वेशन बनेगा minus E naught cos omega t बटा ओमेगा एल, ये current आ गया। अब जरा ध्यान से देखना, current का इक्वेशन क्या है, minus E naught cos omega t, minus E naught cos omega t, ये current का इक्वेशन है। और ये तुमने वोल्टेज दिया था। अगर इसको मैं प्लॉट करने की कोशिश करूं, अगर इधर साइन है E naught sine omega t है, इधर तुम्हारा वोल्टेज है इंडक्टर का वोल्टेज, क्योंकि जो बैटरी का है वो इंडक्टर का है, इंडक्टर का वोल्टेज इतना है, तो current को किधर प्लॉट करूंगा वो ये बोलो। ये तो पीक वोल्टेज बटा इंडक्टिव रिएक्टेंस आएगा। देखो आई बराबर, देखो वोल्टेज बटा रेसिस्टेंस, इसको बोलेंगे हम XL, inductive reactance omega L. ये देखो इस ओमेगा एल को हम बोल देंगे एक्सएल, तो ये आएगा माइनस ई नॉट बटा XL into cos omega t. तो इसको मैं किधर प्लॉट करूं ये बताओ, इसको मैं किधर प्लॉट करूं, कॉस में कि माइनस कॉस में, बस इतना बताओ। इसको मैं कॉस में प्लॉट करूं कि माइनस कॉस में प्लॉट करूं, बताओ। नीचे प्लॉट करूंगा माइनस कॉस में, तो ये आएगा current. तो साफ साफ तुमको दिख गया कि इंडक्टर का जो current होता है वो वोल्टेज से पीछे चलता है पाई बाई टू, ये होगा। अगर इसको ढंग से अगर साइन के टर्म्स में मैं लिखना चाहूं तो ये होगा ई नॉट बटा XL sine omega t minus pi by two. Sir ये कैसे पता चला आपको? एक तो होता है फंक्शन चेंज, दूसरा होता है फेजर डायग्राम। बताओ ये कहां है? साइन ओमेगा टी में पाई बाई टू पीछे कर दूंगा तो ये आ जाएगा। हाँ तो सिंपल है, E naught by XL sine omega t से पाई बाई टू पीछे, तभी तो यहां आएंगे पाई बाई टू पीछे। और ई नॉट बाई एक्सएल को हम आई नॉट लिख सकते हैं, तो आई बराबर आई नॉट, देखो पीक वोल्टेज बटा inductive reactance I naught sine omega t minus pi by two. अब सुनो ध्यान से, अब मैं जो जो तुम्हें योगा सिखाता हूं, चलो आज योगा सीखो कि योगा, किसी का योगा का बैकलॉग तो नहीं आ रहा? किसी का योगा का बैकलॉग तो नहीं चल रहा? हाँ, किसी का योगा का बैकलॉग चल रहा है तो बताओ, आओ मैं तुम्हें योगा सिखाता हूं कैसे करते हैं योगा। करोगे मेरे साथ योगा? हाँ तुम करोगे मेरे साथ योगा? अरे यूट्यूब चल गया इसमें।
किसका बैकलॉग चल रहा है योगा करे? सबका बैकलॉग चल रहा है क्या? योगा का बैकलॉग चल रहा है, वाह। आओ तुमको योगा सिखाते हैं। सबसे पहले अपने बाएं पैर पर दाहिनी पैर ऐसे करके खड़े हो जाओ, ऐसे ही समझते हो ना, ऐसे करके खड़े हो जाओ, और वर्टिकल पोस्चर में ये दोनों हाथ को ऐसे करो। जब ये दाहिना हाथ और बायां हाथ इस तरीके से आता है तो हम कहते हैं ये प्योर रेसिस्टेंस को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्यों? क्योंकि प्योर रेसिस्टर में जिधर current होता है उधर ही वोल्टेज होता है। देखो ऐसे करेंगे तो ये प्योर रेसिस्टर को रिप्रेजेंट कर रहा, ये प्योर रेसिस्टर को रिप्रेजेंट कर रहा। किसको रिप्रेजेंट कर रहा? प्योर रेसिस्टर को, क्योंकि जिधर रेसिस्टर में current होता है उधर ही वोल्टेज होता है। ठीक है, अब सुनो, इंडक्टर में इंडक्टर का वोल्टेज आगे चलता है, मतलब जब आप इस पोस्चर में ऐसे खड़े होंगे तो ये इंडक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, इंडक्टर का वोल्टेज आगे और इंडक्टर का current पीछे। मतलब सुनो, तुम एक काम करो, current को परमानेंटली इधर मान लो, चाहे कुछ भी हो current इधर है। इंपॉर्टेंट ये नहीं होता कि current के इक्वेशन में साइन आएगा कि कॉस, इंपॉर्टेंट ये नहीं होता कि current के इक्वेशन में साइन आएगा कि कॉस, इंपॉर्टेंट ये होता है कि current एंड वोल्टेज में फेजर डिफरेंस क्या होगा, कौन आगे चल रहा है कौन पीछे चल रहा है। तो ध्यान से सुनना, मैं तुम्हें कह रहा हूं कि इधर तुम current को मान लो, ठीक है सर डन, इधर current को मान लिया, current को मान लो, current को इधर current को मान लो, <clears throat> ऐसे कर लो, ऐसे करोगे ये current मान लो, ठीक है सर, इधर current मान लिया, जिधर current उधर ही अगर वोल्टेज आ जाए तो प्योर रेसिस्टर है, हाँ या ना? जिधर current उधर ही वोल्टेज आ जाए तो ये प्योर रेसिस्टर है। प्योर रेसिस्टेंस में ही ऐसा कमाल हो सकता है कि जिधर रेसिस्टर का वोल्टेज उधर ही रेसिस्टर का current. अब मैंने current को इधर माना था, हाँ, अब इंडक्टर में जो वोल्टेज होता है वो current से परपेंडिकुलर चलता है, तो ऐसा डायग्राम तो समझ जाना ये इंडक्टर है। इंडक्टर एल का वोल्टेज आगे current पीछे, तो ये एल का वोल्टेज आगे और देखो current पीछे, तो ऐसे बोलूं तो ये इंडक्टर, इंडक्टर का वोल्टेज आगे, ये इधर वीएल, इंडक्टर का वोल्टेज आगे current पीछे, तो current इधर मान लिया, इंडक्टर का वोल्टेज आगे, कैपेसिटर का वोल्टेज पीछे, तो ये current और ये वोल्टेज, तो ये कैपेसिटर हो जाएगा, कैपेसिटिव सर्किट, प्योर कैपेसिटिव, ये हो गया तुम्हारा प्योर इंडक्टर। तो देखो तुम कैसे भी फेजर डायग्राम बनाओ, current को कहीं भी बनाओ, वोल्टेज को कहीं भी बनाओ, लेकिन जो फंडामेंटल कंसेप्ट है कि रेसिस्टर में current and voltage same phase में चलेगा, तो ऐसे ये क्या है? प्योर रेसिस्टेंस, ये क्या है? Pure inductor.
वोल्टेज इधर, इंडक्टर का वोल्टेज आगे, तो current इधर फिक्स कर दो, इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर, कैपेसिटर का वोल्टेज नीचे, एल ऊपर सी नीचे, आर इधर। सुनो मेरी बात ध्यान से सुनो, मैं क्या कह रहा हूं उसको ध्यान से सुनो। इधर inductor, capacitor, resistor, resistor, inductor, capacitor, सबका current इधर, इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर, कैपेसिटर का वोल्टेज नीचे, बस इतना याद कर लो। इंडक्टर ऊपर, कैपेसिटर नीचे, इतना याद कर लो। एल ऊपर सी नीचे, इतना याद कर लो। मेरी बात सुनो, एल ऊपर, एल ऊपर सी नीचे, एल ऊपर सी नीचे। चलो जहां भी बैठे हो, खड़े हो, कुछ भी हो, खड़े हो जाओ एक बार। बेड में, रजाई में घुस के पड़ रहे हो, सब लोग खड़े हो जाएंगे एकदम तुरंत से, सब लोग खड़े हो जाएंगे एकदम, जो जहां है सब लोग खड़े हो जाओ, जो जहां है सब लोग खड़े हो जाओ, चलो फटाफट, जो जहां है सब लोग खड़े हो जाओ, चलो तुरंत से। क्या सब लोग खड़े हो जाए? चलो अब मैं तुम्हें बोलूंगा इंस्ट्रूमेंट का नाम, तुम्हें वो बन के दिखाना है। प्योर रेसिस्टेंस, कोई भी पोस्चर चलेगा। प्योर रेसिस्टेंस में योगा ऐसे होता है। ये योगा का पहला स्टेप है। क्या है? Pure resistance, pure inductor. Inductor का वोल्टेज ऊपर, current पीछे। इंडक्टर में वोल्टेज आगे चलता है, इंडक्टर में पाई बाई टू से वोल्टेज लीड करता है, इंडक्टर में current लैग करता है। ये ठीक है, ये ये इंडक्टर। कैपेसिटर, ये ये कैपेसिटर देखो, ये क्या है? कैपेसिटर। कैपेसिटर का वोल्टेज नीचे, कैपेसिटर में वोल्टेज लैग करता है, कैपेसिटर में current लीक कर, लीड करता है। ये क्या है? ये क्या है? कैपेसिटर। चलो सब लोग कैपेसिटर बनो, चलो कैपेसिटर बनो, चलो इंडक्टर बनो, रेसिस्टर बनो, कैपेसिटर बनो, इंडक्टर बनो, रेसिस्टर बनो। हो गया, हो गया योगा का बैकलॉग खत्म। देखो ये प्योर रेसिस्टिव में जिधर current उधर वोल्टेज। प्योर इंडक्टर में वोल्टेज लीड करता है पाई बाय टू से, प्योर इंडक्टर में current लैग करता है, प्योर कैपेसिटर में current लीड करता है, वोल्टेज लैग करता है। बस ये क्या याद रखना था कि इंडक्टर ऊपर होता है, इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर होता है, बस इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर होता है, बस। समझ में आया कि नहीं आया?
समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर? अब देखो, अब देखो, अब देखो, तीनों रिवाइज हो गया अच्छे से। अब इसके बारे में बात कर लेते हैं। क्या जब current आप निकालेंगे इक्वेशन के साथ तो ये पीक current होगा पीक वोल्टेज बटा इंपीडेंस, यही था। अब देखना ध्यान से, अब देखना ध्यान से, <clears throat> यहां कर लेते हैं। एक्सएल क्या है? ओमेगा एल। ओमेगा को हम लिख सकते हैं two pi F into L, ये आएगा एक्सएल। अब ध्यान से देखो तो XL is directly proportional to frequency and XL is directly proportional to inductance. यहां पर अगर मैं एक्सएल और फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाऊं तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू फ्रीक्वेंसी ऐसा ग्राफ बनेगा। हां, अगर मैं इंडक्टर के सेल्फ इंडक्टेंस के साथ एक्सएल का ग्राफ बनाऊंगा तो भी ये ऐसा ही ग्राफ कुछ बनेगा, ऐसा ही कुछ ग्राफ बनेगा। क्लियर है ये बात समझ में आया? क्यों? क्योंकि एक्सएल होता है omega L, directly proportional to L and directly proportional to frequency. अगर मैं बात करूं डीसी के लिए, फॉर डीसी, तो डीसी की फ्रीक्वेंसी क्या होती है? जीरो, क्योंकि डीसी कांस्टेंट है ना। फ्रीक्वेंसी मतलब होता है ऑसिलेशन पर सेकंड, कितनी बार बदलेगा एक सेकंड में। लेकिन, लेकिन डीसी क्या होता है भाई? फिक्स होता है, तो इसलिए उसका फ्रीक्वेंसी जीरो, फ्रीक्वेंसी जीरो तो XL zero. For DC, for DC inductor behave as, inductor behave as, behave as open, नहीं सिंपल वायर, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस जीरो है, सिंपल वायर। देखो इंडक्टर इज लाइक बॉय, है ना, लड़कों जैसा होता है, एकदम लॉयल। उसको कांस्टेंट चीजें चाहिए, वेरिएबल उसको पसंद नहीं। जैसे मान लो फिक्स चीजें चाहिए उसको, है ना, बदलाव पसंद नहीं है, वो एक वैल्यू को पकड़ के रखता है। लेकिन कैपेसिटर को बदलाव पसंद है। जैसे देखो अगर मैं डीसी के लिए बात करूं, डीसी की फ्रीक्वेंसी फिक्स होती है, फ्रीक्वेंसी उसका हो गया, मतलब डीसी फिक्स वैल्यू, तो फ्रीक्वेंसी उसका हो गया जीरो, तो एक्सएल हो गया उसका जीरो, एक्सएल जीरो मतलब रेसिस्टेंस उसकी जीरो। वो डीसी में जीरो रेसिस्टेंस ऑफर करता है, वो कहता है पास कर जाओ ना, कांस्टेंट current पास कर जाओ। अगर तुम हाई फ्रीक्वेंसी की बात करोगे, high frequency, high frequency AC की बात करोगे, तो हाई फ्रीक्वेंसी मतलब फ्रीक्वेंसी बहुत हाई है, और फ्रीक्वेंसी बहुत हाई तो एक्सएल बहुत हाई होगा, एक्सएल हाई होगा, एक्सएल हाई होगा मतलब offer high resistance, high resistance. अगर वेरी हाई फ्रीक्वेंसी पे बात करोगे, very high frequency, high frequency, then XL behave as, मतलब inductor behave as open wire, inductor behave as open wire मतलब इंडक्टर को चेंज से नफरत है, इंडक्टर को चेंज से नफरत है।
है ना। इंडक्टर को चेंज से क्या है, नफरत है। ज्यादा चेंज होता है ना तो कहता है I don't like, मैं नहीं बहने दूँगा। बहुत हाई फ्रीक्वेंसी होगा, देखो बहुत हाई फ्रीक्वेंसी होगा तो एक्सेल फैल जाएगा, बोलेगा मैं नहीं बहने दूँगा, इतना रेजिस्टेंस ऑफर करूँगा, इतना रेजिस्टेंस ऑफर करूँगा, साला किसी ने सोची ना होगी इतना रेजिस्टेंस ऑफर करूँगा, वहाँ से current नहीं जाने दूँगा, वहाँ से current नहीं जाने दूँगा। तो जितना ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी होगा, जितना ज्यादा हाई फ्रीक्वेंसी होगा एसी का, ये फैल जाएगा, बोलेगा मैं current नहीं जाने देगा रे, ओपन वायर जैसा बिहेव करेगा। तो very high frequency inductor behave as open wire. क्यों? क्योंकि इसका इंडक्टिव रिएक्टेंस फ्रीक्वेंसी के प्रोपोर्शनल है। अगर फ्रीक्वेंसी इंफिनिटी तो रेसिस्टेंस इंफिनिटी। चमका, अरे समझ आया? ठीक है। तो इंडक्टर को चेंज से नफरत है, उसको कांस्टेंट चीजें चाहिए, तो उसको डीसी मिलेगा तो सिंपल वायर जैसा बिहेव करेगा, एसी मिलेगा तो ओपन वायर हो जाएगा, हाई फ्रीक्वेंसी इसी पे, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी पे तो नॉर्मल रेसिस्टेंस होगा। और कैपेसिटर में क्या था इसका उल्टा, कैपेसिटर में क्या था इसका उल्टा। अब हम पावर लॉस की बात करेंगे तो यहाँ पे निकाल के देख लीजिए, आपका एवरेज पावर लॉस यहाँ भी जीरो आएगा, क्यों? यहाँ भी current कॉस में तो वोल्टेज साइन में, वोल्टेज साइन में तो current कॉस में, तो एवरेज पावर यहाँ भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। इसलिए इसको हम वोटलेस इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं प्योर इंडक्टर को। प्योर इंडक्टर क्या कहते हैं? वोटलेस इंस्ट्रूमेंट भी कहते हैं। क्लियर? अब आओ हम तुम्हें पढ़ाएँ RL circuit. Series RL circuit बहुत इंपॉर्टेंट, मजा आ जाएगा देखना। आरएल सर्किट, अब आगे तुम्हें कुछ करना ही नहीं है, जो योगा का स्टेप तुमने सीखा था उसी से तुम्हारा सारा काम हो जाएगा। कैसे? अच्छे समझना। ये रेसिस्टेंस और ये इंडक्टर, अब ये एसी सोर्स, ठीक है सर, ध्यान से सुनना। अगर तुम्हारा ये वोल्टेज है ई बराबर E naught sine omega T, यहाँ पे कुछ current फ्लो करेगा आई, यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप होगा V resistance में, V inductor में, तो जो current तुम्हारा रेसिस्टर में जाएगा वही इंडक्टर में जाएगा, हाँ या ना? इतना बता दो कि सीरीज कॉम्बिनेशन में current सेम जाएगा कि नहीं? सीरीज कॉम्बिनेशन में दोनों में current सेम जाएगा कि नहीं, इतना बता दो। इन दोनों में current सेम जाएगा कि नहीं, इतना बता दो। current तो सेम ही जाएगा। तो current को हम आगे बना लेते हैं। देखो साइन कॉस इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि जो भी current होगा ना तुमको इस डायरेक्शन में मान लिया, वो sine omega T plus phi है, cos omega T plus phi ये मान लिया। और तुम्हें पता है कि जिधर current होगा रेसिस्टर का पोटेंशियल ड्रॉप उधर ही आएगा, तो जिधर current होगा रेसिस्टर का पोटेंशियल ड्रॉप उधर ही आएगा, और जिधर current होगा उससे परपेंडिकुलर आएगा वीएल, यो ये आएगा वीएल।
तो नेट पोटेंशियल ड्रॉप अगर मैं निकालूं इन दोनों के बीच में, नेट पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा? उतना ही तो वोल्टेज यहां से सप्लाई किया होगा। हाँ, तो नेट पोटेंशियल ड्रॉप कितना हुआ है, ये वीआर और वीएल में फेज डिफरेंस आ गया पाई बाई टू, तो नेट वोल्टेज इधर होगा वी नेट। अगर मैं वी नेट कैलकुलेट करूं तो बड़ा सिंपल है, ये वीआर और वीएल में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस, तो वी नेट आएगा वीआर का होल स्क्वायर प्लस वीएल का होल स्क्वायर। देखो वी नेट बराबर आएगा रूट अंडर वीआर का होल स्क्वायर प्लस वीएल का होल स्क्वायर। कैसे? प्योर रेसिस्टर बोलो किधर होता है? Pure capacitor, pure inductor, RL, क्योंकि इधर वीएल और इधर वीआर, इन दोनों का वेक्टर सम पाई बाई टू पे बीच में आएगा। अरे बेटा इधर देख और समझ इस चीज को, समझ इस चीज को। अब पूरा का पूरा एसी का सर्किट यहीं पे खत्म, अभी अभी खत्म, अभी बना के दिखाता हूं तुम्हें, अभी बना के दिखाता हूं, ध्यान से सुनना। अगर मैं बात यहां पे कर रहा हूं आरएल की, current को इधर माना तो वीआर इधर और वीएल इधर, वीआर और वीएल का सम ये आएगा नेट, तो ये आरएल सर्किट आ गया। ये क्या आ गया? ये आरएल सर्किट आ गया। सर अगर नेक्स्ट सर्किट आप ये बनाओ, सीरीज एलसी, सॉरी चल ले यार, सीरीज आरसी सर्किट, तो हमें पता है ये रेसिस्टेंस, ये कैपेसिटेंस और यहां पर एसी सोर्स। अगर मैं current को इधर मानता हूं तो दोनों सीरीज में current सेम जाएगा, रेसिस्टर के अलॉन्ग पोटेंशियल ड्रॉप current के अलॉन्ग आता है और कैपेसिटर वीसी इधर, तो इन दोनों का नेट वोल्टेज ये इधर आएगा। और अगर मैं सर्किट बनाता हूं सीरीज एलसी, तो एलसी में ये आपका एल, ये आपका सी और ये आपका एसी सोर्स। तो अगर current इधर है तो current से आगे चलता है वीएल और पीछे चलता है वीसी। अगर मैं सीरीज एलसीआर बनाऊंगा, सीरीज एलसीआर सर्किट, ये आपका एल, ये सी, ये आर। अब मुझे बताओ तीनों सीरीज में है क्या? हाँ, तीनों में सेम current जाएगा। अगर मैंने current को इधर बना लिया, अगर मैंने current को इधर बना लिया तो जिधर current बहता है उधर ही वीआर होता है, हाँ या ना? जिधर current जाता है उधर ही वीआर होता है। Current जो रेसिस्टर से फ्लो करे और रेसिस्टर के अलॉन्ग पोटेंशियल ड्रॉप दोनों सेम फेज में होते हैं। जिधर भी current होता है, इंडक्टर का रेसिस्टर का current सेम है, उससे 90 डिग्री आगे चलता है वीएल, और जिधर current होता है उससे 90 डिग्री पीछे चलता है वीसी। और यही तो मेन है चचा, इक्वेशन थोड़ी ना होता है एसी में, जो था आरएमएस एवरेज निकालने में ही था।
Pure resistor, pure capacitor, pure inductor का पूरा डेरिवेशन एक बार आना चाहिए, रटने से नहीं होता, आना चाहिए, एक बार फील आना चाहिए। और एक बार फील आ जाए तो सारा सर्किट डायग्राम ये है। पूरा बताता हूं, पूरा बताता हूं, पूरा बताता हूं। प्योर रेसिस्टर का फेजर डायग्राम, प्योर रेसिस्टर का फेजर डायग्राम। चलो सब लोग खड़े हो जाओ, जहां पे हो खड़े हो जाओ जल्दी से, नहीं करोगे प्रैक्टिस कंफ्यूज हो जाओगे। सब लोग खड़े हो गए क्या? सीधा सावधान की मुद्रा में खड़े हो जाइए सब लोग, चलिए सावधान की मुद्रा में खड़े हो जाइए सब लोग, आ जाइए, चलिए प्लीज सावधान की मुद्रा में खड़े हो जाइए सब लोग, आ जाइए। चलिए खड़े हो गए। अब सुनिए ध्यान से, कितने तरह के सर्किट हो सकते हैं? Pure resistor, pure capacitor, pure inductor, LR, RC, LC, series LCR, सात तरह के हो सकते हैं, सात तरह के हो सकते हैं। अगर मैं पूछूं प्योर रेसिस्टर तो बन के दिखाइए प्योर रेसिस्टर। प्योर रेसिस्टर में current and voltage same phase में होता है। current का इक्वेशन लिखोगे I naught cos omega t तो वोल्टेज होगा E naught cos omega t. Current लिखोगे आई आई बराबर I naught sine omega t तो वोल्टेज होगा आई बराबर I naught sine omega t. Inductor बन के दिखाओ, इंडक्टर का वोल्टेज आगे चलता है इंडक्टर के current से। कैपेसिटर बन के दिखाओ, कैपेसिटर का वोल्टेज पीछे चलता है कैपेसिटर के current से। एलआर बन के दिखाओ तो current इधर, एल इधर, सॉरी are इधर, एल इधर, एल का वोल्टेज इधर, आर का वोल्टेज इधर, एलआर नेट वोल्टेज देखो, current इधर। अगर तुमसे पूछे कि एलआर सर्किट में कौन आगे, एलआर सर्किट में कौन आगे, देखो current इधर, उधर ही वीआर, उधर ही वीएल, तो एलआर सर्किट में कौन आगे, वोल्टेज आगे। चलो आरसी बन के दिखाओ, इधर current तो इधर ही वीआर और इधर वीसी, आरसी, ये आरसी हो गया। एलसी बन के दिखाओ, एलसी में current से परपेंडिकुलर तुम्हारा होगा वीएल, आगे अरे L and C, L and C, तो जिधर तुम्हारा current है उससे 90 डिग्री आगे तुम्हारा वीएल, और जिधर तुम्हारा current है उससे 90 डिग्री पीछे वीसी। तो ये वीएल और ये वीसी इसी लाइन में बनेगा, ये वोल्टेज और ये current. बताओ सीरीज एलसीआर, तो सीरीज एलसीआर में जिधर current उधर वीआर, उससे 90 डिग्री आगे वीएल और ये वीसी। तो डिपेंड करेगा कि वीएल ज्यादा कि वीसी ज्यादा। अगर वीएल ज्यादा तो नेट वोल्टेज ऊपर खींच लेगा, अगर वीसी ज्यादा तो नेट वोल्टेज नीचे खींच लेगा।
समझ रहे हो इस बात को? समझ रहे हो इस बात को? अगर फेजर डायग्राम का फील आया तो देखो कितना आसान है। नेट वोल्टेज को हम किस कह सकते हैं? नेट current इनटू इंपीडेंस बराबर current तो उतना ही जा रहा है, I into we are को लिखेंगे I into are का होल स्क्वायर प्लस current वही जा रहा है I into XL का होल स्क्वायर। यहां पर अरे नेट वोल्टेज को current इनटू इंपीडेंस नहीं लिख सकते, वी बराबर I Z, I R का होल स्क्वायर I XL का whole square, I square I square common निकलेगा तो आई से आई कैंसिल हो जाएगा। अरे भाई आई स्क्वायर है, आई स्क्वायर है, रूट से बाहर निकलेगा तो आई, तो इंपीडेंस बराबर आ जाएगा root under R square plus XL का होल स्क्वायर। ये इंपीडेंस आ गया, खत्म। यहीं पर सवाल पूछते हैं भाई, इंपीडेंस बताइए। अब यहां पे तुमसे बोलेंगे कि मान लो कि नेट वोल्टेज इधर आ गया और current तो तीनों में सेम जा रहा है, current इधर है, तो ये हो गया तुम्हारा फेज डिफरेंस। हाँ ये हो गया फेज डिफरेंस। तो क्या यहां से तुम लिख सकते हो कॉस फाई बराबर बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेस में इधर क्या है, ये इधर है सर we are, इधर था वीएल, इन दोनों का सम आया ये नेट वोल्टेज, या इन दोनों का सम आया इधर इंपीडेंस, जिधर वीजेड है उधर इंपीडेंस होगा। देखो ना इंपीडेंस जो कैलकुलेट तुमने किया है, ध्यान से देखो, तो ये तुम्हारा आर है, ये तुम्हारा एक्सएल है, ये 90 डिग्री पर सम तुमने निकाला है जेड, यही तो है। तो कॉस फाई को क्या लिख सकते हो, कॉस फाई को लिख सकते हो base upon hypotenuse, V R by V net. V R को लिखोगे आई इंटू are और वी नेट को लिखोगे आई इंटू जेड। आई से आई कटेगा R by Z, R by Z इसी को कहते हैं कॉस फाई। कॉस फाई का दूसरा नाम है पावर फैक्टर, कॉस फाई का दूसरा नाम है बेटा पावर फैक्टर। देखो इंपीडेंस क्या होता है, इंपीडेंस बेटा नॉर्मल रेसिस्टेंस की रेसिस्टेंस को हम रेसिस्टेंस कहते हैं, लेकिन एसी सोर्स में इन दोनों का नेट रेसिस्टिव कैपेसिटी जो है ना, टोटल नेट रेसिस्टेंस, उसको कहते हैं इंपीडेंस। ये है बेटा इंपीडेंस, इस सर्किट का नेट इंपीडेंस आएगा जेड। एक बार और देखो, वही चीज सेम, कुछ भी नया नहीं है। अब भले ही नाम अलग है, क्या नाम है कि सर ये आरसी सर्किट है, देखो ये आर और ये सी, यहां पे ई बराबर मान लो हमने दिया E naught sine omega T. मान लीजिए यहां पे current I flow कर रहा है, देखना बेटा सेम डिट्टो सब चीज। मान लो current का इक्वेशन जो भी आएगा sine omega T plus sine cos omega T, कुछ भी, उस current को हमने इधर मान लिया। जो current रेसिस्टर में गया वही कैपेसिटर में गया, current जो रेसिस्टर में गया वो आई, और पोटेंशियल ड्रॉप जो रेसिस्टर में होता है वो current के फेज में होता है। पोटेंशियल जो रेसिस्टर में होगा वो current के फेज में होगा, तो वीएल आई के फेज में होगा। और यहां पे जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, इससे जो current पास कर रहा वही इससे कर रहा, इस current से पीछे होगा वीसी, तो ये आ गया बेटा तुम्हारा वीसी। ये समझा आया कि नहीं आया?
क्या ये चीज समझ में आया बेटा? फिर वही स्टेप जो आपने यहां किया है, डिट्टो सेम। देखो कैसे, अब ये वीसी और वीआर में कितने का फेज डिफरेंस है? पाई बाई टू का। इन दोनों का वेक्टर सम क्या बीच में आएगा? हाँ, वी नेट क्या होगा बोलो? रूट अंडर वीआर का होल स्क्वायर प्लस वीसी का होल स्क्वायर। इस वी नेट को हम लिख सकते हैं आई इंटू जेड बराबर रूट अंडर वीआर को आई आर का होल स्क्वायर और वीसी को आई इंटू एक्सी का होल। अरे V potential drop I into resistance, capacitor की रेजिस्टेंस होती है एक्सी, यहां से I square I square common निकलेगा, आई से कटेगा तो जेड बराबर आ गया देखो root under R square plus XC का होल स्क्वायर। इसमें कौन आगे चल रहा है? current आगे चल रहा है, देखो नेट वोल्टेज पीछे चल रहा है। अगर ये current एंड वोल्टेज में फेज डिफरेंस फाई लिखूं तो ईमानदारी से बताओ कॉस फाई क्या होगा? Base upon hypotenuse, V R by V net. V R को क्या लिखेंगे? आई इंटू आर, और वी नेट को क्या लिखेंगे? आई इंटू जेड। आई से आई कटेगा, आर बाई जेड, ये आ गया। तुमने फेज डिफरेंस भी निकाल लिया कि नेट current एंड वोल्टेज में क्या फेज डिफरेंस होगा। इसमें आगे कौन चल रहा है बताओ? वोल्टेज चल रहा है। तो जो नेट वोल्टेज है ना वो बैटरी का वोल्टेज, मतलब इस लाइन में तुम्हारा साइन आ जाएगा, E naught sine omega T इधर हो जाएगा। तो इससे आगे चल रहा तुम्हारा current, तो current होगा आई बराबर I naught sine omega T plus phi. अरे देखो ना, ये वोल्टेज जो बैटरी का वोल्टेज दिया है वही तो इन दोनों में मिला के ड्रॉप हुआ है, तो इन दोनों में मिला के ड्रॉप हुआ है वो ये, और वही तो बैटरी सप्लाई कर रहा है। तो इधर हो जाएगा तुम्हारा E naught sine omega T, और इससे फाई आगे चल रहा तुम्हारा current. पीछे वाले में देखोगे तो नेट वोल्टेज तुम्हारा इधर जो भी है तुम्हारा E naught sine omega T net voltage, और current इधर जा रहा है, मतलब current तुमसे फाइव फेज एंगल पीछे चल रहा है। देखो current जो है वो नेट वोल्टेज से फाइव पीछे चल रहा है, क्योंकि इंडक्टर का वोल्टेज आगे होता है और रेसिस्टर का है तो नेट वोल्टेज ऊपर जाएगा, कैपेसिटर का वोल्टेज नीचे होता है तो नेट वोल्टेज को पकड़ के नीचे लाएगा। तो आरसी सर्किट में कौन लीड करता है? current. क्लियर है क्या यह बात आपको समझ में आया? नेक्स्ट देखो एलसी सर्किट कितना आसान है। देखो मान लो ये बैटरी का हमने पोटेंशियल दिया E naught sine omega T, क्या पोटेंशियल दिया? E naught sine omega T. बेटा जो current यहां पर इस इंडक्टर से जाएगा वही कैपेसिटर से जाएगा, बात तो सही है, जो इंडक्टर से जाएगा वही कैपेसिटर से जाएगा। अगर इंडक्टर current को इधर मान लिया, इंडक्टर current को इधर मान लिया, तो इंडक्टर का वोल्टेज ये एंड कैपेसिटर का वोल्टेज ये, इंडक्टर एंड कैपेसिटर के वोल्टेज में कितने का फेज डिफरेंस है? इंडक्टर एंड कैपेसिटर के वोल्टेज में कितने का फेज डिफरेंस है बताओ? इंडक्टर एंड कैपेसिटर के वोल्टेज में कितने का फेज डिफरेंस है?
ये आधे लोग ना ब्रेक ब्रेक लिख के इतना थक जाते हैं बेटा, थोड़ा ब्रेक ब्रेक लिखने में जो थक जाते हो ना, पढ़ने में ध्यान दो, बोर्ड में डेढ़ नंबर ज्यादा आएगा, है ना, डेढ़ नंबर ज्यादा आएगा। कितने का फेज डिफरेंस है? वेरी गुड, वेरी गुड बेटा। अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं या घटाऊं तो इस बात पे डिपेंड करेगा कि नेट वोल्टेज किधर जाता है, कि ज्यादा बड़ा कौन है। अगर तुम्हारा वीएल ज्यादा है वीसी से तो नेट वोल्टेज बेटा ऊपर आएगा, वीएल माइनस वीसी, ये आएगा इधर current, है ना बेटा। अगर वीएल ज्यादा है, मान लो वीएल 10 है और वीसी है तुम्हारा 5, तो 5 वोल्ट ऊपर नहीं बचेगा। हाँ, अगर तुम्हारा वीसी ज्यादा है वीएल से तो नेट वोल्टेज ये हो जाएगा वीसी माइनस वीएल, और ये हो जाएगा तुम्हारा current, ये आएगा नेट वोल्टेज वी नेट ये आएगा। अब वी नेट का इक्वेशन देखना, VL minus VC. V net को क्या लिख सकते हो sir? Voltage I into Z. अगर टोटल सर्किट का current I मान लिया और यहां से यहां का पोटेंशियल वी है, तो वोल्टेज बराबर current into net impedance Z. V, VL को क्या लिखेंगे? I into XL. VC को क्या लिखेंगे? I into XC. Current current common निकले कट जाएगा, इंपीडेंस आएगा बेटा एक्सएल माइनस एक्सी। ये इतना रेसिस्टेंस आता है। इसमें लगे हाथ एक सवाल करोगे, मान लो कि एक इंडक्टर है जिसकी इंडक्टिव रिएक्टेंस है 3 ओम और एक तुम्हारा कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटिव रिएक्टेंस है 4 ओम, और उसको मैंने एक बैटरी से जोड़ दिया, इसका जेड बताओ कितना होगा। आराम से सोच समझ के सॉल्व करना। जेड का मतलब होता है नेट इंपीडेंस, पूरे का इंडक्टर का एक्सएल और एक्सी जोड़ के कितना होगा नेट इंपीडेंस। फटाफट करके दिखाओ, इंपीडेंस बताओ कितना होगा। हाँ, तो नैतिक सरकार कह रहे हैं 5, वहीं लायन गेमिंग कह रहे हैं 1। अब इन दोनों में से कौन सही कौन गलत ये कौन डिसाइड करेगा? अनिल जी कह रहे हैं 1, अनिल जी कह रहे हैं 1, और बाकी सभी जनता कहते हुए 1, इसीलिए 1 तुम्हारा सही जवाब, क्योंकि जेड यहां पे होता है XL minus XC, XL minus XC, XL बोल 3, एक्सी बोल 4, तो वो डिपेंड करता है कि एक्सएल माइनस एक्सी होगा कि एक्सी माइनस एक्सएल होगा। अगर जो ज्यादा है उसमें से घटाओ, देखो ना यहां पे देखो क्या है, वीसी माइनस वीएल घटाया है, जो ज्यादा है वो घटा लो, तो 1 ओम आएगा, क्योंकि रेसिस्टेंस निगेटिव में नहीं होता ना बेटा, इसलिए माइनस नहीं लिखेंगे, रेसिस्टेंस निगेटिव में नहीं होता। अरे अरे अरे, हम बात को समझो, क्रोनोलॉजी समझिए बेटा, क्रोनोलॉजी समझिए बेटा।
रेसिस्टेंस निगेटिव में होता ही नहीं तो माइनस माइनस कैसे लिख सकते हो? रेसिस्टेंस निगेटिव में होता ही नहीं तो माइनस कैसे लिख सकते हो भाई? माइनस कैसे लिख सकते हो? रेसिस्टेंस निगेटिव में नहीं होता, तो जो बढ़ा उसमें से घटा दीजिए, जो बढ़ा उसमें से घटा दीजिए। समझ में आया? बोर्ड में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन वो क्या है? Series LCR circuit. Series LCR circuit कैसा होता है सीरीज एलसीआर सर्किट? देखिए ध्यान से, यहां पर एक हमने लगाया एल, उसके बाद लगाया ये सी, उसके बाद लगाया ये आर, और उसको मैंने एक एसी सोर्स से जोड़ दिया। ये बेटा है आपका एक्सएल, ये आपका एक्सी, ये आपका आर, ये ई बराबर E naught sine omega T. Clear? XL, XC और आर, और ईएमएफ है E naught sine omega T. अब इसका कोई इक्वेशन नहीं लिखना, बोर्ड में आता है कि current का इक्वेशन लिखना है, तो इसको डेरिवेशन आप फेजर डायग्राम से ही करेंगे। इसका डेरिवेशन किससे करेंगे? आप फेजर डायग्राम से ही करेंगे। ठीक है, कैसे? तो देखिए ध्यान से, एक बात बताइए, अगर बैटरी का वोल्टेज आपने लिखा है E बराबर E naught sine omega T, और मान लो current कुछ I flow कर रहा, तो क्या तुम कह सकते हो कि नेट current जितना इंडक्टर से बह रहा उतना ही कैपेसिटर से बह रहा, उतना ही रेसिस्टेंस से बह रहा? इसको लिखने में कोई बुराई है क्या? जितना current इंडक्टर से है उतना ही current कैपेसिटर से है, उतना ही current इंडक्टर से है, इसको लिखने में कोई बुराई है क्या? अरे यार बहुत कमजोर बच्चे हैं यार, पढ़ाई में डूब जाने पर भूख कैसे लग सकता है तुम्हें? एक बार पढ़ने में मजा आने लगे और अगर तुम्हें भूख लग रहा है तो समझो कि मुश्किल है बेटा। साइड में कुछ करते हो कि नहीं? अच्छा साइड में तुम पढ़ाई करते होगे, ओके ओके, पढ़ाई पढ़ाई करना तुम्हारा साइड वाला काम है, बाकी तो चल ही रहा होगा। पढ़ाई करना साइड वाला काम है, साइड में सर पढ़ाई कर लेते हैं, बाकी मेन काम थोड़ी नहीं है। कमजोर, लाचार, बेबस, भूखे, भिखारी। सर ज्यादा बेइज्जती कर दिया। अरे तुम बातें से कर तो रोने लगे, रो रहे हो। चलो 9 बजे ब्रेक दे दूंगा, उसके बाद 45 मिनट में खत्म कर दूंगा पूरा। चल देखिए यहां बढ़ इधर। तो भाई जितना current सर्किट में बह रहा है उतना ही इंडक्टर में, उतना ही कैपेसिटर में, उतना ही रेजिस्टर में, तो ये नेट current हो गया, ये नेट current हो गया, ठीक है। जिधर current गया है रेसिस्टर में, ये जो current गया वही है रेसिस्टर में भी current. रेसिस्टर का वोल्टेज ड्रॉप रेसिस्टर के current के साथ फेज में होता है, मतलब रेसिस्टर के अलॉन्ग जो पोटेंशियल ड्रॉप होगा वो रेसिस्टर के current के फेज में होगा। जो रेसिस्टर का current वही इंडक्टर का current, तो इंडक्टर का वोल्टेज इधर होगा, और जो रेसिस्टर का current वही कैपेसिटर में भी current, तो कैपेसिटर का वोल्टेज इधर होगा। क्या ये बात तुमको चमका? ये बात तुमको चमका कि नहीं चमका, ये बता दो, ये बता दो, ये वाली बात तुमको फील आई कि नहीं आई? अच्छे से, एकदम अच्छे से फील आई कि नहीं? ये रेजिस्टेंस ये होता है, रेजिस्टेंस ये होता है, इंडक्टर ये होता है, कैपेसिटर ये होता है, रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर, बोलो रेसिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर। हाँ सर ये बात तो चमका, यही तो चमका। अरे ये चमका तो 50% एसी आ गया तुम्हें, 50% एसी आ गया तुम्हें। रेसिस्टर, कैपेसिटर, इंडक्टर, 50% एसी आ गया। कैसे? अरे भाई यही तो सवाल पूछा है cbse बोर्ड के 10 साल में, बिहार बोर्ड के, युगांडा बोर्ड के, नेपाल बोर्ड के 10 साल में सवाल पूछोगे तो एक नंबर में तो यही पूछ लेते हैं, रेजिस्टर में कौन है, कैपेसिटर में कौन पीछे, इंडक्टर में कौन आगे, एलआर में कौन आगे, एलसी में कौन आगे, सीसी में कौन पीछे, Nc में कौन आगे, टीटी में कौन पीछे, ठीक। ये तुम्हारा एल, सी और ये आर। तो रेजिस्टर का वोल्टेज, इंडक्टर का वोल्टेज एंड कैपेसिटर का वोल्टेज, समझ आया? हाँ। अब तुम्हें यह डिसाइड करना पड़ेगा कि ये जो सर्किट हो कैसा है। अगर तुम सर्किट को बोलते हो कि इंडक्टिव सर्किट है, कैसे डिसाइड होगा इंडक्टिव सर्किट? सीरीज एलसीआर तीन तरह का सर्किट होता है, एक इंडक्टिव, एक रेसिस्टिव, एक कैपेसिटिव। एक रेसिस्टिव, एक इंडक्टिव, एक कैपेसिटिव, तीन तरह का सर्किट होता है। अगर मैं इंडक्टिव बोल रहा हूं इसका मतलब वीएल की वैल्यू ज्यादा होगी वीसी से। अगर बेटा वीएल ज्यादा है वीसी से तो नेट वोल्टेज ऊपर बचेगा तुम्हारा वीएल माइनस वीसी, इधर बचेगा तुम्हारा वीआर, और जिधर वीआर है उधर ही तुम्हारा current. ओके सर, अब वीएल वीसी और वीआर में कितने का फेज डिफरेंस है? खटाखट कमेंट करके बताओ। VL minus VC, VL माइनस वीसी और वीआर में कितने का फेज डिफरेंस है? तो बेटा वीएल माइनस वीसी और वीआर में फेज डिफरेंस है पाई बाई टू का, मानते हो कि नहीं? हाँ। तो इन दोनों का वेक्टर सम करोगे तो नेट वोल्टेज इधर आएगा, अच्छे से लिख लेता हूं, नेट वोल्टेज इधर आएगा root under VL minus VC का होल स्क्वायर प्लस वीआर का होल स्क्वायर, ये आएगा नेट वोल्टेज, ये आएगा आपका नेट वोल्टेज। और इस तरफ तो आपका वीआर है ही, ठीक है, इधर ही आपका current है। अब अगर मैं फेज डिफरेंस आपसे पूछूं, दो चीजें हमें निकालना है। नेट वोल्टेज को लिख सकते हैं हम I into Z, I into Z बराबर I into XL, I into VC, I into XL minus I into XC, I into XC का whole square plus I into R का होल स्क्वायर। क्या क्लियर है ये बात? क्लियर है ये बात? आई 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 कॉमन निकालोगे तो आई कट जाएगा, तो जेड बराबर आएगा रूट अंडर, जेड बराबर आएगा root under XL minus XC का होल स्क्वायर प्लस आर का होल स्क्वायर। ये आएगा आपका इंपिडेंस, ये आएगा आपका इंपिडेंस, ये आपका आएगा इंपिडेंस। क्लियर है? अब लॉजिकली समझोगे तो बहुत सिंपल चीजें हैं। कॉस फाई की वैल्यू क्या आएगी? कॉस फाई की वैल्यू आएगी base upon hypotenuse, V R by V. V R को लिखोगे I R और इसको लिखोगे I Z, R by Z, ये कॉस फाई। तो कॉस फाई तो हर जगह आर बाई जेड ही आता है, जेड तुम्हारा नेट इंपिडेंस है, नेट इंपिडेंस यहां पे ये है। अब बेटा, अब बेटा एक बात बताओ कि अगर वीसी ज्यादा होता तो क्या फर्क पड़ता? कहीं क्या फर्क पड़ता? कुछ भी नहीं। बस ये फर्क पड़ता कि यहां पे जो फाई नेट वोल्टेज ऊपर है वो नीचे आ जाता, अगर वीसी ज्यादा होता तो। मैं डायग्राम बना के दिखा देता हूं। अगर वीसी ज्यादा है तुम्हारा वीएल से तो इसको बोलेंगे कैपेसिटिव एलसीआर। क्या बोलेंगे? Capacitive LCR. के प्लॉट कर सकते हैं? हाँ, ये वीसी माइनस वीएल इधर बनेगा, ये बन जाएगा आपका वीआर पाई बाई टू डिग्री पर, और जिधर वीआर है उधर ही आपका current होगा, तो नेट वोल्टेज यहां बन जाएगा। ये आप ड्रॉ कर लेंगे, सब कुछ वही रहेगा। इंपिडेंस भी लिख देता हूं, इंपिडेंस होगा root under XC minus XL का होल स्क्वायर प्लस आर का होल स्क्वायर, ये आएगा, ये आएगा इंपिडेंस। नेट वोल्टेज यहां आएगा, तो इसमें कैपेसिटिव में नेट वोल्टेज क्या होगा? लैग करेगा, और इंडक्टिव में नेट वोल्टेज क्या है? लीड कर रहा है। देखो नेट वोल्टेज क्या कर रहा है? लीड कर रहा है। क्लियर है?
क्लियर है? क्लियर है? च्यवनप्राश देख इधर, ध्यान से देख। नेक्स्ट है रेजोनेंस कंडीशन। चल मैं ब्रेक दे देता हूं अप टू नाइन एम, फिर मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा रेजोनेंस कंडीशन और बहुत सारे सवाल कराऊंगा। देख बोर्ड पे बेस्ट बहुत सारे सवाल करूंगा, ये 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 सारे सवाल करूंगा। देख ये ये, फिर एक जोरदार टेबल भी बना के दूंगा जिसमें सब कुछ लिखा हुआ, सारे सर्किट का एक साथ। फिर मैं रेजोनेंस कंडीशन बताऊंगा, रेजोनेंस तो पहले ही बता दूंगा, ठीक है। चल ब्रेक दे देता हूं अप टू नाइन पीएम, दस मिनट का ब्रेक दे रहा हूं, ठीक है, अप टू नाइन पीएम। फटाफट दस मिनट में मुंह हाथ मुंह पे पानी मार, गंदे से शकल को धो और फटाफट कुछ खा पी के आ जा जल्दी, ठीक है। लिख देता हूं ब्रेक, ठीक है भाई, ठीक है। उसके बाद मैक्सिमम एक घंटा रेजोनेंस कंडीशन पर आऊंगा, क्वालिटी फैक्टर बताऊंगा और ट्रांसफार्मर बताऊंगा, ठीक है, ठीक, चलो, और ट्रांसफार्मर बताऊंगा, ठीक है भाई। चलो।
हेलो हेलो हेलो, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल। तुमने बुलाया हम चले आए, तुमने बुलाया हम चले आए, आ जाओ। क्या खाया, क्या क्या खा लिया इतने दिन बताओ? हाँ बताओ क्या खाया? देखो इधर, तो दो तरह के सर्किट होते हैं, pure inductive, pure capacitive and resonance condition. Resonance condition, resonance condition क्या होता है? रेजोनेंस कंडीशन क्या होता है? क्या खाए? धक्के खाए हैं। वो तो बेटा तुम जीवन भर खाना है, जैसी तुम्हारी शकल है ना, जितनी बुद्धि दी है भगवान ने, वो तो तुम्हें जीवन भर खाना है, उसके लिए तैयार रहो एकदम, समझ रहे हो? धक्के तो खाना है तुम्हें। ये कह रहा पास्ता, <laughs> शकल तुम्हारा बसिया भात खाने की नहीं है, पास्ता खाएगा। हम्म, आओ, घर वाले तुमको चार दिन का बचा हुआ भात देते होंगे और कह रहा है पास्ता खाए। हैं? देखो इधर ध्यान से, एकदम ध्यान लगा के इधर, ऊपर वीएल नीचे वीसी। अगर किसी तरीके से ऐसा कंडीशन अचीव हो जाए कि ये वीएल और वीसी बराबर हो जाए, इसी को कहते हैं रेजोनेंस कंडीशन। If VL बराबर वीसी, सर अगर ऐसा होगा कि वीएल बराबर, ये सॉरी वीआर है ये, अगर वीएल बराबर वीसी हो जाएगा तो ये ऊपर और ये नीचे है, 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 रुक रुक रुक, अरे ये परमानेंट कैसे जाता है? आ, अच्छा आ गया। अगर ऐसा हो, ये तुम्हारा वीआर है। रेजोनेंट कंडीशन का मतलब होता है वीएल बराबर वीसी, तो ऊपर वीएल और नीचे वीसी की वैल्यू बराबर और फेज डिफरेंस पाई बाई टू का, तो ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देगा, एक दूसरे को ये दोनों खत्म कर देगा। तो सर ये दोनों एक दूसरे को खत्म कर देगा अगर, तो नेट फेजर डायग्राम तो ऐसा बचेगा, इधर आई और इधर ही नेट वोल्टेज जो कि वीआर के बराबर होगा बस। हाँ, क्योंकि ये तो नेट जीरो हो गया। ओ भाई साहब, तो इंपिडेंस तो सिर्फ आर के बराबर बचेगा। हाँ, इंपिडेंस आर के बराबर इसलिए बचेगा क्योंकि अगर वीएल बराबर वीसी है तो वीएल को लिख सकते हैं हम आई एक्सएल और वीसी को लिख सकते हैं हम आई एक्ससी। आई से आई कटेगा, एक्सएल बराबर एक्ससी। अगर एक्सएल बराबर एक्ससी हो गया तो इंपिडेंस जेड मिनिमम बराबर क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। मतलब रेजोनेंस में अगर वीएल बराबर वीसी है मतलब एक्सएल बराबर एक्ससी होगा, और अगर बेटा एक्सएल बराबर एक्ससी हो जाए तो नेट इंपिडेंस यहां का जीरो, तो जेड मिनिमम बराबर क्या आ जाएगा, आर। इसको हम कहेंगे pure resistive circuit, pure resistive circuit, pure resistive circuit. यहां पर नेट वोल्टेज एंड current के बीच में फेज डिफरेंस क्या हो जाएगा, जीरो का। तो यहां पे कॉस फाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। कॉस फाई, क्योंकि फाई जीरो तो कॉस फाई वन, तो हम कहेंगे पावर फैक्टर यहां पे क्या आ जाएगा, मैक्सिमम। पावर फैक्टर क्या हो जाएगा, मैक्सिमम। अगर बेटा मैं ग्राफ बनाऊं जेड वर्सेस फ्रीक्वेंसी का, तो इतना समझने का टाइम नहीं, नहीं तो मैं बहुत प्यार से आपको समझाता।
जेड का फॉर्मूला होता है बेटा R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर एंड रूट। आप जानते हो एक्सएल और एक्सी दोनों फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। तो जब फ्रीक्वेंसी को तुम जीरो रखोगे, फ्रीक्वेंसी जीरो रखने पर एक्सी इनफाइनाइट हो जाता है, एक्सएल जीरो हो जाता है, एक्सी इनफाइनाइट, तो जेड तुम्हारा इनफाइनाइट आता है। जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे तो इंपिडेंस घटता है, और वो फ्रीक्वेंसी जहां पे रेजोनेंस कंडीशन अचीव होता है वहां पे जेड मिनिमम होता है बेटा आर के बराबर। फिर फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर इस तरीके से इंपिडेंस बढ़ जाता है। जैसे आपने यहां पर देखा, आपने यहां पर देखा कि आपका, ध्यान से देखिए, एक्सएल बराबर एक्सी आया है रेजोनेंस कंडीशन। तो रेजोनेंस कंडीशन पे एट रेजोनेंस, ध्यान से देखिएगा, एट रेजोनेंस, एट रेजोनेंस जब एक्सएल बराबर एक्सी है, एक्सएल की वैल्यू होता कितना है, ओमेगा एल, एक्सी की वैल्यू क्या होता है, one upon omega C. Omega इधर चला जाएगा, omega square is equal to one upon L C, तो ओमेगा आ जाएगा one upon root L C. Omega की वैल्यू को हम टू पाई एफ लिखेंगे, तो यहां से ये आएगा resonance frequency one upon two pi root under L C. इसको कहते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। इसी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे रेजोनेंस कंडीशन अचीव होता है जहां पर जेड तुम्हारा एकदम मिनिमम होता है। जेड सर्किट का इंपिडेंस क्या होता है, मिनिमम होता है। इस फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी रखते हैं बेटा, इस फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी रखते हैं तो सर्किट होता है कैपेसिटिव, क्योंकि यहां पर फ्रीक्वेंसी कम तो एक्सी ज्यादा, तो ये कैपेसिटिव सर्किट होता है, कैपेसिटिव सर्किट होता है। और जब फ्रीक्वेंसी हाई रखोगे तो याद करो फ्रीक्वेंसी हाई रखने पर एक्सएल ज्यादा होता है, तो ये आता है आपका इंडक्टिव सर्किट। ये कैसा सर्किट आता है चचा, इंडक्टिव सर्किट। याद करिए, याद करिए, ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिए। ये वाला पार्ट आपका है, ये वाला पार्ट आपका है कैपेसिटिव एलसीआर और ये आपका इंडक्टिव एलसीआर। ये क्या है, इंडक्टिव एलसीआर। यहां पे जहां पर फ्रीक्वेंसी एफ नॉट होता है वहां पे रेजोनेंस कंडीशन आता है, जहां पे इंपिडेंस क्या होता है, मिनिमम, सबसे कम इंपिडेंस होता है रेजोनेंस कंडीशन पे। मतलब फ्रीक्वेंसी अगर एफ नॉट के बराबर है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी के बराबर है, तो रेजोनेंस कंडीशन आएगा। उस फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पे सर्किट कैपेसिटिव एलसीआर होता है, उस फ्रीक्वेंसी से ज्यादा फ्रीक्वेंसी पे सर्किट इंडक्टिव एलसीआर होता है। अब बेटा मान लो मैं फ्रीक्वेंसी को जीरो से इंक्रीज करता हूं, मतलब फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करता हूं, तो फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करने पर इंपिडेंस पहले घटता है, मिनिमम होता है, फिर फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने पर इंपिडेंस बढ़ता है। इंपिडेंस का नेचर अगर आप समझने की कोशिश करेंगे, इंपिडेंस का नेचर अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर इंपिडेंस पहले घटता है, फिर फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर इंपिडेंस क्या होता है, बढ़ता है। एक बात बताओ बेटा, इंपिडेंस मतलब रेसिस्टेंस, रेसिस्टेंस घट रहा है तो current बढ़ेगा, रेजिस्टेंस घट रहा है तो current बढ़ेगा, रेजिस्टेंस मिनिमम तो current मैक्सिमम।
रेसिस्टेंस मिनिमम तो current मैक्सिमम, रेसिस्टेंस बढ़ रहा है तो current घटेगा। अगर मैं current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाऊं तो कैसा बनेगा? Current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ बनाऊंगा तो कैसा बनेगा ये बताओ। हेलो हेलो, इधर देखिए प्लीज। बेटा, सब कुछ अच्छे से पढ़ने में समझने में समय लगता है, मैं फॉर्मूला लिख के तो नहीं जा रहा हूं ना, बता रहा हूं अच्छे से। तो देख यहां पर जैसे जैसे तुम्हारा फ्रीक्वेंसी बढ़ रहा है इंपिडेंस घटा, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे इंपिडेंस मिनिमम हुआ, जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा हूं इंपिडेंस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो अब मुझे एक बात बताओ, current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ कैसा बनेगा? जस्ट इसका अपोजिट, जस्ट इसका अपोजिट। क्यों? देखो मैं फिर से बनाता हूं। मान ले ये इंपिडेंस वर्सेस फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पे इंपिडेंस घटा, मिनिमम हुआ, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी पे फिर इंपिडेंस तुम्हारा बढ़ गया, ऐसा ग्राफ बनता है कुछ। तो current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ जब आप बनाएंगे, जब रेसिस्टेंस सर्किट का मैक्सिमम, रेसिस्टेंस सर्किट का मैक्सिमम, उस समय current मिनिमम, current मिनिमम। जैसे जैसे रेजिस्टेंस घटेगा current बढ़ेगा, रेजिस्टेंस घटेगा current बढ़ेगा। जब रेसिस्टेंस मिनिमम होगा current पीक पर होगा, जब रेसिस्ट, जब तुम्हारा इंपिडेंस बढ़ रहा है तो current घटेगा। कुछ इस तरीके का ग्राफ बनता है, इस तरीके का ग्राफ बनता है। यह है तुम्हारा current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ, यह है तुम्हारा current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ। तुमने कभी वो सुना है रेडियो? रेडियो सुना है? ऐसा वाला रेडियो होता है जिसमें ऐसे ऐसे यहां पे स्पीकर लगे होते हैं और दो ऐसा गोला लगा होता है, एक गोला ऑन ऑफ करके वॉल्यूम के लिए होता है और एक स्टेशन चेंज करने के लिए होता है। जैसे जैसे इसको घुमाते हो, जैसे जैसे इसको घुमाते हो तो ये वाला कांटा आगे पीछे करता है। ये सुना है क्या रेडियो? ऐसा देखा है? जैसे मान लो तुम रेडियो मिर्ची सुन रहे हो 98.3 हर्ट्ज पर, गाना आ रहा है परदेसी परदेसी जाना नहीं मुझे छोड़ के वादा निभाना, है सुना है? अब मान लो ये गाना तुमको नहीं सुनना, मान लो ये गाना तुमको नहीं सुनना, मान लो ये गाना तुमको नहीं सुनना, तुमने तुम्हें सुनना है 93.5 रेडियो, क्या होता है ये 93.5 हर्ट्ज रेड एफएम। तो तुम क्या करते हो, इसको ऐसे घुमाते हो, जैसे जैसे इसको घुमाते हो तो ये वाला जो लाइन है ये आगे पीछे करता है, और ये जब 93.5 हर्ट्ज पे आता है तो अचानक से तुमको गाना सुनाई देता है जो रेड एफएम पे बज रहा होता है, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके, गुना भाग करके। हैं? अब मान लो तुमको ये नहीं सुना, विविध भारती सुनना है, तो क्या करते थे सर, इसको घुमाते थे और ये आगे पीछे चलता था। तो एक्चुअल में, एक्चुअल में इसके अंदर लगा होता है सीरीज एलसीआर सर्किट। इस रेडियो के अंदर, रेडियो के अंदर लगा होता है सीरीज एलसीआर सर्किट। क्या लगा होता है? Series LCR circuit. समझ आया? अब मान लो ये कैसे काम करता है सर, तो सुनो, जैसे तुम इसको घुमाते हो ना बेटा, तो उसके अंदर ये जो एल और सी की वैल्यू है उसको ये ज्यादा और कम करता है। और किसी भी सीरीज एलसीआर का रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी होता है F naught is equal to one upon two pi root L C. तो एल की वैल्यू और सी की वैल्यू वो इस तरीके से मैनिपुलेट करता है, अंदर में चेंज करता है कि एल और सी की वैल्यू यहां पे चेंज होके इतना आता है कि ये 93.5 हर्ट्ज जब आएगा तो सीरीज एलसीआर जो तुम्हारा है, जो रेडियो में लगा है, उसकी फ्रीक्वेंसी रेजोनेंस कंडीशन पे इतनी आ जाएगी। अब इन्वायरमेंट में तो सारे गाने बज रहे हैं, परदेसी परदेसी जाना नहीं हमें छोड़ के, वादा निभाना यूं ही पास रहना, ऐसा गाना बज रहा है। तो ये ninety three point, uh, ninety eight point three hertz का बज रहा है, ये रेड एफएम का बज रहा है, ऐसे बहुत सारे गाने बज रहे होंगे, है ना, बहुत सारे गाने होंगे, बहुत सारे। जैसे अभी, अभी अगर तुम सोचो तो सारे फ्रीक्वेंसी का सिग्नल यहां पे आ रहा है, लेकिन मेरे रेडियो में कौन सा गाना बजेगा? मेरे रेडियो में कौन सा गाना बजेगा? मेरे रेडियो में वो गाना बजेगा जिस फ्रीक्वेंसी पे मेरे रेडियो का एलसीआर का रेजोनेंस कंडीशन सेट होगा। अगर मान लो एल और सी की वैल्यू पुट करके इतना आ रहा और एल और सी की वैल्यू पुट करके मैं इसको चेंज कर दूं, ऐसे घुमा घुमा के चेंज कर दूं, अगर ये 98.3 आएगा, 98.3 हट जाएगा, तो मेरा ये बजने लगेगा। तो यही होता है कि सिग्नल में अलग-अलग फ्रीक्वेंसी का साउंड आ रहा है। अब रेजोनेंस कंडीशन पे जो फ्रीक्वेंसी सेट होगा उस फ्रीक्वेंसी के साउंड के लिए ये पीक मैक्सिमम current प्रोड्यूस करेगा, मतलब सीरीज एलसीआर का मैक्सिमम current उसी फ्रीक्वेंसी का बहेगा, तो वो गाना हमारे रेडियो में बजने लगेगा। मान लो, मान लो, मान लो कि तुम एक रेडियो खरीद के लाए और तुम्हारे रेडियो का current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ ये है, ये देख, ऐसा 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 है current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ, देखना ऐसा ऐसा है। और मेरा रेडियो है, मेरे रेडियो का current वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ ऐसा है।
तो कौन सा रेडियो ज्यादा अच्छा है? यह है रामलाल रेडियोस, रामलाल का रेडियो तुम्हारा, और यह है मेरा एमआर का रेडियो। किसका रेडियो अच्छा है ये देख के कैसे पता चलेगा? क्या current वर्सेस फ्रीक्वेंसी के ग्राफ को देख के पता चल जाता है किसका रेडियो अच्छा है? हाँ, किसका रेडियो अच्छा है बताओ देख के। ये कैसे पता चलता है? यहां पे अच्छा खराब कैसे पता चलता है? पता चलता है, ये देख के पता चलता है, ये देख के पता चलता है। कह भोजपुरी गाना बज रहा है मेरे रेडियो में। हाँ, अब तुम्हारे रेडियो में क्या हुआ कि तुम रेडियो लगाए, अब तुम बैठे हो नेपाल बॉर्डर पे और बिहार के किसी छोटे से गांव में बैठे हो, नेपाल बॉर्डर पे तुमने रेडियो बजाया। अब तुम्हारा रेडियो का क्वालिटी इतना खराब है, चाइनीज रेडियो खरीद के लाया तू, उसमें बज रहा है हम परदेसी गाना नहीं मुझे काका नहीं परदेसी मतलब क्या करते साहब साथ नाम ओ वाले ला की को ना चीज को लगा बोले कर दो ना ले लो मैंने आ मतलब ना हां लगा लो जब लिपस्टिक लगा ले लो को लिया मैंने कि नहीं कोने करा का जाना मजा सोने बोले कि नहीं ना आयो को आम केम छोने नहीं कोने का ना जो गाने कोनो को जी कोने का मैं छोने ना ला ओ ला वाले ले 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 क्या करते साथ नाम ना ला परदेसी बाप लड़ ये क्या था? ये तुम्हारे रेडियो में एक साथ चार पांच स्टेशन बज रहा है। क्या बात कर रहे हो सर? हां, कभी तुमने यह महसूस किया है कि बहुत घटिया खराब कंपनी का सस्ता रेडियो जो होता है वो एक साथ चार पांच स्टेशन पकड़ लेता है? वो क्यों पकड़ता है? क्योंकि उसकी क्वालिटी खराब है। क्यों क्वालिटी खराब है? क्योंकि ग्राफ ऐसा बनता है। अब यहां देखो, मान लो इस फ्रीक्वेंसी पर गाना बज रहा, लगावे लू जब लिपस्टिक, है ना, भोजपुरी गाना तुम्हारा बज रहा, तो हिले ला रहा डिस्ट्रिक्ट। अब साथ साथ में तुम्हारा इस फ्रीक्वेंसी के लिए भी तो ये रेजोनेंस कंडीशन या इसके लिए भी तो पीक ही है। यहां बज रहा नेपाली गाना, तारा का माछुनो कोनो के ने नेना बागानी कोनी के ले मैंने कुनु काना ताका ना कामिची ने कोनु, ये तुम्हारा बज रहा। और इस फ्रीक्वेंसी के लिए भी तुम्हारा रेजोनेंस कंडीशन आ रहा है, यहां पे गाना बज रहा, परदेसी परदेसी जाना नहीं मुझे छोड़ के, वादा निभाना यूं ही साथ रहना। और इधर बज रहा तुम्हारा you know my heart beat is beating and hitting and beating my heart beating, अंग्रेजी गाना भी सुन रहा है। तो लगभग लगभग सबका पीक यहां पे आ रहा। तो एक साथ यहां से यहां तक जितने फ्रीक्वेंसी के साउंड होंगे सबके लिए पीक आ जाएगा। तो सारा गाना एक साथ बजने लग रहा है, सारा गाना एक साथ बजने लगा। जबकि मेरा एकदम फिलिप्स का महंगा रेडियो, एकदम इंडियन महंगा रेडियो, महंगा रेडियो देख इधर, इसी के लिए यहां पर इसी फ्रीक्वेंसी के लिए पीक आया है। तो ये बढ़िया गाना सुनाएगा, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के, तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके, तन्हाई दूर करते थे गुना भाग करके। एकदम साफ साफ शब्दों में हर एक शब्द एकदम क्लियर, ठीक। ऐसा इसीलिए थोड़ा समय लग गया, कोई बात नहीं। तो देख ऐसा इसीलिए क्योंकि ये शार्प है, ये इसका विड्थ कम है। तो ये जो विड्थ होता है ना, जिस फ्रीक्वेंसी पे पावर आधा हो जाए, मतलब current I by root two होगा। पावर होता है ना बेटा आई स्क्वायर, तो पी होता है बेटा, यहां पे लिख देता हूं, P is equal to क्या होता है आई स्क्वायर। तो current को रूट टू टाइम्स करोगे तो स्क्वायर करोगे तो पावर आधा, तो इसको कहते हैं हाफ पावर फ्रीक्वेंसी। इसको क्या कहते हैं? Half power frequency. तो यहां से यहां तक इसको कहते हैं हम बैंडविड्थ, नाम सुना है? तो क्वालिटी फैक्टर हम डिफाइन करते हैं किसी भी एलसीआर सर्किट का, that is inversely proportional to bandwidth, delta omega. कई जगह देखा होगा इसको डेल्टा ओमेगा कहते हैं, इसको डेल्टा ओमेगा कहते हैं, तो ये टू डेल्टा ओमेगा हो जाएगा ना, ये इसको डेल्टा ओमेगा। तो जितना नैरो शार्प होगा, नैरो कर्व होगा, उतना क्वालिटी इसकी अच्छी होगी। ये खराब क्यों है? <laughs> ये मोटा भीम जैसा इसका विंड बैंडविड्थ है, इसकी क्वालिटी खराब है। रामलाल की क्वालिटी बहुत खराब है एमआर की क्वालिटी से। हाँ रेडियो। तो यहां पे हम एक डिफाइन करते हैं क्वालिटी फैक्टर। क्या डिफाइन करते हैं? Quality factor. Quality factor is inversely proportional to delta omega. समझ आया? क्लियर है? क्लियर है? अच्छा, और प्रोपोर्शनल कांस्टेंट आता है बेटा यहां पर, ये resonance frequency omega naught, sorry ये delta omega, delta omega, two delta omega, पूरा विड्थ होता है यहां से यहां तक। तो Q बराबर आ गया बेटा omega naught two delta omega, ये आता है क्वालिटी फैक्टर। और आपको बता दूं कि डेल्टा टू डेल्टा ओमेगा पूरा कंप्लीट बैंडविड्थ की वैल्यू होती है बेटा आर बाई एल। यह डेरिवेशन ना बोर्ड में है ना नीट में है, आपको याद रखना है। बैंडविड्थ, बैंडविड्थ आपसे सवाल पूछ लेगा, सर टू डेल्टा ओमेगा को क्या लिख सकते हैं? टू डेल्टा ओमेगा को लिख सकते हैं two omega F two minus F naught, omega two minus omega naught, है ना, एंगुलर फ्रीक्वेंसी बेटा, एंगुलर फ्रीक्वेंसी। क्लियर है? अब यहां पे हम रेजोनेंस कंडीशन को यहां पे लिख दिया। रेजोनेंस कंडीशन तब होता है जब एक्सएल बराबर एक्ससी, एक्सएल बराबर एक्ससी होगा तो वीएल बराबर वीसी हो जाएगा। Omega is equal to one upon root L C, frequency निकालेंगे तो ये हो जाएगा one upon two pi root L C, impedance minimum होता है, ये हो गया। अब यहां पे देखना ध्यान से, क्वालिटी फैक्टर का एक मैंने चार्ट बना के लाया था तुम्हारे लिए ताकि सब कुछ इजी हो जाए देखना। नहीं है कहीं, कोई बात नहीं, हम लिख देंगे, घबराने वाली बात नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है, चिंता मत करो। ये रहा, ये रहा, देखो ये क्वालिटी फैक्टर, ये देखो क्वालिटी फैक्टर, ये रहा क्वालिटी फैक्टर। तो बेसिकली क्वालिटी फैक्टर होता है बेटा omega naught resonance angular frequency by two delta omega. इसी हम टू डेल्टा ओमेगा को बैंडविड्थ कहते हैं। आपको याद दिलाऊं तो इस बैंडविड्थ पे नीट 2021 में सवाल था, इस बैंडविड्थ के फॉर्मूले पे direct two delta omega is equal to R by L, two delta omega is equal to R by L, direct सवाल था बैंडविड्थ। दूसरा नीट 2016 में क्वालिटी फैक्टर पे डायरेक्ट सवाल था। तो आइए मैं पूरा एकदम ड्राइव करके बता देता हूं। देखो बेटा, क्वालिटी फैक्टर होता है resonance angular frequency divided by two delta omega. तो टू डेल्टा ओमेगा का फॉर्मूला मैंने बताया आर बाई एल, तो टू डेल्टा ओमेगा हो जाएगा आर बाई एल, तो एल ऊपर, ये omega naught. Omega naught resonance angular frequency है, हाँ सर। तो ओमेगा नॉट को हम लिख सकते हैं, ओमेगा नॉट को हम लिख सकते हैं one upon root L C, ऊपर है एल नीचे है आर। ध्यान से देखना, ये नीचे रूट एल ऊपर एल, तो कटेगा तो ऊपर एल आ जाएगा, तो ये लिख सकते हैं हम one upon R root under L by C. ये क्वालिटी फैक्टर का फॉर्मूला आ गया, क्यू बराबर one upon R root under L by C. ये क्या है बेटा? क्वालिटी फैक्टर, क्वालिटी फैक्टर। ये किसका वैल्यू है? क्वालिटी फैक्टर। ये किसका वैल्यू है? Quality factor. क्लियर है? अच्छा सर, ये ओमेगा नॉट एल को हम एक्सएल नहीं लिख सकते। देखो याद करो, ओमेगा नॉट एल को एक्सएल लिख सकते हैं, हाँ। तो ये हम ओमेगा नॉट एक्सएल को, एल को एक्सएल लिख सकते हैं, एक्सएल बाई आर. ये भी है तुम्हारा क्वालिटी फैक्टर का एक दूसरा फॉर्मूला, देखो यहां पे लिख दिया है। अच्छा, एक्सएल बाई are है, ओमेगा नॉट एल को हम एक्सएल लिख सकते हैं। अच्छा, ऊपर में आई से मल्टीप्लाई आई से डिवाइड कर दूं तो आई इंटू एक्सएल क्या हो जाएगा? वीएल, और आई इंटू आर क्या हो जाएगा? वीआर। तो क्वालिटी फैक्टर को हम VR by VL by VR भी लिख सकते हैं। क्वालिटी फैक्टर को ध्यान से देख लो बेटा, पूरा चैप्टर हम एक बार में पढ़ रहे हैं तो थोड़ा आपको भी एफर्ट लगाना पड़ेगा, कोई खास बात नहीं है, कोई खास बात नहीं, ध्यान से देख लीजिए। क्लियर है? ये क्वालिटी फैक्टर का फॉर्मूला हो गया। आइए अब सवाल करते हैं। ये 2011 का सवाल है बोर्ड का, देखिए ध्यान से। An AC voltage is applied to the resistance R and inductance L in series. मतलब तुम्हारा आर और एल सीरीज में। If R and the inductive reactance both are equal to 3 ohm, दोनों तीन तीन ओम है, तीन तीन ओम है। Phase difference between the applied voltage and current in the circuit. सुनो, हम जानते हैं कि अगर ये एल है ये आर है तो ये नेट वोल्टेज ऊपर आएगा, क्योंकि ये है तुम्हारा वीएल और ये है तुम्हारा वीआर, जिधर वीआर उधर current और नेट वोल्टेज यहां आएगा। ये है तुम्हारा फाई, तो हम फेज डिफरेंस डायरेक्ट निकाल दे सकते हैं, कॉस फाई बराबर base VR upon net voltage, VR upon net voltage. VR को हम कह सकते हैं आई इंटू आर, तो आर बटा जेड, आर की वैल्यू बोलो आर, आर की वैल्यू तीन ओम, और जेड हो जाएगा रूट अंडर आर का होल स्क्वायर प्लस एक्सएल का होल स्क्वायर, ये आएगा थ्री रूट टू, तीन बटा थ्री रूट टू, तीन से तीन कटेगा वन बाई रूट टू, मतलब cos five is equal to forty five degree, pi by four. हम डायरेक्ट भी बता सकते हैं एक सेकंड में एक लाइन में आंसर। एक लाइन में आंसर कैसे? कुछ नहीं करना। हमें पता है कि अगर ये तीन और तीन है तो दोनों की औकात सेम है, इधर तुम्हारा एल होता है और इधर तुम्हारा वीआर होता है, दोनों का रेसिस्टेंस सेम, दोनों में current सेम जाएगा, तो नेट वोल्टेज बीच में आएगा, और नेट वोल्टेज बीच में आएगा तो ये angle pi by four, answer pi by four. कितने लोग समझ पाते हैं देखते हैं, कितने लोग समझ पाते हैं देखते हैं। क्या आपको ये बात का फील आया कि मैंने आपको क्या समझाया? नहीं समझ ना आया तो आइए समझाते हैं। प्योर रेसिस्टेंस, प्योर इंडक्टर, और अगर आरएल की बात करेंगे तो यहां वीआर यहां वीएल, दोनों की रेसिस्टेंस सेम, सीरीज में दोनों में current सेम, तो नेट वोल्टेज बीच में आएगा, नेट वोल्टेज बीच में current यहां पैंतालीस डिग्री। बता, मैं कहता हूं कि आज तक जितने भी किताबों में, बोर्ड में, नीट में, जेईई मेन में सवाल आए हैं, उसमें से नाइंटी परसेंट सवाल खत्म, नाइंटी परसेंट सवाल समझ ही नहीं आया। आगे देखेगा, देख ओए ये सवाल देख, impedance of the circuit shown in figure, impedance बोला है एक सौ बीस और नब्बे, तो सबसे पहली बात current जा रहा तीन, तो वोल्टेज बाई current इसका इंपिडेंस होगा, ये एक्सएल क्या होगा बोलो, तीन से चालीस ओम, इस तीन देखोगे तीस ओम, तीस ओम और चालीस ओम नब्बे डिग्री पर पचास ओम, बी आंसर। बताओ चमका ये बात, चमका ये बात। कौन है ये सौरभ अग्रवाल सर को जानते हो क्या? ऐसे तो बहुत सारे सौरभ अग्रवाल है, कौन से सौरभ अग्रवाल की बात कर रहे हैं आप बताइए, तब तक हम ये सवाल कर लेते हैं। In series LCR circuit phase difference between voltage across L and across C, ये तेरा वीएल और ये तेरा वीसी, एक सौ अस्सी डिग्री मतलब पाई, बी आंसर। अरे सबका बी आंसर क्यों हो रहा है, कोई सेटिंग तो नहीं है? नहीं नहीं ऐसा नहीं है।
बोलो। यस, एसी कैसे होगा? योगा से ही होगा सर। फॉर्मूला, फॉर्मूला कुछ नहीं होता, सब मोह माया है, सिर्फ योगा से होगा, फॉर्मूला से कुछ नहीं होगा। 30 डिग्री कहां आएगा? यहां पे बेटा। और चुन्नू चिन्नी पानी खा लो। आगे देखो, मेंस 2011 का सवाल है। देखो, a coil has resistance 30 ohm, एक कॉइल का रेजिस्टेंस 30 ओम है एंड इंडक्टिव रिएक्टेंस 20 ओम, मतलब इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्सएल है 20 ओम और रेसिस्टेंस है 30 ओम। एट 50 हर्ट्ज, एक्सएल तुम्हारा 50 हर्ट्ज पे इतना है। If an AC source of 200 volt and 100 hertz is connected across the coil, then current in the coil will be, एक मिनट, ये जो कॉइल होता है ना बेटा, उस कॉइल का रेसिस्टेंस है 30 ओम एंड इंडक्टेंस है 20 ओम, मतलब coil is nothing but RL circuit. जो चौक कॉइल बोलते हैं ना, कॉइल जब लिखा हो तो कॉइल में हमेशा समझना आरएल सर्किट है। मैं यहां पे लिख देता हूं स्टार मार्क करके, कॉइल मतलब आरएल सर्किट। तो रेसिस्टेंस 30 ओम तो दिया ही है और इंडक्टेंस 20 ओम दिया है। किस फ्रीक्वेंसी पे? 50 हर्ट्ज पे। अब यहां पे एसी सोर्स लगाया है 200 वोल्ट, मतलब 200 वोल्ट तुम्हारा आरएमएस होगा और 100 हर्ट्ज। एक मिनट, रेसिस्टेंस फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन एक्सेल फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। अगर 50 हर्ट्ज पे रेसिस्टेंस 20 है तो 100 हर्ट्ज पे रेसिस्टेंस 40 होगा, 40 और 30 नेट सम 50 ओम होगा। तो current होगा 200 बटा 50, मतलब 4 एम्पियर। आंसर होगा तुम्हारा बी। हम्म, बताइए, समझ में आया क्या? समझ में आया क्या? हाँ, सब लोग देखते हैं लेक्चर, अच्छी बात है, देखना चाहिए। आइए आगे देखते हैं, समझ में आया क्या? Next, in AC circuit the current flowing is I बराबर 5 sin 100 t minus pi by 2 ampere and potential is V बराबर 200 sin 100 t. The power consume is equal to, अब एक ध्यान से सुनिएगा, power loss in AC circuit, power loss in सीरीज एलसीआर सर्किट, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए कोई एलसीआर सर्किट है बेटा, यहां पे current फ्लो कर रहा है आई और ये वोल्टेज है भी, इन दोनों में फेज डिफरेंस है फाई का। तो ये जो वोल्टेज है ना वो current के साथ फेज में नहीं है। अगर आप इधर आई लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ये वोल्टेज लीजिए, तो ये वोल्टेज जो है ना वो current के साथ फेज में नहीं है। इस वोल्टेज का एक कंपोनेंट आएगा V cos phi और एक कंपोनेंट आएगा इधर V sin phi। अगर वोल्टेज current से परपेंडिकुलर होता है, जैसा प्योर इंडक्टर में इधर current और इधर वोल्टेज, तो याद करो इसमें एवरेज पावर लॉस जीरो आया था। और अगर कैपेसिटर में देखोगे ये वीसी और ये आई, तो इसमें भी एवरेज पावर लॉस जीरो आया था। आया था कि नहीं आया था? क्यों आया था? क्योंकि पावर लॉस तभी होता है, रेसिस्टेंस में पावर लॉस हुआ था, रेसिस्टेंस में पावर लॉस हुआ था। तो पावर लॉस तभी आता है जब वोल्टेज एंड current एकदम सेम फेज में हो, तो इसके वजह से पावर लॉस नहीं आएगा, इसके वजह से आएगा। तो एवरेज पावर लॉस बेटा होता है, तुम जानते हो I R M S के टर्म्स में पावर लॉस आता है, V R M S into cos phi. इस यही cos phi R by Z, cos phi का फॉर्मूला हर डायग्राम में हर सर्किट के लिए मैंने निकाल के दिखाया पैरेलल आर बाई जेड। इस कॉस फाई को हम कहते हैं पावर फैक्टर। क्यों? क्योंकि ये पावर के फॉर्मूले में आता है। तो किसी भी जनरल एलसीआर सर्किट का ये जनरलाइज पावर लॉस का फॉर्मूला है I R M S V R M S into cos phi, I R M S V R M S into cos phi, ये है, ये I R M S V R M S into cos phi. उम्मीद आएगा बेटा, आएगा, उम्मीद आएगा, उम्मीद क्यों नहीं आएगा, लेकिन मैं नहीं पढ़ाऊंगा उम्मीद में, है ना, उम्मीद आएगा, जनरल नॉलेज के लिए बता देता हूं, उम्मीद तो आता ही है। देखिए सवाल, in an AC circuit the current flowing is I बराबर 5 sin 100 t minus pi by 2, I बराबर 5 sin 100 t minus pi by 2। तो ये साइन में है कि कॉस में है, कहां है बताओ? ये साइन में है कि कॉस में है? सर ये 5 sin 100 t minus pi by 2 मतलब ये साइन से पाई बाई 2 पीछे इधर है, मतलब current मान लो इधर साइन है तो साइन से इधर है, और वोल्टेज है 200 साइन 100 टी, मतलब वोल्टेज इधर है, दोनों के बीच में फेज डिफरेंस बताओ कितना है पाई बाई 2 का। तो अगर तुम जनरलाइज फॉर्मूला यहां पे लगाओगे भी एवरेज पावर लॉस का, तो ये होगा तुम्हारा I R M S V R M S into cos phi, इन दोनों में फेज डिफरेंस है pi by 2, cos pi by 2 की वैल्यू होगी 0, तो यहां पे एवरेज पावर लॉस आएगा बेटा 0 वॉट। देख लीजिए ध्यान से, देख लीजिए ध्यान से, ठीक है।
क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? ये बात समझ में आया? ये सवाल देखिए, मेंस 2012 का सवाल है, देख लीजिए ध्यान से। Instantaneous value of alternating current and voltage in a circuit is given by I and V. Then average power in a watt consumed in a LCR circuit. बोलो एवरेज पावर क्या होता है? एवरेज पावर होता है बेटा I R M S into V R M S into cos phi. फटाफट सवाल सॉल्व करके बताओ, फटाफट ये सवाल सॉल्व करके बताइए। current दिया हुआ है, हाँ इक्वेशन पूरा दिया हुआ है, वोल्टेज दिया हुआ है, current एंड वोल्टेज में फेज दिया हुआ है क्या? current है साइन में, वोल्टेज है साइन प्लस समथिंग, तो फेज भी दिया हुआ है। मतलब इसमें और इसमें फेज डिफरेंस देखो ना, ये साइन समथिंग, ये साइन समथिंग प्लस प्लस है, वहां पर फेज डिफरेंस भी दिया हुआ है, आरएमएस एंड वीआरएमएस current भी दिया हुआ है। फटाफट इसको सॉल्व करिए, आएगा बेटा आएगा। बहुत सारे बच्चों का सी आ रहा है, कुछ बच्चों का डी आ रहा है। अब भारी कंफ्यूजन है सी और डी में। एक बार देखिए, एक बार सी और डी में क्या आंसर आ सकता है देखिए। तो आईआरएमएस की वैल्यू यहां पे देखेंगे ध्यान से, आईआरएमएस की वैल्यू देखेंगे ध्यान से, तो आईआरएमएस होगा हाफ, वीआरएमएस भी होगा हाफ, और cos pi by three, pi by three sixty degree भी होगा हाफ। तो half multiply half multiply half, एक बटा एट वॉट आंसर आएगा। तो सी वाले थोड़े से, से चूक गए, असली आंसर डी है। अभी भी कुछ बच्चे सी दे रहे हैं। कैसे दिया बेटा सी? सी हमने सर इसलिए दिया, यहां पे one by root two, one by root two दिए, टू आ गया, पता नहीं कितनी गड़बड़ की रे। अच्छा हाँ, one by two, one by two आ गया, तो वन बाई टू आ गया और वन बाई टू आ गया, इसलिए वन बाई फोर, तो वन बाई फोर देता ना ए। यहां पे ये I R M S one by two आएगा क्योंकि ये पीक है, पीक बटा रूट टू आरएमएस होता है चचा, पीक बटा रूट टू आरएमएस होता है, समझ में आया? पीक बटा रूट टू आरएमएस होता है। चलो ये देखो खत्म ही है बस अब बेटा। इन एलसीआर सीरीज आर दस है, एल आठ है, एक्सी छह है, टोटल इंपिडेंस क्या होगा? तीनों है तो टोटल इंपिडेंस हम जेड लिखते हैं, root under R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। आर की वैल्यू कितनी? दस, तो दस का होल स्क्वायर प्लस एक्सएल बोलो आठ और एक्सी बोलो छह, आठ माइनस छह का होल स्क्वायर, तो आठ माइनस छह कितना आ जाएगा? दो का होल स्क्वायर चार और सौ, रूट अंडर एक सौ चार, रूट अंडर एक सौ चार मतलब दस से थोड़ा ज्यादा, टेन पॉइंट टू आंसर आ जाएगा। क्लियर है?
क्लियर? नीट 2016 का सवाल है, एक बार देख लो ढंग से। Which of the following combination should be selected for the better tuning of LCR circuit used for the communication? Better tuning मतलब high quality factor. Better tuning कब होता है रे? चार पांच स्टेशन एक साथ ना पकड़े, एक ही स्टेशन पकड़े। High quality, better tuning means high quality. High quality मतलब one upon R root under L by R. देख लो ध्यान से, तो क्वालिटी फैक्टर उसी का सबसे ज्यादा होगा जिसका एल ज्यादा। ओह, printing mistake, sorry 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 Shaktimaan. L ज्यादा, आर और सी कम, तो इस पूरे कॉम्बिनेशन में एल ज्यादा किसका है? सबसे ज्यादा एल इसका है। अच्छा, सबसे कम सी किसका है? ओ भाई साहब, सबसे कम सी इसका है और सबसे कम आर भी इसका है, तो सी आंसर हो गया। High quality factor, quality factor का formula one upon R root L C. Clear है? समझ में आया? ये देखो पूरा डिटेल चार्ट, सारे सर्किट एक साथ, सब कुछ इंक्लूडेड, सब कुछ, सब कुछ मतलब सब कुछ, देख ध्यान से, सब कुछ देखो। सबसे पहले सर्किट का नाम लिखा है यहां पे, कौन सा सर्किट? प्योर रेसिस्टर लिख रहे हैं, <laughs> सस्ता नशा करके टाइप किया गया है, भारी मात्रा में सस्ता नशा पाया गया। Pure resistance, pure resistance, pure capacitor, pure inductor, R L, R C, L C, series L C R. उसके बाद phase difference between I and V, power factor की वैल्यू, कॉस फाई की वैल्यू, उस सर्किट का इंपिडेंस, कौन लीड करेगा, कितना पावर लॉस होगा, पूरा। ठीक है, एक नया आइटम आया है, <laughs> आओ इधर ध्यान से देखो। Pure resistance, phase difference zero, power factor cos zero बराबर कॉस जीरो वन होता है। देखो phase difference zero, power factor one, impedance R same phase में होगा, पावर लॉस आएगा I R M S into V R M S. Power loss का फॉर्मूला होगा I R M S into V R M S. Pure capacitive, phase difference pi by two, power factor cos, power factor मतलब cos phi, cos pi by two क्या हो जाएगा जीरो। इंपिडेंस एक्सी होता है वन अपॉन ओमेगा सी। कौन लीड करता है? कैपेसिटर है क्या? कैपेसिटर में ये सर्किट बनता है, देख ये सर्किट बनता है। कौन लीड करता है? current लीड करता है। और टोटल एवरेज पावर क्या हो जाता है? जीरो। ठीक है, क्लियर है क्या ये बात? क्या ये बात आपको यहां तक समझ आती है? चलिए ध्यान से ये सवाल देखिए। In series LCR circuit, in series LCR circuit potential difference across R, L and C R 30 volt, L के क्रॉस है 60 volt and 100 volt, B and 100 volt respectively as shown in figure. Then EMF of the source is, EMF of the source का मतलब क्या है? EMF of the source का मतलब है कि जितना पोटेंशियल इसने सप्लाई किया इन तीनों में ही तो लॉस हुआ है, तो नेट वोल्टेज निकाल दो। इसका नेट वोल्टेज क्या होगा? कुछ भी याद नहीं आ रहा तो ऐसे देखो, नेट वोल्टेज देखो इसका होगा वीसी नीचे होता है 100, वीएल ऊपर होता है 60 और इधर आएगा 30। 100 में से 60 जाएगा, नीचे बचेगा 40, 40 और 30 50, आंसर आएगा सी। मजा आ गया क्या एकदम? मजा आ गया क्या एकदम? क्या हमको आपको मोक्ष मिला कि नहीं मिला? मोक्षा परमम धर्मा। देखिए, in series LCR circuit the RMS voltage across the resistor and inductor are 400 and 700। है? रेसिस्टर एंड इंडक्टर, रेसिस्टर में 400, इंडक्टर में 700। If equation of the applied voltage is 500 root two sine इतना, then peak voltage across capacitor. Capacitor के क्रॉस पहले आरएमएस निकाल लो, हम पीक बाद में निकाल लेंगे। बैटरी का वोल्टेज दिया है 500 रूट टू, बैटरी का वोल्टेज कितना दिया है 500 रूट टू, तो कैपेसिटर के अक्रॉस पीक वोल्टेज क्या होगा ये पूछा है। एलसी वाला बता दो, एलसी, एलसी इधर आओ, मोक्ष की प्राप्ति होगी, ध्यान लगाइए योगा से, सुनिए ध्यान से। रेसिस्टर के क्रॉस आरएमएस वोल्टेज है 400, इंडक्टर का आरएमएस वोल्टेज है 700, मतलब रेसिस्टर है तुम्हारा इधर 400, इंडक्टर का ये है 700, और बैटरी के वोल्टेज का इक्वेशन दिया है, तो बैटरी का ये पीक है बेटा, आरएमएस क्या होगा 500, बैटरी का आरएमएस होगा पीक बटा रूट टू पाँच सौ, और यही तुम्हारा नेट वोल्टेज है। बैटरी ने जो सप्लाई दिया उतना ही तो तीनों में ड्रॉप होगा, तो नेट 500 है, वीसी कुछ नीचे होगा। एक बात बताओ आप, वीसी की वैल्यू मैं कितना रखूं कि तीन जोड़ों, तीनों को जोड़ के 500 आए? तो वीसी की वैल्यू आप 400 रखो। क्यों? क्योंकि 400 और 700 तो ऊपर बचेगा 300, 300 और 400 तभी तो नेट 500। ओ भाई साहब, तो वीसी 400, वीसी आरएमएस 400, और तुमसे क्या पूछा है? पीक, तो 400 रूट टू, डी आंसर। फार्मूला सब मोह माया है, फार्मूला मोह माया है। <laughs> चलो, कितने लोगों का जवाब आया है, कितने लोगों का जवाब आया है डी? सुनो ध्यान से, ये तुम्हें दिया 400, एल तुम्हें दिया 700, इसका पीक पूछा है, हम आरएमएस अभी मान लेते, हम आरएमएस लिख रहे हैं, और नेट वोल्टेज है बैटरी का 500 वोल्ट, तो 400, 700 और ये कुछ एक्स, इन तीनों को जोड़ के 500 आना चाहिए। 500 कैसे आएगा जब इधर 400 रखोगे तो 700 में से 400 जाएगा ऊपर 300, और 300 ये 400 नेट आएगा 500, तभी ये 400 मानोगे तभी नेट 500 आएगा, बैटरी का नेट 500 है, तो कैपेसिटर में 400 होना चाहिए आरएमएस। तो पीक क्या हो जाएगा, आरएमएस बराबर होता है पीक बटा रूट टू, तो पीक बटा रूट टू 400, तो पीक हो जाएगा 400 रूट टू। बताओ, ओ भाई साहब, ओ भाई बताओ बताओ, कुछ बुझा रहा है? हो प्रिंस कुमार कह रहे हम लोग बोर्ड वाले हैं, हम लोगों को लिखना होगा, तो लिखिए ना भाई, कौन मना कर रहा, लिखिए ना। ये न्यूमेरिकल आएगा तो न्यूमेरिकल में डेरिवेशन थोड़ी ना करेंगे भाई, ओ भाई ओ भाई भाई लिखिए, फार्मूला लगाइए, आइए फार्मूला लगाते। नेट वोल्टेज बराबर रूट अंडर we are का square plus V L minus V C का स्क्वायर। भी नेट 500 है तो 500 बराबर रूट अंडर ये 400 का स्क्वायर प्लस 700 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। रूट इधर आएगा तो 500 का स्क्वायर बराबर 400 का स्क्वायर प्लस 700 माइनस एक्स का स्क्वायर। 400 का स्क्वायर इधर आएगा, 500 का स्क्वायर 2500, 400 का स्क्वायर इधर आके 1600 बराबर 700 माइनस एक्स स्क्वायर। 2500 में से 1600 जाएगा 900 बराबर 700 माइनस एक्स का स्क्वायर। रूट अंडर 900 बराबर स्क्वायर इधर आएगा तो 700 माइनस एक्स रूट अंडर 9 ये हो जाएगा तुम्हारा 300 बराबर 700 माइनस एक्स, सॉरी चार का होल स्क्वायर सोलह, ये डबल जीरो आएगा यहां पर, ठीक है। तो ये देख लेना माइनस एक्स इधर, तो 700 माइनस 300 ये आ जाएगा 400, ये आएगा कुछ डबल जीरो आएगा, सॉरी है ना, 10 का पावर 4, तो एक्स 400 आ गया। ये सब आरएमएस था और पीक पूछा है तो 400 रूट टू। क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के? कुछ नहीं करते थे, तन्हाई दूर करते थे घर पे गुना भाग करके, तन्हाई दूर करते थे घर पे गुना भोग करके, अरे गुना भोग करके, अरे अरे गुना भोग करके, अरे अरे गुना भोग करके, अरे गुना भोग करके। चलिए बता, एयर ध्यान से। हाँ Physics का बुक ओपन नहीं किया बेटा, Physics का बुक ओपन करना भी मत, उसमें भूत रहता है। देखो इधर यहाँ पे कौन कौन से बच्चे जमा हो गए यार, ऐसे बच्चे जमा हो गए Physics का किताब नहीं खोले, सीधा परीक्षा के दिन ही खोलना है। तुम एकदम मेरे जैसे हो। मुझे भी आज भी याद है कि मैं जब बोर्ड का पेपर दिया था ना बिहार बोर्ड से, तो मतलब एकदम टेबल ठोक के कहता हूं, सीना तान के, मुझे इतना भी याद नहीं है कि मैंने खुद से क्या लिखा था। हाँ? समझ रहे हो, मुझे इतना भी याद नहीं है कि मैंने खुद से क्या लिखा था। एक सवाल नहीं आता था मुझे। देखो इधर, alternating power supply is 220 volt applied across a series circuit of resistance इतना, कैपेसिटेंस इतना एंड इंडक्टिव रिएक्टेंस इतना। The resistive current in the circuit for zero and infinite frequency. ध्यान से सवाल को पढ़ो, zero and infinite frequency, zero and infinite frequency को जरा महसूस करो। अगर इंपिडेंस का ग्राफ बनाओगे वर्सेस फ्रीक्वेंसी, तो जीरो फ्रीक्वेंसी पे इंपिडेंस इनफाइनाइट होता है और इनफाइनाइट फ्रीक्वेंसी पे भी इंपिडेंस इनफाइनाइट होता है, तो current जाएगा जीरो एंड जीरो एम्पियर। मैं आपको बताऊं, Z बराबर होता है root under R square plus XL minus XC का स्क्वायर। जब फ्रीक्वेंसी बेटा जीरो रखते हैं ना, तो XC infinite हो जाता है, मतलब Z infinite. अगर तुम फ्रीक्वेंसी जीरो रखो तो Z infinite होता है, तो current जीरो जाएगा। और अगर तुम फ्रीक्वेंसी इनफाइनाइट रखोगे तो XL infinite होगा, तो Z infinite, XL infinite तो Z infinite, तो भी current जीरो जाएगा। बढ़िया सवाल है, समझ में आया कि नहीं है भाई? अब आओ ट्रांसफार्मर बताते हैं। ट्रांसफार्मर is nothing but, <laughs> इतना मजा आ रहा है, टाइम में पता नहीं चल रहा, मजा तो आ रहा है यार, मजा तो आ रहा है। तुम्हारी हालत खराब हो रही होगी, लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी अभी बस पढ़ाना शुरू किया है, अभी तो, अभी तो शुरू हुआ है। अब पढ़ेंगे हम ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर क्या होता है? क्या तुमने ट्रांसफार्मर कभी देखा अपने घर में लगा हुआ? क्या तुम्हारे घर में ट्रांसफार्मर है? क्या तुम्हारे घर में ट्रांसफार्मर है? क्या तुमने ट्रांसफार्मर में कभी अप, अप डाउन किया है? कैसे? तो जब मैं नाइन्थ टेंथ में था, क्या कब था मैं नाइन्थ टेंथ में, बहुत पहले, तुमसे दो तीन साल तो बड़ा हूं मैं, और क्या, हाँ, तुमसे दो तीन साल मैं बड़ा हूंगा, अभी तीन चार साल पहले मैं नाइन्थ टेंथ में था, चार पांच साल पहले, चार चार साल लगा चार, तो शक्तिमान आया करता था। मैंने देखा ना, गंगाधरी शक्तिमान है शक्तिमान, तो शक्तिमान देखने का बहुत ज्यादा क्रेज था हम लोगों के, है ना, बहुत बहुत ज्यादा क्रेज था शक्तिमान देखने का। लेकिन गांव में क्या होता था कि लाइट का वोल्टेज डिम हो जाता था। अब मान लो गर्मी का समय है, लाइट में वोल्टेज बहुत कम आ रहा है, हमने स्टेबलाइजर ऐंठ ऐंठ के वोल्टेज बढ़ा लिया तो भी कम वोल्टेज आ रहा। तो हम लोग क्या करते थे, पांच दस लोगों का ग्रुप बनाते थे और पूरे गांव में घूम के सबके घर में जा जाके, सबके घर में जा जाके बत्ती पंखा सबका बंद कर देते थे। अब पूरे गांव में लाइट और फैन बंद, तब जाके थोड़ा बहुत वोल्टेज आता था, तब जाके थोड़ा बहुत वोल्टेज आता था, तो हम देख पाते थे शक्तिमान। समझ में आया कि नहीं है? जैसे पहले <clears throat> मान लो हम टीवी देखते रहते थे बैठ के घर में, और मम्मी आती थी थप्पड़ मार देती थी पीछे से, उधर देख वोल्टेज इतना बढ़ गया है और टीवी फूक जाएगा तब तेरा बाप बनवाएगा, है? बाप बनवाएगा तेरा, जाके उधर वोल्टेज कम कर। तो भाग के जाना पड़ता था। ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता था एक, याद आया, जिसके कोने में एक ऐसे लगा होता था, सौ वोल्ट, एक सौ बीस, एक सौ पचास ऐसे लगा होता था, और यहां पे एक ऐसा होता था। हम क्या करते थे कि इसको जाके ऐंठ देते थे ऐसे तो वोल्टेज कम, और ऐसे कर देते तो वोल्टेज बढ़ जाता था। याद है? याद है? याद है? कितने लोगों के घर में अभी भी टीवी के साथ ये लगा है? अब तो नहीं होगा, लेकिन पहले हुआ करता था। मान लो कि वोल्टेज बहुत कम हो गया, टीवी में लाइन लाइन बन गया, तो भाग के जाते थे और इसको ऐंठ के वोल्टेज बढ़ा देते थे। समझ में आया? तो एक्चुअल में अंदर में क्या लगा होता था, एक ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर क्या करता है, स्टेप अप और स्टेप डाउन, मतलब वोल्टेज को कम से ज्यादा करता है स्टेप, स्टेप अप में, और ज्यादा से कम करता है। ये सिर्फ अल्टरनेटिंग वोल्टेज को ही ज्यादा कम कर सकता है। Transformer is not for DC, not for DC. DC को कम ज्यादा नहीं कर सकता, डीसी में चमत्कार नहीं होता। डीसी वोल्ट दस वोल्ट है उसको बीस कर दिया, ऐसा नहीं होता। लेकिन एसी को दस से हम बीस कर सकते हैं, एसी को हम दस से बीस कर सकते हैं। ये बेस्ड ऑन म्यूचुअल इंडक्टेंस पर बेस्ड होता है। Transformer is nothing but based on mutual inductance, used to step और step down only for AC. Step up क्या करता है, स्टेप अप क्या करता है, वोल्टेज बढ़ाता है। स्टेप अप कहां लगा होता है, तो जनरली देखोगे तो जो पावर हाउस होता है ना, वहां पे स्टेप अप लगा होता है। तभी तो पावर हाउस से तुम्हारे गांव तक जो ट्रांसफार्मर है वहां पे ग्यारह हजार, चौबीस हजार वोल्टेज पर सप्लाई होता है वोल्टेज, और गांव का जो ट्रांसफार्मर होता है वो स्टेप डाउन होता है, सब स्टेशन जो तुम्हारे विलेज में, गांव में लगा हुआ है। इसकी इफिशियंसी ऑलमोस्ट 90% से ज्यादा होती है, उल्टा लगा दिया है, 90% से ज्यादा होती है प्रैक्टिकल। और अगर आइडियल लें तो हम इसका इफिशियंसी 100% मानते हैं, पावर लॉस जीरो। ये काम कैसे करता है देखो बताता हूं। इसमें क्या होता है कि हम एक आयरन कोर ले लेते हैं, यहां पे हम देते हैं इनपुट वोल्टेज, देखो प्राइमरी वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज देते हैं। ये प्राइमरी वोल्टेज तो आपका है इनपुट वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज, ये इनपुट वोल्टेज गया, और यहां पे एक इंडक्टर की तरह इसको लपेट देते हैं। इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है एनपी। तो भाई जब current जाएगा तो current क्या होगा सर, एसी current है तो वेरी करेगा, current वेरी करेगा तो मैग्नेटिक फील्ड वेरी करेगा, तो फ्लक्स वेरी करेगा, और फ्लक्स वेरी करेगा तो यहां पे एक इंड्यूस ईएमएफ आएगा। उस इंड्यूस ईएमएफ से जो magnetic field, magnetic flux link हो रहा है वो यहां तक भी जाएगा, क्योंकि ये तो <clears throat> फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, यहां पे इंड्यूस हो जाएगा। जैसे ही यहां पर वोल्टेज चेंज करोगे तो मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, तो यहां भी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने से rate of change in magnetic flux, यहां पे वोल्टेज इंड्यूस होगा, जिसको कहेंगे हम सेकेंडरी वोल्टेज या आउटपुट वोल्टेज। इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्न्स होगा, सेकेंडरी वाइंडिंग का टर्न्स होगा एनएस। अब यहां पे एक चीज मैं लिखता हूं उसको समझना, एक चीज यहां पे लिखता हूं उसको समझना। Phi naught flux passing through, passing through one turn of primary coil, primary coil, ये सही है कि गलत? Flux passing through one, sir ये तो हमने एज्यूम किया, सॉरी एज्यूम किया, बराबर phi naught flux passing through, passing through one turn of secondary coil, secondary coil. अब यहां पे दो चीजें हमने लिखी है, जरा ध्यान से देखना। क्या लिखी है? Phi naught flux passing through one turn of primary coil, और यहां पे लिखा है flux passing through one turn of secondary coil. Flux passing through one turn of primary coil, flux passing through one turn of secondary coil, ये दोनों बराबर है, सेम लिया है फाई नॉट और फाई नॉट, क्योंकि मान लो कि एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे गया तो यही तो घूम के ऐसे यहां आ जाएगा, तो एक लूप से मान लो एक लाइन पास कर रहा तो दो लूप से दो लाइन पास करेगा, तो इसमें भी दो लूप से दो लाइन पास करेगा। इसमें अगर चार फील्ड लाइंस गए तो ये चारों फील्ड लाइंस घूम के यहां जाएंगे, तो इसके एक टर्न से जितना फ्लक्स होगा इसके एक टर्न से उतना ही फ्लक्स होगा। एक टर्न से, मैंने टोटल प्राइमरी कॉइल का फ्लक्स नहीं लिखा है, मैंने लिखा है flux passing through one turn of primary coil and flux passing through one turn of secondary coil. Primary coil का one turn and secondary coil के वन टर्न से फ्लक्स सेम पास करेगा।
ये बात समझ आया कि नहीं आया? एक मिनट फील करो, मैं पूरा समझा देता हूं। देख इधर, प्राइमरी कॉइल का एक टर्न और सेकेंडरी कॉइल के एक टर्न में फ्लक्स सेम पास करेगा। सर टोटल फ्लक्स भी सेम होगा क्या? नहीं, क्योंकि यहां पे नंबर ऑफ टर्न्स अलग होंगे। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि total flux through primary coil, तो यह हो जाएगा प्राइमरी कॉइल के एक टर्न से into number of primary coil. Total flux through secondary coil क्या होगा? एक टर्न से फ्लक्स पास कर रहा into secondary number of turns. ये आएगा इक्वेशन। ये बात समझ आया क्या बेटा? आपको ये बात समझ में आया? प्राइमरी के एक टर्न से फ्लक्स पास कर रहा फाई नॉट, तो total number of turns NP से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल फ्लक्स हो जाएगा फाई और प्राइमरी। सेकेंडरी के एक टर्न से पास, पास कर रहा फाई नॉट, तो सेकेंडरी के टोटल कॉइल से पास करेगा फाई नॉट इंटू एनएस। अब यहां पे मैं क्या करता हूं, इसको डिफरेंशिएट कर देता हूं। D phi P by D T, D phi P by D T बराबर phi naught into sorry NP into D phi naught by D T. दोनों तरफ हमने टाइम के साथ डिफरेंशिएट कर दिया, इसको भी दोनों तरफ टाइम के साथ डिफरेंशिएट करके डिवाइड कर दिया। डी फाई एस है, ये सेकेंडरी का फ्लक्स है, देखो ना, ये डी फाई पी प्राइमरी का flux, D phi naught into NP, देखो D phi naught into NP, D phi S, देखो ये phi S by D T is equal to NS into D phi naught by D T. हमने दोनों तरफ क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। D phi naught by D T, D phi naught by D T cut जाएगा। Rate of change in flux through primary coil with respect to time, बताओ ये क्या होगा? Faraday's law of electromagnetic induction क्या कहता है? Rate of change in flux with respect to time is EMF. किसका ईएमएफ? प्राइमरी का ईएमएफ। तो ये होगा प्राइमरी का वोल्टेज बटा d phi S by D T secondary का वोल्टेज, सेकेंडरी का voltage is equal to NP बटा एनएस, एनपी बटा एनएस। सेकेंडरी के वोल्टेज को हम आउटपुट वोल्टेज बोलेंगे। सेकेंडरी के वोल्टेज को अगर हम इधर ले जाएं तो यहां जो इक्वेशन लिख रहा हूं समझना, सेकेंडरी के वोल्टेज को इधर ले जाए, बाकी टर्म को इधर ले जाते, या इसको उल्टा कर लो, वीएस ऊपर वीपी नीचे, वीएस बटा वीपी, इसको उल्टा किया तो यह भी उल्टा हो जाएगा, एनएस बटा एनपी। तो वीएस बराबर हो जाएगा एनएस बटा एनपी इंटू वीपी। यह है आपका आउटपुट वोल्टेज, सेकेंडरी में आउटपुट लेते हैं, और यह है आपका इनपुट वोल्टेज। कितना इजी है देखो। यहां पर क्या तुमको एक चीज समझ में आया? यहां पर क्या तुमको एक चीज समझ में आया कि प्राइमरी का वोल्टेज प्राइमरी के नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल, सेकेंडरी का वोल्टेज सेकेंडरी के नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल।
सेकेंडरी का वोल्टेज सेकेंडरी के नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल, सेकेंडरी का वोल्टेज सेकेंडरी के नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल। हाँ, प्राइमरी का वोल्टेज बटा सेकेंडरी का वोल्टेज, प्राइमरी का टर्न्स बटा सेकेंडरी का टर्न्स। देखो सेकेंडरी का वोल्टेज बटा प्राइमरी का वोल्टेज, सेकेंडरी का टर्न्स बटा प्राइमरी का टर्न्स। आउटपुट वोल्टेज बराबर ये आएगा, मतलब voltage is directly proportional to number of turns. अगर आप चाहते हो कि आउटपुट में वोल्टेज ज्यादा हो तो आउटपुट में वोल्टेज कब ज्यादा होगा? देखो आउटपुट का वोल्टेज ज्यादा चाहते हो प्राइमरी के इनपुट के वोल्टेज से, तो सेकेंडरी का टर्न्स बढ़ा दो, अरे हाँ सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दो, वोल्टेज बढ़ जाएगा। और अगर आप आइडियल ट्रांसफार्मर की बात करते हो, आइडियल ट्रांसफार्मर की बात करते हो जिसमें से पावर लॉस को अगर आप जीरो ले तो जितना इनपुट पावर है उतना ही आउटपुट पावर होगा। पावर क्या होता है बेटा? Current into voltage. पावर तो तुम्हारा कांस्टेंट हो गया, तो current inversely proportional to voltage और वोल्टेज नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल है। तो आप कह सकते हो current inversely proportional to number of turns, मतलब सेकेंडरी का current बटा प्राइमरी का current बराबर प्राइमरी का नंबर ऑफ टर्न्स बटा सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स। ये आपका आउटपुट current है। अगर मैं आउटपुट current लिखूं तो आउटपुट current बराबर होगा एनपी बटा एनएस इनटू इनपुट current. थोड़ा सा दिमाग लगा के देखो, current inversely proportional to number of turns आ रहा है, current, current inversely proportional to number of turn आ रहा है। दो तरह का ट्रांसफार्मर होता है, स्टेप अप और स्टेप डाउन। पूरा डेरिवेशन करके मैंने दिखा दिया स्टेप डाउन। अब देखो एक जोरदार तरीके से मैं तुम्हें बताता हूं, इधर देख, नहीं कह रहा हाई लेवल का है, अरे इधर देख, हाई लेवल बता दो, इधर देख, हाई लेवल देख, हाई लेवल सुन। अगर मैं बात करूं step up transformer, step up transformer का मतलब क्या है सर? स्टेप अप ट्रांसफार्मर में आउटपुट वोल्टेज ज्यादा होना चाहिए इनपुट वोल्टेज से। आउटपुट वोल्टेज कैसे बढ़ेगा? सेकेंडरी का वोल्टेज बढ़ा दो, प्राइमरी, सॉरी सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स। देखो सॉरी स्टेप अप ट्रांसफार्मर की बात करें, I am sorry एक बार और कोशिश करता हूं, ध्यान से देख। अगर आप बात करते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर की, अरे कौन है रे? अगर आप बात करते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर की, तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर में आउटपुट वोल्टेज ज्यादा होगा, V output is greater than V input. V output कब बढ़ेगा? तो voltage directly proportional to turn होता है जब सेकेंडरी का टर्न्स ज्यादा होगा प्राइमरी के टर्न से। अगर सेकेंडरी का टर्न्स बढ़ेगा तो सेकेंडरी का current, आउटपुट current कम हो जाएगा प्राइमरी के current से।
और पावर जितना इनपुट है उतना ही आउटपुट रहेगा। अगर आप स्टेप डाउन की बात करें तो आउटपुट वोल्टेज कम होगा इनपुट वोल्टेज, आउटपुट वोल्टेज कम होगा। आउटपुट वोल्टेज कैसे कम होगा? तो सेकेंडरी का टर्न्स कम होगा प्राइमरी के टर्न से, सेकेंडरी का टर्न्स कम होगा प्राइमरी टर्न से, तो सेकेंडरी का current, सेकेंडरी का current बड़ा होगा प्राइमरी के current से, और पावर इनपुट बराबर पावर आउटपुट। मैं कह रहा हूं कि मैं स्टेप अप ट्रांसफर बना रहा, स्टेप अप में वोल्टेज ज्यादा, वोल्टेज आउटपुट ज्यादा, आउटपुट वोल्टेज कैसे ज्यादा होगा? सर सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दो, सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दोगे वोल्टेज बढ़ जाएगा, लेकिन current कम हो जाएगा। Current inversely proportional number of turns होता है, पावर बराबर रहेगा। अगर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात करेंगे तो सेकेंडरी का वोल्टेज कम होगा, सेकेंडरी का वोल्टेज कम होगा तो सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स कम होगा, सेकेंडरी का current बड़ा होगा। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में आउटपुट वोल्टेज कम होता है, सेकेंडरी का वोल्टेज कम होगा तो प्राइमरी का वोल्टेज ज्यादा होगा, प्राइमरी का वोल्टेज ज्यादा तो प्राइमरी का नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा, सेकेंडरी का नंबर ऑफ टर्न्स कम। सीधी सी बात है, step up transformer, output voltage ज्यादा, आउटपुट वोल्टेज ज्यादा तो आउटपुट का टर्न ज्यादा, मतलब सेकेंडरी का टर्न ज्यादा, प्राइमरी का टर्न्स कम, सेकेंडरी का टर्न ज्यादा तो सेकेंडरी का current कम। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की बात करेंगे, स्टेप डाउन मतलब आउटपुट का वोल्टेज कम, आउटपुट का नंबर ऑफ टर्न्स कम, सेकेंडरी का टर्न्स कम, प्राइमरी का टर्न्स ज्यादा, प्राइमरी का टर्न्स ज्यादा तो सेकेंडरी का current ज्यादा। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी का current ज्यादा होगा। बात करता है, अब बोलेगा कुछ नहीं समझा, कैसे नहीं समझ में आएगा यार? चलो धीरे धीरे समझा दे तो देखो <clears throat> धीरे धीरे समझा दे। देखो बेटा, हमने स्टेप अप ट्रांसफार्मर वो ट्रांसफार्मर होता है जो सेकेंडरी का वोल्टेज बढ़ा दे प्राइमरी के वोल्टेज से, मतलब आउटपुट वोल्टेज ज्यादा हो इनपुट वोल्टेज से। आउटपुट वोल्टेज कब ज्यादा होता है? जब नंबर ऑफ टर्न सेकेंडरी का प्राइमरी से ज्यादा हो, क्योंकि सेकेंडरी का टर्न्स बढ़ाओगे ना तो वोल्टेज बढ़ जाएगा, लेकिन current तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो सेकेंडरी का current कम होगा प्राइमरी के current से। और आइडियल ट्रांसफार्मर में इनपुट पावर बराबर आउटपुट पावर होगा। स्टेप डाउन की बात करोगे, स्टेप डाउन मतलब तुम्हारा सेकेंडरी का वोल्टेज कम हो गया प्राइमरी के वोल्टेज से, मतलब आउटपुट वोल्टेज हम कम रख रहे हैं इनपुट वोल्टेज से। आउटपुट वोल्टेज तभी कम होगा जब सेकेंडरी का टर्न्स कम होगा। सिंपल सी बात है, वोल्टेज कम करना है ना, जिसका वोल्टेज कम करना है उसका टर्न्स कम कर दो। जैसे आउटपुट का वोल्टेज कम करना है, सॉरी आउटपुट का वोल्टेज बढ़ाना है तो सेकेंडरी का टर्न्स बढ़ा दो। सेकेंडरी का वोल्टेज ज्यादा मतलब आउटपुट वोल्टेज ज्यादा तो सेकेंडरी का टर्न्स ज्यादा, वोल्टेज ज्यादा मतलब टर्न्स ज्यादा, टर्न्स ज्यादा तो current कम। यहां पर सेकेंडरी का वोल्टेज कम रखना है तो सेकेंडरी का वोल्टेज कम मतलब आउटपुट वोल्टेज कम, आउटपुट वोल्टेज तभी कम होगा जब आउटपुट का टर्न्स कम होगा, आउटपुट का टर्न्स कम तो आउटपुट की current ज्यादा।
पावर इनपुट बराबर पावर आउटपुट है, क्लियर, डन। अब यहां पे कुछ पावर लॉस होता है, उसके रीजंस क्या होते हैं? Flux leakage, resistance of the winding, eddy current and hysteresis loop. तो यहां पे तुमसे पूछ सकता है बोर्ड में कि what are the possible reason of power loss in a transformer, practical transformer. तो आइडियली जब कुछ नहीं दिया तो पावर लॉस जीरो मानते हैं, लेकिन पावर लॉस होने के कुछ रीजंस होते हैं जो मैंने यहां पे लिख दिए, वो पढ़ लेना। अब यहां पे सवाल देखो एक बढ़िया जोरदार तड़कता भड़कता, the ratio of secondary to the primary turns in transformer is three to two. Ratio of secondary to primary turns is three by two. If the power output to be P, then input power neglecting all lost must be. फालतुए में ना दिया है, अरे रे ये तो हो गलो सवाल, ये तो बहुत आसान हो रे, आंसर P होता हूं, काहे से कि नंबर ऑफ टर्न्स के प्रोपोर्शनल होता है वोल्टेज, नंबर ऑफ टर्न्स के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है current, लेकिन पावर तो सेम होता है ना। अरे तो आसान हो रे, आंसर P होता हूं, बुझलऊ। हम्म, डन डन। चलो, step down transformer is used on 1000 volt to deliver 20 ampere at 120 volt. Deliver मतलब ये आउटपुट current आउटपुट वोल्टेज है। डिलीवर मतलब जो देता है जहां, वो तो आउटपुट हुआ है ना। डिलीवर 20 एम्पियर एट इतना वोल्ट, और इनपुट वोल्टेज बेटा ये है, वी इनपुट ये at the secondary coil. If the effect, अच्छा सेकेंडरी कॉइल में दिया है मतलब आउटपुट ही होगा। If the effective efficiency of the transformer is SC 80% then current drawn from the line is, सुनो यहां पे इफिशियंसी बराबर होगा बेटा P output by P input. Efficiency percentage में देखो तो 100 से मल्टीप्लाई कर लो। अब मेरी बात सुनना, अब एक बात सुनना, वैसे हम इफिशियंसी 1 लेते हैं, 100% लेते हैं, लेकिन यहां पे 80% है, तो इफिशियंसी हो जाएगा आउटपुट बाई इनपुट। इफिशियंसी 80%, तो 80% में है तो 80 रखो, 80 is equal to output power क्या होगा, output current into output voltage, 20 into 120 बटा इनपुट पावर क्या होगा, input current into voltage, current input ये प्राइमरी current इंटू वोल्टेज 1000 इंटू 100। अब यहां से देखो 2 1 3 0 1 2 3 खत्म, 0 से ये 0 खत्म, आईपी को यहां ले आओ तो अगर 12 दूना 24 बटा 8, 3 एम्पियर, 3 एम्पियर आंसर होगा, 3 एम्पियर खत्म। ये समझ लो एक बार। डी बच्चे कह रहे हैं ना ए आ रहा है भाई, क्लियर? क्लियर? चलो एक सवाल करो लास्ट, उसके बाद छुट्टी है। ये लास्ट सवाल है, इसको करो। A 220 volt input supply to the transformer, if output circuit drawn a current इतना, देखो आउटपुट सर्किट current, तो output current output voltage. If efficiency of the transformer is 80% then current drawn by the primary winding of the transformer is, primary का current पूछा, वही सवाल हो गया है, तो ये तो सेम सवाल हो गया। Efficiency P output by P input multiply 100, same सवाल हो गया। ये तो कोई खास बात नहीं है भाई, ये तो कोई खास बात नहीं है, ठीक है। चौक कॉइल थोड़ा समझा देता हूं थ्योरेटिकली, चौक कॉइल थोड़ा समझा देता हूं। देखो चौक कॉइल का क्या होता है, choke coil is nothing but a simple RL circuit. जब भी तुमसे चौक कॉइल की बात करें ना तो सिंपल आरएल सर्किट होता है। क्या होता है? Simple RL circuit. Sir choke coil का काम क्या होता है? चौक कॉइल का काम बेसिकली क्या होता है कि मान लो अचानक से किसी सर्किट में current जाता है, अब पहले बल्ब या कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो सर्किट में लगा है वो तो ऑफ था, अचानक से हाई अमाउंट ऑफ current जाने से वो खराब हो सकता है, बर्न हो सकता है, जल सकता है। समझ में आया मैं क्या कह रहा हूं? एलसी ऑसिलेशन आपने ही तो बोला था कि syllabus में नहीं है। <laughs> एक कह रहा thanks for छुट्टी, <laughs> इतना खुश हो गया छुट्टी से। आपने तो बोला था एलसी ऑसिलेशन syllabus में नहीं है, कोई बात नहीं, उसको छोड़ो। तो चौक कॉइल क्या करता है? Choke coil use to control current in AC circuit. ये current को कंट्रोल करता है, अचानक से current नहीं बढ़ने देता है। And also use to divide potential without power loss. जैसे मान लो कि एक बल्ब है और इस बल्ब का रेटेड वोल्टेज है 200 वोल्ट और तुम्हारे पास एक एसी सोर्स है 300 वोल्ट का, तो बताओ क्या करोगे? क्या 300 वोल्ट से जोड़ दोगे? हाँ नहीं है, नहीं है, एलसी ऑसिलेशन मैंने चेक कर लिया, नहीं है। हम्म, अरे ठीक है भाई, नहीं पढ़ाऊंगा अब, हाई लेवल का हो गया। एसी जनरेटर तो ईएमआई में, उसमें ईएमआई में, एसी जनरेटर बहुत आसान है। क्या आप 300 वोल्ट से जोड़ दोगे क्या?
बताओ, क्या तुम 300 वोल्ट से इसको जोड़ दोगे क्या? नहीं सर, 300 वोल्ट से अगर हम इसको जोड़ेंगे तो ये बर्न हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे कि यार इसका रेटेड वोल्टेज अगर 200 वोल्ट है तो हम डायरेक्टली तो नहीं जोड़ेंगे। तो सर क्या करें अब, हमें कोई एक इंस्ट्रूमेंट यहां लगाना पड़ेगा, कोई भी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट लगाना पड़ेगा जो एक्सेस वोल्टेज को अपने अक्रॉस ड्रॉप करा ले। जैसे 300 सप्लाई किया तो 100 वोल्ट यहां आ जाए और 200 वोल्ट यहां चला जाए। ऐसा तो आपने current इलेक्ट्रिसिटी में भी किया होगा। सर अगर हम ऐसा कराना चाह रहे हैं तो एक रेसिस्टेंस लगा देंगे, सिंपल। अगर हम यहां रेसिस्टेंस लगा देते हैं और रेसिस्टेंस की वैल्यू इतनी होती है कि 100 वोल्ट ड्रॉप करा लेता है, 200 यहां, 200 यहां, 100 यहां, सप्लाई 300 का है, काम हो जाएगा। ठीक है, इजी है। लेकिन यार एक दिक्कत है कि 300 में जो 100 वोल्ट यहां ड्रॉप हुआ है, क्या इसके वजह से यहां पे पावर लॉस होगा? हां, तो फालतू में ना पावर लॉस हो गया तो एनर्जी खराब हो गया। तो हम चाहते हैं कि हमारा वोल्टेज भी डिवाइड हो जाए और वहां पे पावर लॉस भी ना हो, मतलब लाठी भी ना टूटे और दुश्मन भी मर जाए। जरा फील करो इस बात को, जरा फील। मैं तुमको क्या कह रहा हूं मैं फिर से बताता हूं, 5 मिनट दे ले, ऐसा समझाऊंगा ना कि दिमाग से कभी नहीं जाएगा। मेरी बात सुनो, ये बल्ब है, बल्ब की कैपेसिटी है, रेटेड वोल्टेज है 200 वोल्ट का। अब मैं यहां पे एक सोर्स है मेरे पास 300 वोल्ट का, अगर मैं इस सोर्स से बल्ब को जोड़ देता हूं तो बल्ब फूट जाएगा। तो हमने क्या कि 300 में से 100 कहीं और ड्रॉप हो जाए तो हमने एक रेसिस्टेंस लगा दिया, तो 300 में से 100 यहां वोल्ट ड्रॉप हो गया और 200 वोल्ट यहां ड्रॉप हो गया, हमारा काम हो गया। लेकिन हमें बिजली बिल या एनर्जी जो खर्च देखा जाएगा, है ना, इलेक्ट्रिसिटी बिल देखोगे या जो पावर लॉस हुआ है वो 200 वोल्ट के करस्पॉन्डिंग बल्ब में हुआ है और 100 वोल्ट के करस्पॉन्डिंग यहां पावर लॉस हो गया। तो भले ही मेरा बल्ब जल गया, लेकिन यहां जो वोल्टेज गया उसकी वजह से तो पावर लॉस हो जाएगा रेजिस्टेंस में। हां, तो हम चाहते हैं कि मेरा वोल्टेज भी डिवाइड हो जाए और पावर लॉस भी ना हो। तो एक चमत्कारी इंस्ट्रूमेंट है मेरा इंडक्टर। अब सोचो अगर इस बल्ब के क्रॉस 200 वोल्ट चाहिए और एसी 300 वोल्ट दे सकता है, तो हम क्या करेंगे कि इंडक्टर लगा देंगे जिसके अक्रॉस वीएल 100 वोल्ट हो। क्या भाई इंडक्टर के क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप होता है? हाँ, लेकिन इंडक्टर के क्रॉस प्योर इंडक्टर में पावर लॉस जीरो होता है। ये एकदम चमत्कारी चीज है, चमत्कारी चीज, समझ रहे हो? साला इसने पोटेंशियल ड्रॉप भी करा लिया और पावर लॉस भी नहीं होने दिया, तो ये तो अच्छी बात है ना।
तो what is choke coil? Actual में choke coil is a must be a pure inductor. Choke coil must be pure inductor, use to divide potential without power loss. साला पावर लॉस भी नहीं होने दिया और पोटेंशियल भी डिवाइड कर दिया, यह चमत्कारी चीज है। लेकिन सर आपने बोला है कि चॉक कॉइल का मतलब प्योर इंडक्टर, लेकिन यहां तो लिखा है कि choke coil is RL circuit. हां, क्योंकि जिस तार को मोड़ मोड़ के इंडक्टर बनाएंगे उसका रेजिस्टेंस तो आ जाएगा, because ऐसा कोई तार नहीं जिसका कोई आर नहीं। अ, ऐसा कोई तार नहीं जिसका कोई आर नहीं। तो चॉक कॉइल में वास्तविकता में जरूरत इस एल की थी बस। एक एल ऐसा इंस्ट्रूमेंट है ना जो वोल्टेज ड्रॉप कराएगा लेकिन अपने क्रॉस पावर लॉस नहीं होने देगा, गजब चीज है। लेकिन जिस वायर से जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के हम ये चॉक कॉइल बना रहे हैं उसका कुछ रेसिस्टेंस आ जाएगा, इसीलिए हम इसको कहते हैं आरएल सर्किट। ओ भाई रे, ओ भाई रे, ऐसा कोई तार नहीं जिसका कोई आर नहीं। अब जिस तार से जोड़ जोड़ के बनाया है उसके वजह से यहां रेसिस्टेंस आया है। हाँ, तो सुनना, ये हमारी जरूरत है और ये हमारी मजबूरी है। नहीं समझ आया? चॉक कॉइल को हम आरएल सर्किट क्यों कहते हैं? ये हमारी नीड है, नीड जरूरत है, हमें चाहिए। तुम जरूरत हो मेरी और तुम मजबूरी हो मेरी, मजबूरी है और ये जरूरत और ये मजबूरी। तो बेसिकली चॉक कॉइल तीन तरह के हो जाते हैं। एक बेकार, अब चॉक कॉइल तो हमारी ये मजबूरी और ये हमारी जरूरत। अब ऐसा चॉक कॉइल जिसमें मजबूरी ज्यादा हो जरूरत कम हो, <laughs> मतलब रेसिस्टेंस की वैल्यू ज्यादा है और इंडक्टिव रिएक्टेंस कम है, तो इसको कहते हैं बेकार choke coil. Ideal choke coil का रेसिस्टेंस जीरो, ओनली इंडक्टर आएगा, सिर्फ एल आएगा, L is high and R zero. ये तो आइडियल है। आइडियल सिचुएशन कब होती है? जब मजबूरी नहीं हो, जरूरत एकदम पूरी हो जाए, इसको कहते हैं हम आइडियल। तो तुमसे पूछे कि चॉक कॉइल अगर आइडियल है तो उसमें रेसिस्टेंस होगा जीरो और इंडक्टेंस होगा हाई। अगर चॉक कॉइल प्रैक्टिकल है तो उसका रेसिस्टेंस होगा लो और एल होगा हाई। और अगर बेकार है तो बेकार तो इसीलिए ना कि उसकी मजबूरी ज्यादा है और जो जरूरत थी वो मिला नहीं, मजबूरी ज्यादा है। बताओ एकदम जोरदार झटकेदार फील आया कि नहीं? एकदम झटकेदार।
बताओ। आइडियल मतलब तुम समझे ना, चौक कॉइल में एक्चुअल में ये तुम्हारी जरूरत है। इंडक्टर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो वोल्टेज ड्रॉप करा लेगा लेकिन पावर लॉस नहीं होने देगा। तो सर सिर्फ एल लो, आर क्यों लिया? आर इसलिए लिया ना क्योंकि जिस तार से हम बनाएंगे ना उसका कुछ आर आ जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई तार नहीं जिसका कोई आर नहीं, इसलिए आ रहा है। Okay sir, okay sir, okay sir. लेकिन आइडियली अगर बात करेंगे तो आइडियली तो हमें सिर्फ एल चाहिए। तो प्योर इंडक्टर होता है ideal choke coil. Practical choke coil जिसका आर लो एल हाई। अच्छा तुमसे यह पूछेगा कि आइडियल चौक कॉइल का पावर फैक्टर क्या होगा, तो आइडियल चौक कॉइल का कॉस फाई हो जाएगा तुम्हारा जीरो। क्यों? क्योंकि आर जीरो तो cos phi is equal to होता है आर बाई जेड। अरे मुन्ना रे, छह बार ड्राइव किया cos phi R by Z, R zero तो कॉस फाई जीरो। और बेकार का कॉस फाई हाई होगा क्योंकि इसका आर हाई है, तो बेकार चौक कॉइल का कॉस फाई हाई होगा। समझ आया? समझ आया ये बात? ठीक है। अब देखो यार, अब नहीं है बोर्ड में और बोर्ड की स्पेशली बैच है तो इसको यहां तो नहीं कराएंगे, उम्मीद में करा देंगे, है ना। ठीक है, चलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत देर तक सुना। ठीक है, आरसी क्यों नहीं सर? बात तेज हो रहे हो, दिमाग तो तूने बढ़िया लगाया है, दिमाग तो तूने बढ़िया लगाया है वैसे, हम्म, दिमाग तो तूने बढ़िया लगाया, बहुत बढ़िया दिमाग लगाया। क्योंकि हम ये एसी सोर्स में यूज करते हैं और एसी में कैपेसिटर जी की जो औकात है ना वो कम हो जाती है हाई फ्रीक्वेंसी पे, इसलिए हम आरसी यूज नहीं करते। क्योंकि जब मान लो एसी में हम यूज कर रहे हैं और एसी में जो ग्राफ बनता है ना कैपेसिटिव रिएक्टेंस की ऐसा बनता है, तो हाई फ्रीक्वेंसी एसी में वो वोल्टेज ड्रॉप करा ही नहीं पाएगा, है ना, वो कम रेसिस्टेंस ऑफर करता है सी, इसीलिए हम सी को यूज ना करके एल को यूज करते हैं। और लास्ट में जाते जाते जरा रेजिस्टेंस बन के दिखाओ, इंडक्टर ऐसे याद करो, इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर तो इंडक्टर में वोल्टेज लीड करता है पाई बाई टू से, कैपेसिटर, कैपेसिटर में वोल्टेज लैग करता है पाई बाई टू से। ये वोल्टेज मान लो, वोल्टेज को नचाओ, current को फिक्स रखो, current को फिक्स रखो, वोल्टेज को नचाओ, pure resistance, pure resistance, pure inductor, pure capacitor, RL, RC, LC, series LCR, bye bye.